बहुत स्वागत है आप सभी बच्चों का। लाइव वाले सभी बच्चे भी आइएगा, बैठिएगा रिजाई से बाहर निकलकर। वैसे अब आजकल तो गर्मी हो गई है ना वापस से, ठीक है, तो अपनी चादर हटा लो भैया। ये लाइव मेरे को पूरा क्यों नहीं दिख रहा? हाँ जी, गुड मॉर्निंग मोहित, अनीता, साक्षी, देवांश और भी बहुत सारे बच्चे, सबको गुड मॉर्निंग। हाँ जी, आपका पेपर नहीं है आज, अपना नाम अपने सामने रखे प्लीज। लो जी, आज अच्छा एक और बात बताइएगा बेटा, सभी लोग मिलकर स्क्रीन ले आओ भाई। <clears throat> आप क्या उस तरह से पढ़ाई करना पसंद करेंगे जो फिफ्थ क्लास के बच्चे को सिखाते हैं कि what it AUDIT और AUDIT का एक डेफिनेशन, या मैं आपको प्रैक्टिकल पढ़ाता हुआ चलूं? आप प्रैक्टिकल सीखना चाहते हो ना, क्योंकि ये जो रीडिंग वाला पोर्शन है ये समय आने पे मैं अपने आप करवा दूंगा। तो प्लीज कोई भी स्टूडेंट ना अपने आप को ये जज ना करे कि यार सर ने अभी तक ना AUDIT तो बताया नहीं क्या होता है, तो वो अपने आप को जज नहीं करना है। हम इस सब्जेक्ट को पूरा प्रैक्टिकली ही लेकर चलेंगे और उसके बाद हम बेसिक्स पे आएंगे, ठीक है? क्लियर है जी सभी को? आ जाओ भाई, आ जाओ, बैठो फटाफट से, सेटल डाउन हो जाओ आराम से। हाँ जी, सब लोग ठीक है? आप सब लोग ठीक हो पीछे वालों? हाँ भाई आप, हाँ ठीक हो, बिल्कुल समझ गया। गर्मी लग रही है आज आपको? नहीं? चलो जी चलो स्टार्ट करते हैं, फटाफट आओ बेटा, बंद कर दो गेट, गेट बंद कर दो। लास्ट क्लास में हमने क्या डिस्कस किया था, कौन बताएगा, कौन रिवाइज करवाएगा मुझे? हाँ जी, लास्ट क्लास में क्या किया था? वॉक थ्रू क्या था? कोई एक स्टूडेंट आ सकता है स्टेज पे? कोई एक आ सकता है स्टूडेंट स्टेज पे जो बताए कि लास्ट क्लास में हमने क्या किया था? मैं कुछ बेसिक क्वेश्चंस पूछूंगा, आपने जवाब देने हैं। या तो आप खुद से आ जाओ या मैं बुलाऊंगा। बेटा बैठ जा, आओगे बेटा? Do you want to come? Yes, आप ही, हाँ अपनी मर्जी, आ जाओ फिर। मैंने पूछा आप आओगे, उसने कहा नहीं सर आप अपनी मर्जी से किसी को भी बुला लो। मैंने कहा आ जाओ बेटा, फटाफट से आइएगा। देखिएगा, हमने कल डिस्कस किया था डिफरेंट टाइप्स ऑफ AUDIT, आपको याद होगा, stat audit, internal audit, forensic audit, due diligence, investigation, याद है बेटा, टैक्स AUDIT. आखिरी में आकर हमने कंक्लूड किया था कि जो हमारा जो सिलेबस है उसमें हम एक तरह का ही AUDIT पढ़ने वाले, कौन सा? स्टैच्यूटरी AUDIT, ठीक है। उसके बाद मैंने आपकी स्टार्टिंग की थी कि जब भी हम किसी कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट का AUDIT करेंगे, सबसे पहला स्टेप क्या होगा आपका?
वॉक थ्रू। मतलब ये फाइनेंशियल की चेकिंग हम पहले नंबर पे नहीं करेंगे। अगर आपके पास कंपनी के फाइनेंशियल्स आ जाते हैं तो आप उसकी चेकिंग सबसे पहले नहीं करोगे। अजम्पशन लीजिएगा दीज आर फाइनेंशियल्स, तो क्या हम फाइनेंशियल की चेकिंग पे लग जाएंगे क्या? नहीं। सबसे पहले हम क्या करेंगे? वॉक थ्रू करेंगे। हम उस फाइनेंशियल के किसी एक कैप्शन को पकड़ लेंगे। कैप्शन का मतलब एरिया, आइटम। रियल लाइफ में हम इसे किस नाम से बोलते हैं? आइटम ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट। आप वाली आइटम नहीं, लाइन आइटम। फाइनेंशियल की लाइन आइटम। हमने कल कौन सी आइटम पकड़ी थी बेटा? परचेज, एग्जाम्पल के तौर पे। तो मैंने कहा कि आपको परचेज का AUDIT करना है, तो सबसे पहले आप लोगों ने क्या किया? आपने कहा साहब ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट का AUDIT तो हम बाद में करेंगे, सबसे पहले हम परचेज का प्रोसेस समझ लेते हैं। अब आप बताइएगा भाई, माइक है हमारे पास दूसरा? हाँ जी माइक है, है तो दीजिएगा प्लीज। और ये ग्लास आपने पिछले कितने अटेम्प्ट से चेंज नहीं किया है मेरे को बता दो, मैं इस ग्लास को देखकर ही फील ले लेता हूं। देख रहे हो ग्लास आप लोग? इस ग्लास से ना मैं आपको एक किस्सा सुनाता हूं जब तक माइक आता है। स्टैंड अप कॉमेडी ले लो भैया पांच मिनट की, खड़का दो। हाँ, मेरे पिताजी आए हुए थे अभी कुछ दिन पहले ना, तो अब उनको सुबह जल्दी उठ जाने की आदत है। संडे का दिन था, वो सुबह अपना पांच छह बजे उठ गए, पूरे घर में भटक रहे हैं, देख रहे हैं कहाँ पे क्या है। माइक ले आ भाई, ये बाद में बना लियो, माइक चाहिए मुझे। तो वो अपना भटक रहे थे, तो मेरा एक बार काउंटर है मेरे घर पे छोटा सा, ठीक है, तो वो उसको आराम से देख रहे हैं। उसमें अलग अलग तरह के ना मैंने ग्लासेस रखे हुए हैं, ठीक है, मतलब छह सात तरह के ग्लास हैं। मेरे पिताजी खड़े हुए आराम से देख रहे हैं उनको उठा के। फिर ऐसे ही मैं अपना सुबह उठकर आता हूँ, वो कहते भाई इधर आ। मैंने कहा हाँ जी। कह रहे ये ग्लास किस काम आता है? मैंने कहा पापा ये गिलास लीची जूस पीने के काम आता है। उसने कहा फिर ये वाला गिलास किसके काम आता है? मैंने कहा इसमें ऑरेंज जूस पिया जाता है। हर तरह के जूस के लिए एक डिफरेंट ग्लास है, ठीक है। ऐसे ही मैंने किसी एक ग्लास को बोल दिया एक कॉफी मग है, बियर वाले ग्लास को। फिर उन्होंने उठाया शॉट वाला ग्लास, कह रहे ये किसके लिए है? मैंने कहा आजकल ना बहुत सारे फ्रूट शॉट भी चल रहे हैं, ठीक है, तो ये उसके लिए है। कह रहे बेटा मैं तेरा बाप हूं। मैंने कहा मैंने कहा मना किया है, जब आपको सब कुछ पता है तो सुबह छह बजे उठ के डिस्कशन ही क्यों करना है कि कौन सा ग्लास किसका है, देखो और एंजॉय करो।
हाँ जी, माइक आया? हाँ जी बेटा बताइएगा प्लीज, इधर आइएगा, नाम और नंबर नहीं दिया जाएगा। आप सबसे पहले मुझे बताइए कि आप जब क्लाइंट प्लेस पे जाएंगे, आपका, मैंने आपको एक एरिया दे दिया, परचेज का AUDIT करना है, आपका सबसे पहला स्टेप क्या रहेगा बताइएगा प्लीज माइक में।
परचेज डिपार्टमेंट वालों से क्या प्रोसीजर रहता है,
उनका प्रोसेस क्या है, उस प्रोसेस में आप किन तीन चीजों की को चेक करने की कोशिश करते हो बताओ।
कि वो कैसे सब कुछ, कैसे क्या काम करते हैं, प्रोसीजर क्या रहता है उनका,
उनका प्रोसीजर क्या है, नंबर वन उनका प्रोसीजर क्या है हम उसे समझने की कोशिश करेंगे। दूसरा,
फिर उस चीज़ में क्या क्या रिस्क इन्वॉल्व है,
उस प्रोसीजर में हर स्टेप पे क्या क्या रिस्क इन्वॉल्व है। सेकंड, थर्ड वन,
बाद फिर वो रिस्क को मिटिगेट करने के लिए उन्होंने क्या क्या कंट्रोल्स लगाए हुए हैं वो देखें।
उन रिस्क को मिटिगेट करने के लिए कंपनी ने क्या कंट्रोल्स लगा रखे हैं वो हम समझेंगे। क्या आप इस एरिया में कुछ चेकिंग भी करते हो या सिर्फ एक बैठ के डिस्कशन चल रहा है, सिर्फ समझने वाला काम चल रहा है?
नहीं, वॉक थ्रू में सिर्फ हम समझेंगे।
वॉक थ्रू के अंदर सिर्फ और सिर्फ हम क्या करेंगे बेटा, कुछ भी चेकिंग वाला पोर्शन अभी यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया गया है, आपने समझ लिया। अब एट द एंड इस डिस्कशन के बाद आप कुछ इवैल्यूएट करेंगे, कोई डिसीजन मेकिंग करेंगे, कोई जजमेंट लगाएंगे या आगे बढ़ जाएंगे नेक्स्ट स्टेप पे?
नहीं, एक बार देखें कंट्रोल्स हैं वो इफेक्टिव है या नहीं।
आ, एक वर्ड आप मिस कर रहे हो, वो कंट्रोल जो है वो एडिक्वेट है या नहीं है, उसके लिए मैंने एक वर्ड यूज किया था, कोई बताएगा? डिजाइनिंग ऑफ कंट्रोल। क्या देखेंगे कि जो डिजाइनिंग ऑफ कंट्रोल है वो एडिक्वेट है या नहीं है, कि वो उन रिस्क को मिटिगेट कर पाएगा या नहीं।
डिजाइनिंग ऑफ
ये मैंने कल आपको बताया था। सभी को क्लियर है यहां तक? किसी को कोई डाउट? अब बढ़ते हैं आगे, ठीक है, चलेगा, बहुत तसल्ली से आगे बढ़ेंगे। आज की क्लास समझ लीजिए पूरे AUDIT को खत्म कर देगी। अच्छा लग रहा है ना सुनने में? आज जो मैं आपको क्लास लेने वाला हूं इससे आपके पूरे एक सार होता है ना किसी चीज का, क्रक्स, आज का लेक्चर आपको पूरे AUDIT का क्रक्स दे देगा कि दिस इज AUDIT. फिर हमें बस उसी चीज को पढ़ना है बार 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 अगले 40 और 50 लेक्चर्स तक। आज हम AUDIT खत्म कर देंगे इस लेक्चर के अंदर। फिर हम उन्हीं चीजों को बारीक बारीक तरीके से डिटेल में डिस्कशन करेंगे। मतलब आज की क्लास के बाद आप सबको पता चल जाएगा कि AUDIT होता क्या है, AUDIT के अंदर हम क्या चेक करते हैं। Are you excited guys? This is absolutely practical class, nothing theory. मैं आपको कुछ भी थ्योरी नहीं करवाने वाला हूं, पूरा प्रैक्टिकल डिस्कशन रहेगा और आपको पहले ही एश्योरिटी दे रहा हूं, आपको at the end of the class लगेगा यार मैं कितना कुछ सीख कर उठाऊं। चलिए जी स्टार्ट करते हैं। ये एक आपके लिए डायग्राम दिख रहा होगा जिसमें मैंने आपके वॉक थ्रू प्रोसेस को एक समराइज्ड मैनर में आपके लिए यहां रखा है कि मान लीजिए अगर आप परचेज का प्रोसेस देखते हैं तो हर एक स्टेप पे आपको क्या मिलता है, एक और उसी रिस्क को कंपनी मिटिगेट करने के लिए क्या बनाती है? कंट्रोल्स बनाती है। ठीक है जी। देन आप नेक्स्ट स्टेप पे जाते हो, जो कि हमारे एग्जांपल में क्या था, कोटेशंस। वहां पे भी आपको रिस्क मिलते हैं और वहां पे भी आपको क्या मिलते हैं। अगर आप देखेंगे मैंने एग्जांपल में सिर्फ एक ही रिस्क और एक ही कंट्रोल को कवर किया है, क्या रियल में भी आपको एक स्टेप पे एक रिस्क और एक ही कंट्रोल मिलेगा? नहीं, multiple risk and multiple controls यहां पे हो सकते हैं। आगे चलेंगे हम। ऐसे ही जब आपका कोटेशन फाइनलाइजेशन होता है उस स्टेप पे भी you will identify some risk and some controls, and then at every stages we have multiple risk and multiple controls. Walk through के अंदर हमने ज्यादा कुछ नहीं किया, हमने क्लाइंट के साथ बैठे हम लोग और हमने डिस्कशन कर कर तीन चीजें पे निष्कर्ष निकाला, कंक्लूजन निकाला। Number one, process of process of purchase, ठीक है जी। एंड दूसरे नंबर पे कोई भी कुछ भी लिखेगा नहीं प्लीज, सिर्फ और सिर्फ आपने सुनना है। दूसरे नंबर पर बताइएगा रिस्क, एंड थर्ड नंबर पे अब आज की चर्चा मैं इससे आगे बढ़ाऊंगा। I hope you all are ready, किसी को भी यहां तक कोई डाउट नहीं है, अगर है तो हम डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। अब आप एक बात बताइएगा, क्या ऐसा हो सकता है कि जब आप वॉक थ्रू कर रहे थे, कि जब आप वॉक थ्रू कर रहे थे तब आपको कंपनी में टोटल हंड्रेड रिस्क मिले और उन्हीं रिस्क के अगेंस्ट आपको वन फिफ्टी कंट्रोल मिले? कैसा हो सकता है? हाँ या ना? हो सकता है बेटा। एग्जाम्पल देखते हैं। एक रिस्क है, रिस्क ए, आप इस रिस्क के अगेंस्ट कंट्रोल देखोगे या रिस्क अलग देखोगे, कंट्रोल अलग देखेंगे? रिस्क के अगेंस्ट बेसिकली दोनों को एक साथ स्टडी करना ज्यादा बेटर है या अलग-अलग? एक साथ, अदरवाइज हमें समझ ही नहीं आएगा कि रिस्क क्या है और ये कंट्रोल क्या है, मानते हो? तो हम क्या करेंगे, कंबाइन स्टडी करेंगे। कैसे स्टडी करेंगे बेटा? कंबाइन स्टडी करेंगे कि भैया आपके यहाँ पे ए रिस्क है, रिस्क नंबर, मैंने एक रिस्क को क्या दे दिया, नंबर दे दिया कि भाई someone can purchase the laptop for his personal use, इसको एक नंबर दे दो ए, पहला रिस्क। आपने कहा जी इस रिस्क को मिटिगेट करने के लिए we have two control, control number one and two. One क्या हो गया, उसी का ही डिपार्टमेंट हेड अप्रूव करेगा। टू क्या हो गया, उसके अलावा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स या सीएफओ भी अप्रूव करेंगे। तो दो कंट्रोल बना रखे हमने। ऐसे ही आपने क्या किया बेटा, मल्टीपल रिस्क आइडेंटिफाई किए और उन रिस्क को खत्म करने वाले कंट्रोल्स आइडेंटिफाई कर लिए कि भाई इस रिस्क के अगेंस्ट ये वाला कंट्रोल इस रिस्क को मिटिगेट कर देगा। ठीक है, ये जो टेबल मैं आपको बना रहा हूं ना, इस टेबल को हम रियल लाइफ में बोलते हैं कंट्रोल एंड रिस्क मैट्रिक्स, या आप इसको इस तरीके से ही बोल सकते हो रिस्क एंड कंट्रोल मैट्रिक्स। जो चीजें मैं आपको सिखा रहा हूं ये आपकी किताब में कहीं नहीं है, ये आपके सिलेबस का पार्ट भी नहीं है। आईसीएआई स्टडी मटेरियल में आप ढूंढते रह जाओगे, कुछ नहीं मिलेगा आपको ये, लेकिन बहुत जरूरी है आपको AUDIT सिखाने के लिए। इसको क्या बोलते हैं, इस टेबल को क्या बोलते हैं? रिस्क एंड कंट्रोल मैट्रिक्स। ये वर्क पेपर्स, ये डॉक्यूमेंट रियल लाइफ के कैसे बनते हैं वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूं। अब आप मुझे एक बात बताइएगा, जब ये मैं एक सीआरएम, इसको शॉर्ट फॉर्म में हम बोलते हैं CRM, control and risk matrix, ये सीआरएम मेरी तैयार हो गई, मतलब मेरे पास सारे रिस्क आ गए, उन रिस्क के अगेंस्ट कंट्रोल आ गए। अब आप बाबू मुझे बताओ, at the walk through stage you are doing an evaluation कि भैया क्या ये कंट्रोल जो बनाए हैं कंपनी ने, क्या ये सही से डिजाइंड है क्या? डिजाइनिंग का मतलब क्या? डिजाइनिंग में हम क्या देखते हैं, कौन बताएगा कि वो कंट्रोल एडिक्वेट है क्या किसी रिस्क को मिटिगेट करने के लिए? जैसे कि आप लोग सब क्लासरूम में आए, देयर इज ए रिस्क. क्या रिस्क है? कि अनऑथराइज एंट्री हो सकती है सर क्लासरूम के अंदर, हाँ या ना? और हो भी रखी होंगी, जिसने कर रखी है वो कह रहा हाँ मैं हूं, मानते हो? अब एक कंट्रोल, आप कंट्रोल डिजाइन करोगे कि भैया जब स्टूडेंट एंटर करेगा तो हम उससे उसका नाम पूछ के एंट्री करेंगे। That control I designed. Who designed? No, management. You have to be at the next stage. Next step पे आपको आंसर देना है। रिस्क कहां पे है? कंपनी में, ऑडिटर के यहां पे? कंपनी में। तो who will design controls, auditor और management? Management will design control. Management ने कहा जी हम नीचे एक बंदा खड़ा करेंगे जो आराम से सबका नाम पूछेगा और एंट्री देगा। मैं ऑडिटर हूं, मुझे रिवेन्यू की कंप्लीटनेस पे सिक्योरिटी चाहिए कि जो रिवेन्यू बुक हुआ है वो पूरा कंप्लीट है, उसमें कोई भी प्लस माइनस। क्या इस कंट्रोल के साथ मेरे को कंफर्ट आएगा? क्या मुझे लगेगा कि जो कंट्रोल आपने डिजाइन किया है वो इफेक्टिव लग रहा है मुझे या एडिक्वेट लग रहा है? नहीं। आप कहोगे जी एडिक्वेट नहीं लग रहा। आप जनरली बता सकते हो मैनेजमेंट को कि भैया एडिक्वेट कंट्रोल तो तब होता जब आप हर बच्चे का एक आई कार्ड बना देते जिसपे एक बारकोड होता और वो आता अपना बारकोड स्कैन करता, एंट्री करके चला जाता, कोई भी अनऑथराइज एंट्री नहीं होती। उससे ये जरूर हो सकता था कि आप आज नहीं आए तो आपने अपना कार्ड अपने किसी दोस्त को दे दिया कि भाई जा आज तू कॉमेडी नाइट अटेंड कर ले, कॉमेडी डे हो गया हमारा तो ये तो, लेकिन उसमें मेरा कोई लॉस नहीं है, एक एंट्री, एक टिकट पे एक ही एंट्री है।
तो एट द फर्स्ट स्टेज, बेटा तू भी बैठ जा, हाँ बैठ जाओ आराम से, खड़े होके क्लास मत देखो। <clears throat> आपने क्या देखा कि अगर कंट्रोल एडिक्वेट है तभी मुझे आगे सेफ्टी और कंफर्ट फील होता है, अदरवाइज नहीं। मानते हुए बात? क्योंकि अल्टीमेटली आपका रिवेन्यू तो मेरे फाइनेंशियल्स में आ रहा होगा ना, मुझे उस रिवेन्यू के कंप्लीटनेस को चेक करना है, लेकिन कंप्लीटनेस बाद में चेक करेंगे भैया, पहले आप अपना कंट्रोल बताओ, क्योंकि अगर कंट्रोल सही हुआ ना तो मेरे को एक ऑटोमेटिकली कंफर्ट आएगा कि आपका रिवेन्यू का नंबर क्या है, अनटिल एंड अनलेस उसमें मैनेजमेंट नहीं क्या कर रखे हो, क्योंकि उसको तो मैं नहीं पकड़ पाऊंगा। हाँ या ना भाई? मैंने ही अगर दस जाली आई कार्ड बना दिए, कपिल गोयल ने ही, आई एम द मैनेजमेंट, मेरे पास मान लो दूसरे पैसों, दूसरे लोगों का भी इन्वेस्टमेंट है मेरे पास, तो मुझे रिवेन्यू से फर्क पड़ता है। मैंने क्या कहा, बेटा एक काम करो, तुम सात लोग ग्यारह ग्यारह हजार रुपए मेरी जेब में डाल दो। आपने डाल दिए, मैंने तुम्हें सात आई कार्ड बना के दे दिए, तो उससे किसी को नुकसान हुआ? किसको? And who is investor in my case? This. Yes और नो? सीए इंडिया को नुकसान हुआ नहीं हुआ? हंड्रेड परसेंट हुआ। हाँ या ना? क्योंकि मेरा एक एक्स पार्ट ऑफ रिवेन्यू किसके पास जाता है? एंड दूसरी कंपनी के पास जाता है क्या नहीं? मैंने उसको पर्सनली ले लिया, तो क्या मेरी बुक्स में रिवेन्यू अंडर है या नहीं है? अंडर वैल्यू, अंडर रिकॉर्डेड है या नहीं है, बताइएगा। And still I can feel the control is effective. हाँ या ना? क्योंकि अब कौन कर रहा है गलत काम? तो भाई मैनेजमेंट ने अगर फ्रॉड कर रखे हैं ना, तो ऐसा हो सकता है कि हम लोग, हम लोग, हम मतलब ऑडिटर, हम लोग ना पकड़ पाए। मेरी बात से एग्री करते हो सब लोग? क्योंकि भाई आप ही नहीं गलत काम कर दिया ना, तो कैसे सामने वाला आइडेंटिफाई करेगा कि सही है गलत है? एक और एग्जांपल दूं, मान लीजिए मैं दुबई घूमने गया पांच दिन के लिए, मैं अपनी वाइफ को भी अपने साथ ले गया कि भैया एक बिजनेस ट्रिप पे जा रहे हैं। अभी कल ही एग्जांपल दिया था मैंने आपको अशनीर का। हम आए, पांच लाख का खर्चा हो गया होटल्स फ्लाइट्स का मिला के, सारे बिल असली हैं। मैंने अकाउंटेंट को कहा ले बेटा बुक कर दे, अप्रूवल मेरा चाहिए, मैंने कर दिया, और किसी का भी चाहिए हो मैंने दिलवा दिया। क्या अकाउंट में पांच लाख का खर्चा बुक होगा? किसी का बाप बोल सकता है खर्चा पर्सनल है या बिजनेस है? ऑडिटर आएगा, जी आप गए थे? हाँ गए थे, तू साले इंस्टा पे देख ले, सब मिलेगा तुझे।
तो वो कुछ बोल पाएगा क्यों गए थे? बताऊं तेरे को क्यों गए थे? स्टैट ऑडिटर रीजन पे ज्यादा काम नहीं कर पाता है, क्योंकि बिजनेस चलाने का डिसीजन किसका होता है? क्या जरूरी है मेरे सारे डिसीजन हमेशा सही हो? सोचकर बताओ। आज मैं एक बिजनेस कर रहा हूं, मैं एक डिसीजन लेता हूं कि भैया मैं एक्स कंपनी को एक्वायर करूंगा, करती है ना कंपनी एक्वायर अलग अलग, तो उससे मेरा बिजनेस एक्स लेवल पे ग्रोथ करेगा। आपने बिजनेस में इन्वेस्टमेंट कर दिया, उल्टा पड़ गया, ऑडिटर आके बोलेगा क्यों किया? बोलेगा क्या? इन्वेस्टर बोल सकता है, इन्वेस्टर बोल सकता है भाई मैनेजमेंट आपने क्यों गलत डिसीजन लिया? बोले भाई हमने लिया, हमारी कॉल थी, उल्टी पड़ गई। हाँ, ऑडिटर का क्या रोल रहेगा कि जो इन्वेस्टमेंट हुआ है वो सारे रूल्स को फॉलो करके हुआ हो, जो उसकी अकाउंटिंग हुई है वो सारे रूल्स को, और अगर उसमें लॉस हुआ है तो लॉस भी प्रॉपरली बुक्स ऑफ अकाउंट में क्या हो गया है। बस अपना तो काम है, जो हुआ है वो सही तरीके से आप मेंशन कर दो, क्यों किया कैसे किया उससे मेरा कोई लेना देना। ये स्टैट हो, क्योंकि कुछ बच्चे ना थोड़े टाइम के बाद आएंगे मेरे पास, सर वो सौ का खर्चा किया, ऑडिटर ने क्यों अलाउ किया? ऑडिटर के बाप के अंदर ताकत है वो खर्चा रोक देंगे? आप बताओ, खर्चा किया, खर्चा प्रॉपरली रिकॉर्डेड होना चाहिए, सारे अप्रूवल्स होने चाहिए, हमारा काम इतना है। तो सर इसका मतलब तो फाइनेंशियल हमेशा गलत हो सकते हैं, हाँ या ना? क्योंकि मैनेजमेंट तो हमेशा फ्रॉड कर सकती है, यस और नो? मैंने कहा ऑब्वियसली कर सकती है। तो फिर आप कैसे पकड़ोगे? हम पकड़ेंगे ही नहीं, तो फिर AUDIT का क्या फायदा? AUDIT जो किया जाता है वो एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ किया जाता है कि जो कंपनी के मैनेजमेंट है वो लोगों ने सारा सब कुछ क्या किया है, सही तरीके से किया है, हम उसे रीचेक कर रहे हैं। फ्रॉड को तो हम चाहकर भी कभी नहीं रोक सकते। तो इसका मतलब तो सर जब हम साइन करते हैं फाइनेंशियल पे, साइन करते हैं ना AUDIT रिपोर्ट पे, तो हम ये कैसे बोलते हैं कोई user, user of the financial stakeholders, तो स्टेक होल्डर को तो ये लगता होगा ना हमारे साइन के बाद कि भैया ऑडिटर ने साइन कर दिए तो सब कुछ क्या है, सही है। मैंने कहा तूने सही कहा, और स्टेक होल्डर को क्या लगता होगा हमारे साइन के बाद कि सब सही है। इसीलिए हम हमारी AUDIT रिपोर्ट की पहली लाइन में लिखते हैं कि भैया हम आपको ट्रू एंड करेक्ट ओपिनियन नहीं दे रहे। कैसा ओपिनियन नहीं दे रहे? करेक्ट का मतलब क्या होता है? सही। मैं सही ओपिनियन आपको बोल ही नहीं रहा कि सब कुछ, तो फिर आप क्या बोल रहे हो? हम बोल रहे हैं कि सब कुछ फेयर है। सब कुछ क्या है? फेयर है भैया, ट्रू एंड फेयर है, ट्रू एंड करेक्ट हम बोल ही नहीं सकते करेक्ट, तो चाहे हम हंड्रेड परसेंट चेकिंग ही क्यों ना कर लें, यस और नो। इसलिए हम कभी भी करेक्ट वर्ड यूज ही नहीं करते। हम कौन सा वर्ड यूज करते हैं? फेयर का मतलब होता है मोटा मोटा सब ठीक है, फेयरली प्रेजेंट है, जिस तरह से होना चाहिए उस तरह से। यहां तक बात समझ आई? अब आगे बढ़ते हैं।
थोड़ा आगे लेके गया, फिर पीछे लेकर आएंगे। आपने वॉक थ्रू पे रिस्क समझ लिए, आपने कंट्रोल समझ लिए, मल्टीपल रिस्क है, मल्टीपल कंट्रोल्स हैं। आपने डिजाइनिंग पे एक डिसीजन मेकिंग की कि यार डिजाइन ना मुझे सही समझ आ रहा है, मुझे डिजाइन कंट्रोल सर ने आई कार्ड बना रखे हैं, परफेक्ट है। क्या मैं अजम्पशन ले लूं कि ये कंट्रोल जो डिजाइंड है, जो मुझे दिख रहा है कहां पे, पेपर्स में, अभी तो डिस्कशन ही हुआ है ना मैंने, क्या मैं अजम्पशन ले लूं कि ये कंट्रोल इंप्लीमेंटेड भी होगा? सोच लूं कि कंपनी ने डिजाइन कर रखा है तो लगाती भी होगी या चेक करना पड़ेगा? बताओ भैया, पीछे वालों चेक करेंगे या नहीं करेंगे? या आप मान लोगे कंट्रोल डिजाइन है तो मतलब इंप्लीमेंटेड है? बताओ, चेक करेंगे? यस। सेकंड स्टेप पे हम क्या करेंगे, हम उन कंट्रोल्स को क्या करेंगे बेटा, तभी तो पता चलेगा जो कंट्रोल डिजाइन है, जिनको मैं अच्छा समझ रहा हूं, क्या वो एक्चुअली में इंप्लीमेंटेड है भी या अगर इंप्लीमेंटेड नहीं है तो डिजाइन करने का कोई फायदा नहीं है। अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर अगर कंट्रोल अच्छे से डिजाइन नहीं है तो क्या होगा, आएगा दिमाग में। ये हमारा एक नेक्स्ट पार्ट है। पहले हम सारा पॉजिटिव समझ लेते हैं कि पॉजिटिव रहे तो हमें AUDIT में आगे कैसे बढ़ना है, फिर नेगेटिव तो मैं और थोड़ा ड्रिल करता जाऊंगा धीरे धीरे, वो आपको पता चल जाएंगी। तो ये क्वेश्चन आएगा लाइव वाले बच्चों में भी, अगर कंट्रोल अच्छा नहीं था तो क्या करते, कंट्रोल ही नहीं होता तो क्या करते, कंट्रोल था आपने चेक किया तब नहीं मिला तो क्या करते। तो नेगेटिव जितने भी आपके माइंड में क्वेश्चन आएंगे ना, everything I will cover, but definitely that will take time. तो अभी पॉजिटिव लेके चलते हैं। आपने कंट्रोल देखे, हाँ जी कंट्रोल है, कंट्रोल की डिजाइनिंग देखी सही है, हाँ या ना। अब बात आती है स्टेप नंबर वन वॉक थ्रू के बाद स्टेप नंबर टू, उसको क्या बोलेंगे, टेस्टिंग ऑफ कंट्रोल। क्या बोलेंगे, या फिर टेस्ट ऑफ कंट्रोल। क्या बोलेंगे बेटा, test of control, test of control. Short form क्या बनी इसकी, टीओसी। क्या बनी बेटा? तो स्टेप नंबर टू आप लोगों का क्या बनता है, टीओसी। भैया जो आपने फर्स्ट स्टेज पे अंडरस्टैंडिंग ली है, अब उस अंडरस्टैंडिंग को आप क्या कर लो, या ये मान लो जिस सामने वाले ने बताया कितना गाय आदमी है यार, कितना ईमानदार आदमी है, वो झूठ थोड़ी ना बोलेगा, मान ले क्या? नहीं मान लेते हैं, नहीं, हमें चेकिंग करनी पड़ेगी। तो स्टेप टू पे आपका क्या आ गया, टेस्ट ऑफ कंट्रोल। बेटा टोटल कितने कंट्रोल हैं, रिस्क कितने हैं, दस बीस छोड़ दें, फील आएगा नहीं सर सारे चेक कर लें, लाखों दिन लग जाएंगे हमें, हाँ या ना। तो अब अगला जो नहीं नहीं सैंपल तो अलग चीज है, अब यहां पे तुम लॉजिकल समझो, जजमेंट वाला गेम है। अब आप एक ऐसा रिस्क आइडेंटिफाई करो जिसमें एक से ज्यादा कंट्रोल है।
ए बी है और सी बी है और डी बी है इवन। भाई रिस्क अगर बी की मैं बात करूं तो इसमें क्या मुझे कंट्रोल नंबर थ्री टेस्ट करना पड़ेगा? यस बेटा, एक रिस्क है, उस रिस्क के अगेंस्ट कंट्रोल बनाया कंपनी ने और एक ही बनाया, तो उसको मैं कैसे छोड़ दूं? आया ना, तो वो तो टेस्ट करना ही पड़ेगा ना। तो मेरे को कंट्रोल नंबर तीन तो चेक करना पड़ेगा, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। अब बात करते हैं इन तीन, इस वाले एग्जांपल को लेके मैं समझाता हूं। रिस्क फोर सी जो है उसके लिए कितने कंट्रोल हैं? थ्री, फोर, फाइव, सिक्स। यहां पे ऑडिटर भी जजमेंट लेगा कि यार जो रिस्क है उस रिस्क के अगेंस्ट कंपनी ने मल्टीपल कंट्रोल डिजाइन कर रखे हैं। Which control is a significant control या which control is relevant control. क्या बोल रहा हूं मैं? Which control is relevant control, जो इस रिस्क को क्या कर दे, क्या कर दे, मिटिगेट कर दे या रिड्यूस कर दे। जरूरी है क्या रिस्क मिटिगेट ही हो? आप बोलो लगाओ का आई कार्ड, मैंने एक कंट्रोल लगाया जिसकी डिजाइनिंग आपको सही लग रही है क्या, आई कार्ड, आप कह रहे हो लगाओ आई कार्ड। मैं देखना कितना कर्मकांडी आदमी हूं, मैं इसको तोड़ के दिखाता हूं। मैंने कहा कैसे? आप आओगे भाई तेरा आई कार्ड दे, आई कार्ड इस वाले स्टेट से नीचे जाऊंगा, चार ले गया, तीन बंदे नए इकट्ठे किए, चलो भाई आई कार्ड आ गए अंदर, चलो आया ना। तो क्या कंट्रोल ब्रेक हुआ? हुआ या नहीं हुआ? तो मेरा रिस्क तो एज इट इज है, रिड्यूस हो गया। पहले कोई भी आ सकता था, अब एटलीस्ट जो बंदा कर रहा है वो कम ही होंगे ना इस तरह के फ्रॉड करने वाले लोग, हाँ या ना? रिस्क खत्म हुआ क्या? नहीं हुआ। अब आप कहोगे फिर तो और कंट्रोल लगा देते हैं ना सर, ये गेट बंद कर दो और एक बार जो अंदर आ गया वो बाहर, आप लगा सकते हो ये कंट्रोल। मैंने कहा भाई हर जगह फिर अपने को कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस भी तो करनी है कि नुकसान कितना हो रहा है और कंट्रोल का इन्वेस्टमेंट कितना है, उस कंट्रोल को लगाने का पैसा कितना खर्चा हो रहा है, हर चीज देखनी पड़ेगी। तो ऐसा नहीं है कि कंट्रोल आपका रिस्क मिटिगेट करेगा, ऐसा भी हो सकता है कंट्रोल आपका रिस्क क्या करे, रिड्यूस करे। मैनेजमेंट को डिसाइड करना है कि किस रिस्क को रिड्यूस करना है, किसको मिटिगेट करना है। और ऐसा भी हो सकता है क्या किसी रिस्क को मैं एक्सेप्ट ही कर लूं, अरे रिस्क है, अरे छोड़ यार ये मटेरियल है कुछ करने। जैसे मेरी क्लास में बच्चे आते हैं, कोई कंट्रोल नहीं है, छोड़ो, कोई कोई पॉइंट नहीं है, मैं कंट्रोल नहीं लगा रहा। ऐसा भी हो सकता है कि मैनेजमेंट बोले अरे यार इस रिस्क को हम एक्सेप्ट कर रहे हैं, कोई हो सकता है, हाँ या ना? तो इट्स ए मैनेजमेंट कॉल कि वो रिस्क मिटिगेट करना चाह रही है, रिड्यूस करना चाह रही है या एक्सेप्ट करना चाह रही है। हमारे केस में कंपनी ने सी रिस्क के अगेंस्ट तीन कंट्रोल डिजाइन किए, control number four and five and now auditor have to identify which control is relevant control, which control is.
अगर उसे लगता है यार कंट्रोल फोर है जिसमें एक अकाउंटेंट साइन कर रहा है, कंट्रोल फाइव है जो कि अकाउंटेंट का जो फाइनेंस हेड है वो अप्रूव कर रहे हैं, कंट्रोल सिक्स है जिसमें board of directors finally approve कर रहे हैं, तो आप बताओ किसके अप्रूवल से maybe you will you guys will satisfy six. आप बोलोगे कि यार ऐसा ठीक है, मुझे अकाउंटेंट से कोई लेना देना नहीं है, अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने अप्रूवल दे रखा है ना तो मैं नीचे वाले अप्रूवल्स नहीं देखना पसंद करूंगा, मैं सिक्स पे आगे बढ़ जाऊंगा। अगर सिक्स सही है तो सब सही है, हाँ या ना? कंपनी ने तो अपने प्रोसेस के लिए देखो मल्टीपल कंट्रोल लगाए हैं, बट हो सकता है ऑडिटर के लिए सारे रेलेवेंट। तो ऑडिटर जब टेस्ट ऑफ कंट्रोल करेगा तो he will test 100% control और he will test relevant control. Tell me the answer. तो यहां पे टेस्ट ऑफ कंट्रोल में आपका आंसर क्या निकल के आता है, क्या टेस्ट करेंगे? Relevant control. बेटा यहां तक किसी को कोई डाउट? अभी रुक जा, इसमें कोई डाउट? आगे का मत पूछ। हाँ बता, हाँ बताओ, बाद में बात करेंगे, अलग चला गया तू कंसेप्ट से। रिस्क सारे चेक होंगे। लो जी यहां पे भी आ जाते हैं, एक क्वेरी इसकी सही है वो डिस्कस कर लेते हैं। यहां पे ए बी सी डी चार रिस्क हैं, हाँ या ना? बेटा रिस्क में भी दो तरह की कैटेगरी हो सकती है, एक ऐसा रिस्क जो मेरे बिजनेस को इंपैक्ट करे, एक ऐसा रिस्क जो मेरे ऑपरेशन को इंपैक्ट करे। हाँ या ना? हो सकता है, नहीं हो सकता है? आप एक बात बताइए, एक ऑडिटर के लिए कौन सा रिस्क ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा जिसको वो नहीं छोड़ना चाहेगा? जो फाइनेंशियल को इंपैक्ट करता है वो रिस्क, या जो फाइनेंशियल को नहीं इंपैक्ट करता है वो भी रिस्क? जो फाइनेंशियल को इंपैक्ट करता है that is relevant risk, yes और नो? तो एक जनरल बात है कि जो रिस्क होते हैं ना उसमें भी हम आइडेंटिफाई करते हैं कि कौन से ऐसे रिस्क हैं जो मेरे सिग्निफिकेंट रिस्क हैं। कैसे रिस्क हैं कि सिग्नि, ऐसा भी तो रिस्क हो सकता है ना जिसको मैं ही बोल दूं यार ये तो है भी, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, चलो इसको छोड़ते हैं। सिग्निफिकेंट रिस्क हमने आइडेंटिफाई कर लिए, ये अभी आगे आने वाला था, पहले ही बता दिया कि हमने सिग्निफिकेंट रिस्क आइडेंटिफाई कर लिए। अब आपने सिग्निफिकेंट रिस्क के अंदर कंट्रोल मैपिंग की, कंट्रोल रिस्क मैट्रिक्स में, एंड नेक्स्ट स्टेप में आपने क्या आइडेंटिफाई किया? रेलेवेंट कंट्रोल्स, कि भैया कंट्रोल तीन और छह को चेक कर लो और फिर हम आगे बढ़ जाएंगे। समझ आया? तो हम सारे कंट्रोल चेक, हम कौन से कंट्रोल चेक करते हैं? रेलेवेंट। एक और टेक्निकल बात है वो भी यहीं कवर कर रहा हूं। जब आप कंट्रोल की टेस्टिंग आपने स्टार्ट कर दी, आपने कौन सा कंट्रोल स्टार्ट किया? थ्री एंड सिक्स, एग्जाम्पल के लिए दो, आपने कंट्रोल नंबर थ्री सिक्स चेक किया, और आपको पता चला अरे यार ये कंट्रोल तो क्या हो गया, क्या हो गया, फेल हो गया, चेकिंग के दौरान फेल हो गया। या फिर आपने एक सिक्स आइडेंटिफाई किया था, आपने उसको चेक किया, वो क्या हो गया, फेल हो गया। फेल कैसे होते वो समझाऊंगा अभी। मतलब आपने जो कंट्रोल सेलेक्ट किया था वो क्या हो गया बेटा, फेल हो गया। अब क्या करें, हमने तो एक कंट्रोल ही था वो भी फेल हो गया, एक में तीन थे हमने एक सेलेक्ट किया वो फेल हो गया, तो क्या लिख दे कंट्रोल बेकार है। यहां पे अभी आपको एक और डिसीजन मेकिंग करनी पड़ेगी, ध्यान से सुनना, अब थोड़ा क्लास इंपॉर्टेंट चल रही है। सबसे पहले आप क्या करोगे, आप खुद सोचेगा, देखो ये जो मैं आपको सिखा रहा हूं ना ऑडिटिंग सब्जेक्ट, ये बेसिकली काम को चेक करने का प्रोसेस है। तो हर किसी का काम करने का तरीका क्या हो सकता है, अलग हो सकता है। आपको किसी चेक करने का तरीका अलग हो सकता है, पाजी का अलग हो सकता है। आपने अपने दिमाग से बताना है कि भैया मैंने कंट्रोल चेक किया, क्लाइंट से कंट्रोल आइडेंटिफाई करेंगे, वो फेल हो गया, अब मैं क्लाइंट प्लेस पे बैठा हूं, मैं क्या करूंगा, कोई हैंड रेज कर कर मुझे बताइएगा, और लाइव प्लीज आप भी बताना। शिवम पूछ रहे हैं सर आपके पास प्राइवेट हेलीकॉप्टर है जिससे आप पुणे से दिल्ली ट्रेवल करते हो? हाँ बेटा मेरे पास प्राइवेट जेट है। लो जी लव आर्या, आपका आंसर बिल्कुल ठीक है, और आपका नाम लव आर्या ये आपने जानबूझ के रखा है ये, और बताना मुझे, ठीक है। और कोई बताएगा? बिल्कुल सही बोला है आपने। हाँ बेटा, पहला स्टेप क्या होगा, आप उसी एरिया से रिलेटेड, उसी रिस्क से रिलेटेड आप सबसे पहले क्या करोगे? हाँ जी कोई, हाँ पीछे लास्ट क्या कह रहे हो बेटा? भाई माइक है यहाँ पे, माइक दो बेटा। हाँ बेटा तब तक आप बताओ। मैनेजमेंट से बात करेंगे। हाँ जी,
उस उसे फर्दर मतलब और ज़्यादा तहकीकात करेगा उसकी फर्दर इन्वेस्टिगेट करेगा उस मैटर को थोड़ा सा और डीप।
नहीं रिस्क फेल फेल, आपने control, sorry control fail fail, आपने कंट्रोल चेक कर लिया, फेल हो गया तो फेल हो गया। अब आप क्या बोलना चाह रहे हो दोबारा बोलो एक बार, थोड़ा सा, थोड़ा सा और एलेबोरेट करके।
मैं ये कहना चाह रहा हूँ अगर कोई किसी भी कंपनी ने किसी भी चीज़ के कंट्रोल क्रिएट किया गया है तो और अगर मैं ऑडिटर AUDIT करने गया मैंने देखा कि वो कंट्रोल एक्चुअली ऑपरेट हो रहा है या नहीं हो रहा तो वो मैंने दे, जाके देखा कि वो एक्चुअल में ऑपरेट नहीं हो रहा फेल हो गया वो ठीक है और अगर फेल हो गया है तो मतलब वहाँ पे रिस्क मेरा बढ़ जाता है मतलब घपलेबाजी के चांसेस ज़्यादा होते हैं तो मैं थोड़ा सा और ज़्यादा अपने काम को एक्सटेंड करूंगा देखूंगा कि एक्चुअल में।
हाँ ठीक है, आप आगे चले गए थोड़ा, वो बाद में करेंगे, पहले स्टेप पे क्या करोगे सुनिएगा। हाँ जी बेटा, नहीं वो रेलेवेंट है तभी तो आपने सेलेक्ट किया था, वो तो आप ऑलरेडी ये डिसीजन मेकिंग तो आप कर चुके हो। मैं बताता हूं देखिएगा, सुनिएगा सभी।
आपने देखा यार एक कंट्रोल रेलेवेंट था जिसकी मैंने चेकिंग की, वो फेल हो गया। तो सबसे पहले तो हम हंड्रेड परसेंट तो चेकिंग नहीं करेंगे। एक एग्जांपल ले लेते हैं। एक कंट्रोल है कि 10 लाख से ऊपर की परचेज पे सीएफओ साइन करेंगे। कंट्रोल हो सकता है ये 10 लाख से ऊपर की परचेज पे कौन साइन करेगा? ये कंट्रोल था, इसकी डिजाइनिंग सही लगी। अब मुझे चेक करना है, क्या चेक करना है कि 10 लाख से ऊपर की परचेज पे क्या एक्चुअल सीएफओ ने साइन किए या। तो सबसे पहला स्टेप मेरा क्या रहेगा, मैं परचेज डिपार्टमेंट को या फाइनेंस डिपार्टमेंट को बोलूंगा एक काम कर, मुझे एक लिस्ट निकाल के दे। वो कहेगा किसकी लिस्ट? 10 लाख से ऊपर की परचेज पूरे साल में। वो कहेगा अच्छा, निकाल देगा, कहेगा लो जी ले लो, 3000 बार हुई है। अब क्या मैं 3000 पेपर पे बैठ के चेक करने लग जाऊं कि सीएफओ ने साइन कर रखा है या नहीं? मतलब यहां पे मुझे कुछ सैंपल निकालने पड़ेंगे। मैं क्या करता हूं, मान लो 12 महीने से एक एक सैंपल उठा लेता हूं, क्योंकि अपने को कंट्रोल ही तो चेक करना है, नंबर की तो कोई वैल्यू यहाँ पे है ही नहीं, सारे 10 लाख से ऊपर है, हाँ या ना, चाहे फिर अब वो 1 करोड़ का हो चाहे 11 लाख का हो। मैं 11 सैंपल उठाता हूं, 12 सैंपल उठाता हूं, 12 सैंपल पे देखता हूं, 10 में साइन, 2 में नहीं हो रखे। कंट्रोल फेल हो गया नहीं हो गया? 100% फेल हो गया, क्योंकि ऑलरेडी थाउजेंड्स में थी, आपने कितने निकाले थे? 12 में 10 में है और 2 में नहीं है, तो सोचो 2000 में कितने में नहीं होंगे, हाँ या ना? तो सबसे पहले तो मैं उन 2 सैंपल को निकाल के, आप लोगों ने सही बोला, मैनेजमेंट से डिस्कस करेंगे, रेलेवेंट पर्सन से डिस्कस करेंगे, भाई साइन क्यों नहीं, तूने पेमेंट कैसे प्रोसेस कर दी साले अकाउंटेंट, तुच्छ आदमी। वो कहेगा भाई साहब ये देखो दोनों की डेट ना एक ही महीने की है, उस टाइम सीएफओ साहब की मम्मी जी एक्सपायर हो गई थी, तो देखो साइड में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने साइन कर रखे हैं, उसके ऊपर वाली जो अथॉरिटी है, हाँ या ना? तो कंट्रोल फेल हुआ नहीं हुआ। आपने क्या किया, एक रीजन आइडेंटिफाई किया। अगर ये रीजन मिल जाता मैं इसको लिख लेता अपनी किताब में, आगे बढ़ जाता, क्योंकि कंट्रोल इस टाइम पे, हाँ फिर अपने को एक चीज अप्रूव करनी पड़ती, क्या कि मम्मी जी एक्चुअल में एक्सपायर हुई है या वो अपने को डेथ सर्टिफिकेट लगेगा भैया एज ए AUDIT एविडेंस, हाँ या ना? हाँ जी सर, आपको वो बंदा एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाता, मैनेजमेंट आपको रिप्लाई दे पाती है, आप सेटिस्फाइड नहीं हो, आपको मजा नहीं आ रहा, तो ऐसे केस में क्या करें? कंट्रोल मान ले फेल है, तुम कहां इसको बोल क्लास में रह साले, बाद में जाइयो इधर उधर। <laughs> तो आप देखो अपना टॉपिक ऐसा है, जब तक लाइन से चलेगा समझ आता रहेगा, बीच में ब्रेक तो गायब। तो आपने देखा यार मैं इसके रीजन से सेटिस्फाई नहीं हूं, तो क्या कंट्रोल फेल बोल दूं? दो में साइन नहीं है, तो क्या करें फिर? पहला जो काम करना था वो कर लिया, दूसरा काम क्या हो सकता है? हाँ हाँ बोल बोल बोल। और थोड़े से सैंपल ले लो ना सर, हो सकता है दो में गलती से रह गए हो। मैंने कहा देख, जब तक मैं पॉजिटिव था मैंने कितने सैंपल निकाले थे, अब मैं थोड़ा क्या हो गया हूं, एक काम कर पचास और निकाल ले, हर महीने से पांच पांच और निकाल। मैंने पांच पांच और चेक किए, सब में साइन थे। इसका मतलब कंट्रोल क्या है, बढ़िया है। वो दो में किसी रीजन से रह गए, वो मैनेजमेंट से जस्टिफिकेशन लो और आगे बढ़ो। मान लो उस पचास में भी आपको सेवन में नहीं मिले। बेटा ये आपको एक सभी बच्चों को एक बात बता रहा हूं मैं लाइव वालों को, जब हमारी क्लास चलेगी आप कोई मुझसे इधर उधर की बातें नहीं करेंगे, कोई एडमिन बातें नहीं करेंगे किसी भी तरह की, सिर्फ और सिर्फ आपको स्टडी पे रहना है, कंटेंट पे रहना है, ठीक है? ठीक है जी। तो आपने फाइव फाइव सैंपल लिए, आपको उसके अंदर साइन नहीं मिले, अब क्या करें ना, अब क्या घंटा मैनेजमेंट, दो बार फेल हो गए। अभी दो स्टेप डिस्कस कर लिए। देखो आपने रेलेवेंट कंट्रोल की चेकिंग की, आया ना, चेकिंग में सब पास हो जाता तो इससे तो अच्छी कोई बात ही नहीं होती, हाँ या ना। पहले हमने कितने सैंपल लिए थे, कितने फेल हुए थे? दो सैंपल फेल हुए थे। पहला क्या काम किया था इसमें, दो सैंपल आपके फेल हुए थे, तो स्टेप वन आपने क्या किया था, मैं लिखता हूं यहां पे मैनेजमेंट के साथ डिस्कस कर कर आपने रीजन लिया। इसमें दो सिचुएशन निकल कर आ सकती थी, या तो आप क्या हो जाते सेटिस्फाइड या फिर डिससेटिस्फाइड, ठीक है जी। अगर सेटिस्फाई हो जाते ओके जी, डॉक्यूमेंट कर लो, डॉक्यूमेंट मतलब जो रीजन था उसको लिखो और आगे बढ़ो। सेटिस्फाइड नहीं थे तो आपने क्या किया, पहला टास्क स्टेप वन आपने क्या किया, एक्स्ट्रा सैंपल। चेकिंग करने के बाद इसमें भी दो सिचुएशन निकल कर आ जाती, या तो सब ओके है तो भी आ, सब बढ़िया है, आप डॉक्यूमेंट करो और आगे बढ़ो जी। और दो का रीजन आइडेंटिफाई करके लिखना ही पड़ेगा आपको, वो दो फेल किए हुए थे वो तो लिखना ही पड़ेगा। अगर यहां पे भी आपको कंट्रोल क्या मिलता है, फेल मिलता है, समझ रहे हो ना, चल रहा है ना क्या, कहां पे हम कंट्रोल फेल हो गया यहाँ पे भी, अब क्या करेंगे? अब दूसरी, मतलब हमने पहले चेकिंग की, बारह में से दो फेल थे, मैनेजमेंट से डिस्कस किया, रीजन सेटिस्फाई लगा डॉक्यूमेंट कर देंगे, नहीं लगा और सैंपल लेंगे, चेकिंग की, या तो सब सही होगा डॉक्यूमेंट कर लेंगे, या फिर उसमें भी क्या हो गए, गड़बड़ हो गए। अब क्या करें भैया, अब बुलाएंगे मैनेजमेंट को, इधर आओ भैया, ये सेकंड टाइम कंट्रोल फेल हो गए, सेकंड टाइम सेम कंट्रोल आपका क्या हो गया बेटा, फेल हो गया। तो अब आप यहाँ पे क्या करोगे, सोचकर आपने मेरे को अपनी जजमेंट से बताना है कि सर एस इस टाइम पे क्या करें। हमने एक रेलेवेंट कंट्रोल आइडेंटिफाई किया था, कंट्रोल नंबर सिक्स, जिसको हमने पहले बारह सैंपल में चेक किया, उसके बाद हमने पचास सैंपल चेक कर लिए and still it is failed, what will do? बताइएगा, कौन बताएगा? हाँ जी, क्या कह रहे हो? नहीं नहीं, अभी रिपोर्ट नहीं, रिपोर्ट तो हमारा आखिरी स्टेप होता है। Report, auditor report, it is the last option. हमारी रिपोर्ट तो हमारा ब्रह्मास्त्र होता है ना, हाँ या ना? तो ब्रह्मास्त्र को पहले ही निकालोगे, आखिरी में निकालोगे? भाई उससे ऊपर तो फिर हमारे पास कोई पावर ही नहीं है। हम भैया अगर आप आप मेरे साथ रिश्ता तोड़ रहे हो तो ज्यादा से ज्यादा डाइवोर्स ही तो होगा। वो पहले ही कर लोगे क्या, पहली लड़ाई पे ब्रेकअप, चल तू अपने घर मैं अपने घर, या पहले भैया मनाओगे, पुचकारोगे, गिफ्ट दोगे, पहले अपने सारे एफर्ट्स करोगे ना। आखिरी में अगर चीजें नहीं बनती तो चलो भैया आप अपने घर मैं अपने घर, दूसरी पटा लेंगे। हाँ जी बिल्कुल सॉर्टेड है, हम दूसरी पटा लेंगे साला। तो बेसिकली अभी सेकंड टाइम पे कंट्रोल फेल हुआ है, मुद्दे से मत भटको, क्या करोगे? मैनेजमेंट तो कहेगी कुछ भी राइटिंग में ले लो, फाइनेंशियल मैंने राइटिंग में दे रखे हैं आपको, मैनेजमेंट राइटिंग में देगी उससे आपको कुछ मिलेगा? क्या कंफर्ट मिला? मैंने यहाँ फेल हो गए, लिख के दे देती हूँ <laughs> लिख के दे देती हूँ, हमारे यहाँ सब सब सही है। हाँ जी ना बेटा, कितना रेक्टिफिकेशन का चांस दोगे? अभी तो आप परचेज के अंदर सौ कंट्रोल में से पहले कंट्रोल की चेकिंग कर रहे हो, फिर तो आप कंफर्ट लूज कर गए ना। हाँ जी हाँ, और अच्छा इतना काम नहीं है हमारे पास इतना कि जहां सामान खरीदा वहां फोन करेंगे, ओहो इतने पहले थोड़ी ना भाई। बेटा ये आप पहले पढ़कर आए हो या आपके दिमाग ने बोला है? तालियां बजाएंगे। आपका नाम क्या है? हाँ पायल। पायल के लिए तालियां बजाएंगे सही बच्चे। सर मैनेजमेंट से अब दोबारा आपको डिस्कस करना पड़ेगा कि भाई साहब आपका जो कंट्रोल नंबर सिक्स है, जो कंट्रोल आपका है वो क्या हो गया है, फेल हो गया है। कोई कुछ लिखेगा नहीं, ठीक है जी। तो क्या आपके पास, मैं दोबारा पूछ रहा हूं आपसे, क्या कोई आपके पास कंट्रोल है जो इस रिस्क को क्या करे, कम कर दे? Do you have any other control, जिसको हम टेक्निकल भाषा में बोलते हैं कॉम्पनसेटिंग कंट्रोल।
बेटा ये कहीं नहीं मिलेंगी आपको चीजें, तो आप बहुत हाई लेवल पे पढ़ रहे हो, आपको ऐसा तो नहीं लग रहा ना क्या चल रहा है? नहीं चल, आपको लग रहा है ना कि ऐसा ही तो होना चाहिए। अगर मैं कहीं पे जाके चेकिंग करूंगा और एक चीज अगर खराब है तो ये बोल, थोड़ी ना बोल दूंगा you are fail. I will ask do you have any other control जिसको मैं चेक कर लूं, जिससे ये हो जाए yes this risk is reduced by this another control. In that case, in this case हम क्या बोल सकते हैं यार, control number 5 is also a relevant control. तो एक काम करते हैं, 6 को पार्क करते हैं, 6 तो फेल हो गया, let's try to test control number 4 and 5। अगर आपको कंपनसेटिंग कंट्रोल मिल जाता है, मैनेजमेंट आपको कंपनसेटिंग कंट्रोल दे देती है, तो अब हम क्या करेंगे नेक्स्ट स्टेप पे, हम टेस्ट करेंगे अदर कंट्रोल्स को। यस और no, test of compensating controls. यहां तक बात समझ आई? अब इसमें भी सेम होगा, या तो ये पास हो जाएगा या फिर ये फेल हो जाएगा। पास हो गया तो बहुत अच्छी बात है, ओके करो, डॉक्यूमेंट करो, हाँ या ना? सर ये बार बार आप ओके करो, डॉक्यूमेंट क्यों करो, 4 बार डॉक्यूमेंट हो गया, डॉक्यूमेंट करना जरूरी है इतना? बताओ, कुछ ना डॉक्यूमेंट करे तो ऑडिटर फंसेगा। अगर आपने कुछ भी नहीं डॉक्यूमेंट किया तो कौन फंसेगा? ये मान लिया जाएगा कि वो काम आपने नहीं किया, इसलिए डॉक्यूमेंट करना तो पड़ेगा। अगर फेल हो गए तो क्या करें? इस स्टेप पे आप आके मान लो कि आपका जो कंट्रोल नंबर क्या था 4 5 6, वो क्या हो गया, फेल हो गया। ठीक है, अब इससे आगे क्या करना है वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो आपको एक फ्लो समझ आया? आप बताइए, आपको एक फ्लो समझ आया? यहां तक रिवाइज करें, यहां तक रिवाइज करें। स्टेप नंबर 1, हम जब भी किसी फाइनेंशियल की कैप्शन को टेस्ट करते हैं सबसे पहले आप लोग क्या करते हो, वॉक थ्रू। उस वॉक थ्रू के अंदर तीन चीजें देखते हो, क्या क्या? Number 1 process, number 2 risk, number 3 controls. जब आप इन तीनों की अंडरस्टैंडिंग लेते हो, ऑन द नेक्स्ट स्टेप हम क्या करते हैं बेटा, एक डिसीजन मेकिंग करते हैं वॉक थ्रू की। क्या डिसीजन मेकिंग करते हो? Whether the design of control are adequate और if the design of control is adequate, हम मूव कर जाते हैं कहां पे, सेकंड स्टेप पे। And what is the second step? सही बच्चे बोलेंगे मेरे साथ, what is the second step? पीछे वाले आप भी बेटा जय माता दी। What is the second step? Test of control, TOC. आप उस टीओसी में आइडेंटिफाई करोगे क्या, there are multiple control in the control risk matrix and we have to identify क्या जी बेटा, रेलेवेंट कंट्रोल्स। आप फिर उसकी क्या करते हो, रेलेवेंट कंट्रोल की चेकिंग करते हो, टेस्टिंग करते हो। क्या वो कंट्रोल साल में दो बार, 2000 बार लगाए, मैं 2000 बार चेक करूंगा? नहीं, मैं हर महीने से कुछ सैंपल निकाल के चेक कर लूंगा। If it is fine okay, control is good, otherwise if it is fail तो आप क्या करोगे, फर्स्ट स्टेप पे मैनेजमेंट से डिस्कस करेंगे, रीजन आइडेंटिफाई करेंगे। If the reason, reason is justified, document and okay. If the reason is not justified then फर्दर सैंपल्स निकालेंगे, उसी कंट्रोल को और सैंपल निकालकर चेक करेंगे। Again if the result is fine, okay, documented and move forward. अगर वो कंट्रोल दोबारा फेल हो जाता है देन वापस से मैनेजमेंट से डिस्कस करेंगे and will ask for the compensating control, alternative control, other controls which can reduce the same risk or other risk, same risk. तो अगर हमें कोई दूसरा कंट्रोल आइडेंटिफाई होता है तो हम उस रिस्क को आइडेंटिफाई करेंगे और उसको भी क्या करेंगे, टेस्ट करेंगे। अगर वो पास हो जाता है बहुत अच्छी बात है, आगे बढ़ेंगे। फेल हो गया तो फिर फेल, कंट्रोल फेल। अब आपका भैया रिस्क एज इट इज है, उस रिस्क पे मुझे कंफर्ट नहीं मिला। अब हम कौन सा जंक्शन लेंगे, पास हो गया फेल हो गया? लाइक पास। अपने को तो अभी पॉजिटिव माइंडसेट से आगे बढ़ेंगे ना हम, नहीं तो फेल कर दिया तो मैं बहुत टेक्निकल चली जाएगी क्लास, तू कल आएगा ही नहीं, ग्यारह हजार रिफंड मांगेगा नीचे कि मेरे को तो वही कोई ऐसा टीचर दो जो पहले पढ़ा है AUDIT is and reasonable assurance independent, वो वो अपना है नहीं यहाँ पे, वो फिर तो वो टीचर चेंज करना पड़ जाएगा, अपना है नहीं बेटा, वो पूरा प्रैक्टिकल अपना। तो अपन अभी नेगेटिव ले लिया सेकंड क्लास में तो आप सब नेगेटिव हो जाओगे। यहां तक समझ आया? अभी पार्टिसिपेट करना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब मैं आपसे फ्यूचर में आंसर पूछूंगा तो आपको यही बोलना है। कोई बच्चा मेरे को ये ना बोले, किसी ने बोला था ना अभी रिपोर्ट में लिख देंगे, किसने बोला था? ये नहीं बोलना है, छोड़कर चले जाएंगे, तलाक ले लेंगे, ये नहीं बोलना है। ये सब, ये बोलेंगे लेकिन कब? आखिरी में। अभी बोल दो, चलो सर हम भी बोलेंगे, दूसरा ही फेल हो गया, यहां फेल हो गया, अब क्या करोगे बताओ? अब बताओ, अब बोलो आप जो बोल रहे थे, कहां लिखोगे? AUDIT रिपोर्ट में। कहां लिखेंगे? हालांकि इसके बाद भी कुछ कर सकते हैं हम, लेकिन मैं बोल रहा हूं चलो नहीं कर रहे, अब हम बोल सकते हैं इस भाई की बात कहां लिखेंगे? इसमें लिखेंगे सर, मेंशन करेंगे कहां पे, कहां मेंशन करोगे? मेंशन इन रिपोर्ट लिख रहा हूं अभी सिर्फ, ठीक है। कहां मेंशन करोगे? मेंशन इन, और भी कुछ करोगे? कर सकते हो मेंशन, और भी कुछ कर सकते हो? सर मैं छोड़कर जाऊंगा, मैं रिपोर्ट बनाऊंगा ही नहीं, कर सकते हो? मैं रिजाइन कर कर जा रहा हूं, हाँ या ना? मैं काम ही नहीं करूंगा सर ऐसे क्लाइंट के लिए जिसके यहाँ पे रिस्क ही रिस्क है, उसके लिए मैं क्यों क्लाइंट करूं, क्यों रिस्क लूं? रिजाइन करके जा सकते हो, मैं नहीं काम करूंगा, हो सकता है बेटा। तो ये आखिरी रहेगा हमेशा, रिपोर्ट, रिजाइन, तलाक, ये सब एट द एंड। यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं? कंपनी को बचाकर नहीं चल रहे हैं, जितना हो सके काम कर कर चल रहे हैं। आपने एक रिस्क आइडेंटिफाई किया, आपने उसके अगेंस्ट एक कंट्रोल आइडेंटिफाई कर लिया, रेलेवेंट कंट्रोल, आपने वो चेक किया, फेल मिला। गाली यूज कर सकता हूं क्लास में? ठीक है, थैंक यू। अब अब आपने चेकिंग की, वो फेल हो गया। अब आप मैनेजर के पास जाके कहते हो तुम तो ब्लैंक स्पेस पागल हो, तुम्हारा तो रिस्क ही रिस्क है। कंपनी कहेगी साले तू बहुत बड़ा ब्लैंक स्पेस है, हमने जो कंट्रोल तूने चेक किया है उससे बहुत बड़ा बना रखा है, तूने वो क्यों नहीं चेक किया, या तूने वो ही क्यों चेक किया, वो तो हमारा जजमेंट था ना। वॉक थ्रू के बाद किसका जजमेंट था? ऑडिटर का। विच कंट्रोल इज, हमसे पूछ के चेक किए थे, पहले पूछ लेता, पहले ही बता देते कि सीएफओ साइन नहीं करता आधे से ज्यादा टाइम, तो कैसे हमने उनको बचाया। ये हमारी ऑडिटर जो अपना काम करता है वो अपनी जजमेंट से करता है, अपनी प्रोफेशनल जजमेंट यूज करता है, और जरूरी है कि ऑडिटर की जजमेंट सही हो? नहीं, तो अपने को दूसरे अपन ने मैक्सिमम काम करना है। देखो एक थंब रूल बताऊं, ऑडिटर को कभी भी आप ऐसा आंसर मत लिखना जहां पे ऑडिटर का काम कम हो रहा हो, हमेशा आपका आंसर गलत रहेगा। हमेशा आप ऑडिटर के लिए वो आंसर चूज करना जहां पे ऑडिटर का काम बढ़ रहा हो। जितना ज्यादा काम करेंगे उतनी तो ज्यादा हमें अंडरस्टैंडिंग आएगी, हाँ या ना। तो चलो जी, सेकंड स्टेप आपका हो गया टेस्ट ऑफ कंट्रोल। अब मैं बताता हूं रियल लाइफ में टेस्ट ऑफ कंट्रोल कैसे करते हैं, ये भी समझ लो आप। सेकंड स्टेप में होता क्या है वो समझा रहा हूं थोड़ा सा मोटा मोटा। आपने कंट्रोल आइडेंटिफाई कर लिए, मैंने वो दस लाख से ऊपर वाला एग्जांपल लेके आपको एक सिचुएशन भी बता दी जो दो हजार बार हुई थी। रियल लाइफ में हम कितने सैंपल चेक करते हैं सर ये और बताओ। इसके लिए ना बेटा आपको कंट्रोल को समझना पड़ता है। किसको समझना पड़ता है? सर मैं पागल हो जाऊंगा, कभी आप प्रोसेस समझ रहे हो, कभी रिस्क समझ रहे हो, कभी कंट्रोल दो, आप कंट्रोल भी समझे। हाँ क्या समझेंगे बताओ। लो जी, कंट्रोल के अंदर ये बेटा दोबारा बोल रहा हूं, these are not part of your, ठीक है, जो अभी समझा रहा हूं ये थोड़ा सा है एक चैप्टर में, जो अभी मैं कवर करवा रहा हूं ये एक चैप्टर नंबर सिक्स में कवर है। और मजे की बात पता है क्या है, मेरी स्टार्टिंग की चार क्लास में आपका चैप्टर नंबर वन भी टच होगा, टू भी होगा, फोर भी होगा, सिक्स भी होगा, टेन भी होगा, इलेवन भी होगा। मतलब मैं समझो इतने सारे चैप्टर एक साथ चल रहे हैं हमारे। बोला ना तीन क्लास में आपका क्या हो जाएगा, AUDIT खत्म हो जाएगा। फीस दे दी ना सबने, पता चले आप बोलो मेरे को तो समझ आ गया, मैं देख लूंगा बस, बाकी यूट्यूब देख लेंगे। लो जी भाई फीस दे जाना यार, दो छोटे छोटे बच्चे हमारे। कितने बच्चे ये इनकम कैलकुलेट करते हैं टीचर की क्लास में आए, अच्छा चार सौ प्लस है, सभी करते हैं, हम भी करते थे, सही बात है। फिर मैं सोचता था कितने कमाते हैं हम, खर्चे एक्सप्लेन, खर्चे जोड़ना भूल जाते हैं हम, कुछ नहीं कमाते यार, हजार दो हजार रुपये मिल जाते हैं डेली के खर्चे। हाँ देखो अपने को जेब खर्चे मिल जाए, अपन अमीर आदमी है, अपने को डेली के दो सौ तीन सौ रुपये दे दे हमारी बीवी, हम खुश हैं। क्या कह रहे हो भाई, कुछ बोलना है? अच्छा अगर आपको अपने टीचर से कुछ पूछना हो पर्सनल लेवल पे, आप क्या पूछोगे? एक सवाल, इनकम उस, हाँ पूछो, हैं लव स्टोरी के बारे में साले और कुछ नहीं समझ। <laughs> हाँ जी, क्या पूछोगे बताओ। इनकम, इनकम जान के क्या पता चलता है आपको? मतलब मोटिवेशन, फ्यूचर, आपका future, very nice. That's why we we really want to know the income of a teacher, right? हर टीचर की नहीं, एटलीस्ट उन टीचर की जो जो टॉप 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 ट्वेंटी है या टॉप फिफ्टी है, राइट? तो आप समझ लो एक टीचर की इतनी इनकम है कि वो हर महीने एक बीएमडब्ल्यू खरीद सकता है, ठीक है, बेसिक वाली जो जहां से बीएमडब्ल्यू एक्स वन स्टार्ट होती है वो वाली। सर फिर आपने तो एक भी नहीं खरीदी, तो मान लें कि आप तो कहीं नहीं हो, टॉप हंड्रेड में भी नहीं हो, आप तो चलाते हो एक्सयूवी सेवन हंड्रेड, वो खटारा सी गाड़ी है, कभी कभी तो हमने देखा है टाटा नेक्सॉन में भी चलते हो आप। हाँ जी, कमाना और खर्चना दोनों अलग अलग कला है, हाँ या ना? तो वो आपने डिसाइड करना है कि आपकी लाइफ में क्या इंपॉर्टेंट है, आप कहाँ से आए हो। बेटा मैंने अपनी ज़िंदगी में ना एक टीचर की फीस पे करने के लिए काम किया है बड़ा, तो मुझे पता है पैसे की वैल्यू क्या है। मैं अपनी लाइफ के टारगेट पूरे कर चुका हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको बस ये बता देता हूँ, I think this can be a very good motivation for all of you. मैं अगर हर महीने पांच लाख रुपए खर्च करूं तो अगले सत्तर साल तक मेरे पैसे खत्म नहीं होंगे। और ये सारी टैक्स पेड एक नंबर की इनकम है। I hope that is a motivation for you. ठीक है जी, ब्लैक नहीं रखता यार मैं, मैं पैसे पे करने में बिलीव करता हूं। नहीं, क्या क्या बताना है बता दिया अब, और इससे ज्यादा जा, और क्या जानना है बताओ। हाँ बताओ, नहीं पूछो, मैं मैं बिल्कुल दिलदार आदमी हूँ भाई, मुझे किस, हाँ एग्जैक्ट नंबर तो मुझे भी नहीं पता, मेरे को इतना पता है तीन साल में शायद सौ करोड़ हो जाएंगे टैक्स पेड। और ये भी बता दूं teaching से नहीं है, कभी सोचो सारा teaching से हमसे इतना लूट रहे हैं, पच्चीस परसेंट भी नहीं होगा teaching से, ठीक है, पच्चीस होगा या तो टोटल का पच्चीस होगा। तो अब ये किसी एक अलग क्लास में आधे घंटे का सेशन रखेंगे, फिर कहां से है ना, अभी नहीं, अभी अपना कंसेप्ट चल रहा है, मैं पक्का बताऊंगा। मैं मैंने बताया ना, मेरी क्लास के अंदर सिर्फ आप AUDIT नहीं सीख कर जाओगे, you will definitely learn the business. आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट में मुझे नहीं पता फाइनेंशियल मैनेजमेंट आप कितना सीखोगे, वहां पे आपको रूल सिखाए जाएंगे, मैं आपको धंधा सिखाऊंगा, ठीक है। लो जी, हाँ कुछ पूछ रहे हो? देखो अपना एक कंसेप्ट खत्म हुआ है, डेफिनेट मेरी एक आदत है, कंसेप्ट जब एक खत्म हो जाता है एक लेवल पे, मैं पांच सात मिनट थोड़ा सा माहौल को लाइट करता हूं, तो अगर कोई क्वेश्चन है पूछ लो आप, क्योंकि मुझे भी अपनी एनर्जी को वापस से रीगेन करना होता है, बहुत तेज चल रहा होता है गला। हाँ नहीं, डाउट मैं लूंगा, अभी नहीं, अभी तो मेरा कंसेप्ट खत्म नहीं हुआ।
वो आपका जजमेंट बेटा तीन बार बोला मैंने, प्रोफेशनल जजमेंट। हमें कैसे पता चलेगा कि फोर फाइव सिक्स में से रेलेवेंट कंट्रोल कौन सा है? मैं तो अभी सीए कर रही हूँ बेटा। मैंने बोला ना, आप जब आर्टिकलशिप में जाओगे आपकी ट्रेनिंग्स होंगी, आपको सिखाया जाएगा, एंड अकॉर्डिंग टू एक्सपीरियंस आप, आप थोड़ी ना डिसाइड करोगे, एक चूजा थोड़ी ना डिसाइड करेगा which control is relevant control. Who is चूजा? Article. Who will decide? Manager and partners, they have experience, वो लोग डिसाइड करेंगे। हाँ जी, कुछ पूछना है पूछ लीजिए। I am taking a basically मैं सेल्फ ब्रेक ले रहा हूँ वन मिनट का। कुछ पूछना है? हाँ हाँ बेटा, पीछे एक सेकंड बेटा, बेटा माइक दे के आओ पीछे, एक सेकंड। पीछे वाले जितने भी स्टूडेंट हैं पहले माइक ले लिया करो। हाँ जी, किधर से कुछ एक ही कंट्रोल अवेलेबल है तो उसको चेक करेंगे, फिर आप ये मान लो उसका वही कंपनसेटिंग है, वही उसका टोटल है, उसी को सही होना जरूरी है। फेल हो गया तो मैंने अभी आगे बताया ही नहीं क्या होगा। देखो मैं आपको एक बात बोलता हूं, अगर आप तसल्ली से मुझे सुनेंगे ना जब मैं कंसेप्ट ले रहा हूं, तो मैं आपको गारंटी दे सकता हूं कंसेप्ट का डाउट आपका नहीं आएगा। ठीक है, कंसेप्ट का डाउट आपका आ ही नहीं सकता। आपका जो डाउट आएगा ना वो आएगा आगे का, क्योंकि आप हैं बड़े एक्साइटेड कि ऐसा होगा तो क्या होगा। वो मैंने अभी आपको बताया ही नहीं है। मेरे पास जितने भी डाउट आते हैं वो सारे फ्यूचर क्लासेस के आते हैं। जितना मैंने आपको बताया है उतना अगर आप सुनेंगे तसल्ली से तो सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। क्योंकि समझो यार, यहाँ तो मेरा पूरे क्राउड का पॉइंट जीरो वन परसेंट भी मेरे सामने नहीं है, नाइन्टी नाइन परसेंट तो ऑफलाइन देख रहा है। अगर मैं कुछ भी छोड़ दूंगा क्लास में तो मेरे लिए तो इम्पॉसिबल हो जाएगा क्वेरीज रिप्लाई करना, हाँ या ना? तो मैं जब भी व्हाट्सअप ओपन करता हूँ सिर्फ फालतू के मैसेज रिप्लाई करता हूँ। जज की क्वेरी, जज की समझते हो, बढ़िया क्वेरी सौ में से कोई दो आती है जिनको मेरे को खुद को देख के लगता है हाँ भाई अगली बार इन दो चीजों को मैं अपनी क्लास में कवर करके चलूंगा। तो समझो जो मैं सारी क्वेरीज ऑलरेडी साथ साथ लेके चल रहा हूँ, जो पांच साल में अच्छी क्वेरीज बच्चों की आई है। कुछ पूछना है बेटा, आगे बढ़े?
सर,
हाँ बेटा,
सर लाइक जब हम सीआरएम जो बनाते हैं, अ, एक सीआरएम जो आपने बताया मैट्रिक्स, सर एक छोटा सा डाउट था बस ये कि सर जब वो अगर सीआरएम बना रहे हैं तो किसी रिस्क के लिए जो मैनेजमेंट है वो खुद ही एक रेलिवेंट लाइक जो अच्छा एक पक्का एक कंट्रोल है वो एक ही क्यों डाल देते हैं, AUDIT का काम आ क्यों रहे हैं वो?
क्या बनाते हैं? हाँ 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 हाँ, इतने कंट्रोल क्यों बना रहे हैं बेटा?
हाँ मतलब ये ऑल्टरनेट दे क्यों रहे वो?
सुनना, ध्यान से सुनना। जो तीन कंट्रोल थे मैंने आपको क्या बोला, पहले कौन बनाएगा? अकाउंटेंट, उसके बाद सीएफओ, तीसरा डायरेक्टर। बेटा प्रैक्टिकली करके दिखा रहा हूं, देखना, दिख रहा हूं मैं, ये डायरेक्टर बैठा है यहाँ पे, ठीक है। तू आ भाई, तू आ मैडम, एक बार यहाँ पे बैठना। बेटा आपका नाम क्या है? आकांक्षा। आकांक्षा, आकांक्षा रानी, क्या बात है रानी जी प्लीज। ये डायरेक्टर साहब है यहाँ पे, जल्दी आओ लेकिन फटाफट, जूते वूते निकाल के बैठे थे सर हम तो, क्या कर रहे हो आप ये?
रुक जा दो मिनट, बैठो चेयर पे। ये डायरेक्टर, हाँ हाँ रानी मैडम प्लीज, तालियां बजाएंगे। हर चीज प्रैक्टिकली करके दिखानी पड़ती है आपको। क्या होगा तुम्हारा, याद कर सकते हो वैसे मुझे अपनी जिंदगी के हर मोड़ पे। ये डायरेक्टर साहब हैं, दस लाख से ऊपर की कितनी परचेस थी? तीन हजार। और डायरेक्टर सारी साइन कर, है, हो सकता है क्या? क्यों नहीं हो सकता? अरे फील करो ना, उस, उस भाई की क्वेरी का आंसर है। वो कह रहा है फिर डायरेक्टर वाला ही क्यों नहीं रखा, बाकी कंट्रोल क्यों रख रहे हैं? जब कंपनी को पता है अब एक कंट्रोल ही रेलेवेंट है तो बाकी कंट्रोल क्यों डिजाइन करे? डायरेक्टर साइन कर, साइन कर पाओगे? क्यों? वॉल्यूम बहुत ज्यादा है, पहले कोई चेकिंग कर लो सालो, देख लो सारा मेरे को दोगे क्या सीधा? आया ना? तो आपको लगेगा ना कि जो एक टॉप हेड है फाइनेंस डिपार्टमेंट का, सीएफओ, जैसे कि मैं आपका बालक, पहले मैं चेक कर लूं, हाँ या ना? एंड उसके बाद अब बंदा आ रहा है, सर सीएफओ साहब ने देख लिए हैं, उससे पहले अकाउंट, अब आप देख लो। अब आप क्या करोगे, अब आप कैसे देखोगे इसको? ये सो है, अब आप क्या करोगे? जनरली आपके माइंडसेट में है ये कि सीएफओ ऑलरेडी अपने साइन कर चुका है, now you have to approve them, so voucher है आपके सामने, what you will do in your real life? Yes, absolutely fine, तालियां बजाएंगे बच्चे के लिए। आ जाओ बेटा, बहुत सही। कि सर अब मैं रियल लाइफ में कंपनी की मान लो डायरेक्टर बन चुकी हूं, मेरे पास सौ वाउचर रखे हैं, यू आर एब्सोल्युटली राइट बेटा कि मैं सौ के सौ को अब खोल के बैठ के यहाँ पे साइन चेक करके नहीं करूंगी, मैं क्या करूंगी, साइन करती हुई चलूंगी, बीच में कोई एक उठाया और उसको देख लिया, फिर कोई एक उठाया देख लिया, बाकी मैं किस पे ट्रस्ट कर रही हूं? समझ आया बाबू, समझ आया? बैठो। हाँ जी, मेरा मेजर सोर्स इन्वेस्टमेंट से। हाँ अभी क्वेरी नहीं ले रहा मैं, अभी मैं क्वेरीज नहीं ले रहा, ठीक है? क्वेरी में कंसेप्ट खत्म करने के बाद तसल्ली से सारी लूंगा। हाँ जी, लाइव वालों देखो, लव आर्या मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोला था, no other queries. Student life में कैसे अर्न कर सकते हैं इशिका मैं बता दूंगा इसके बारे में, बट थोड़ी क्लास जाने दो, ठीक है। लो जी देखिए, अब हमारा जो कंसेप्ट मैंने आपको समझाया है कंट्रोल चेकिंग, रियल लाइफ में कंट्रोल कैसे चेक करते हैं, उस पर थोड़ा सा मैं डिस्कशन कर रहा हूं आपसे। बेटा प्लीज अब ध्यान से देखिएगा, ब्रेक हो गया, ये ब्रेक था। हाँ आपने, मैंने ब्रेक ही तो दिया है बेटा। सेल्फ, जब मेरा ब्रेक है तो आपका तो ऑटोमेटिक ही है ना। देखो अभी तो बारह ही बजे हैं यार, एक घंटा ही हुआ है, कर देंगे दो बजे तक ब्रेक कर देंगे।
लो समझिएगा प्लीज, मेरे को ना आपको लोगों को छोड़ने का मन ही नहीं करता। आपका करता है जाने का मन? नहीं करता बेटा। तो, निवास भाई थोड़ा उधर करना। देखिए बेटा आप समझिएगा, हमने कंट्रोल देखा था, control number four and five and six. सब जब हम कंट्रोल की चेकिंग करते हैं, हमने कंट्रोल आइडेंटिफाई किया, अब चेकिंग कितनी करें, कैसे करें, इसमें हमें कुछ चीजें देखनी पड़ती है। सबसे पहले हम देखते हैं नेचर ऑफ कंट्रोल। क्या देखते हैं जी? Nature of control. Nature मतलब सर कि यार ये कंट्रोल मैनुअल है, ये कंट्रोल ऑटोमेटेड है, या ये कंट्रोल मैनुअल प्लस, सर ये मैनुअल क्या होता है बेटा? मैनुअल मतलब किसी ने साइन किया, आया ना। ऑटोमेटेड, आप लोग अपना एग्जाम फॉर्म भरते हो, उसमें अगर फर्स्ट नेम के बाद आप अपना लास्ट नेम ना डालो तो सबमिट करते हो तो एक पॉपअप आ जाता है, आ जाता है। या फिर ऑटोमेटेड कंट्रोल इस तरह का भी हो सकता है, सीएफओ के पास अप्रूवल पावर है दस लाख की, एग्जाम्पल अप टू टेन लाख। अब किसी ने ग्यारह लाख रुपए की रिक्वेस्ट डाल दी और मैं उसको अप्रूव कर रहा हूं तो वो सबमिट ही नहीं होगा, कहेगा you are exceeding the authorization limit. तो ये कंट्रोल कैसा हो गया? ऑटोमेशन, जो सिस्टम के अंदर आप डाल के रखते हो, ठीक है। एक होता है मैनुअल प्लस ऑटोमेशन, इसको समझिएगा। आप ही का एग्जांपल लूंगा जो आप बच्चों ने ग्यारहवीं में पढ़ रखा होगा। आप लोगों ने एक बीआरएस सुना है, बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट सुना है? क्या मतलब होता है इस बीआरएस का? कि यार बैंक का बैलेंस और हमारी बुक के बैलेंस में डिफरेंस हो सकता है, उस डिफरेंस के अंदर कुछ रिकंसाइलिंग आइटम हो सकती है, वो देख लो जिससे आपका बैलेंस क्या हो जाए, आखिरी में मैच हो जाए। ये बीआरएस मैनुअली बनती है आज के दिन? नहीं। ये बीआरएस कौन बना देगा? सिस्टम। कौन बना देगा? सिस्टम हैंग हो गया हमारा, ठीक है, सिस्टम ने बना दी। अब जो सिस्टम ने निकाल के दिया उस पर रिलाई कर लूं? सिस्टम आपको रीजन भी दे देगा क्या? सिस्टम ये तो बताएगा कि चेक था एक पेंडिंग आ रहा है, सिस्टम यही बताएगा क्यों आ रहा है, है? नहीं बताएगा ना। तो अब आप क्या करोगे, मैनेजमेंट क्या करेगी या मैनेजमेंट का कोई भी एम्प्लॉय क्या करेगा, इस बीआरएस को सिस्टम से निकालेगा और उसके बाद उसे क्या करेगा, एनालिसिस करेगा। क्या करेगा? एनालिसिस करेगा, उसके रीजन देखेगा क्या है, हाँ या ना। क्या उसने सिस्टम से निकली हुई रिपोर्ट पे मैनुअली काम किया? हाँ या ना? सिस्टम से निकली हुई रिपोर्ट पे उसने मैनुअली काम किया, तो यहाँ पे सिस्टम भी यूज हो गया और मैनुअल भी हो गया, तो इसको क्या बोलते हैं? Manual plus automation control. अब आप मुझे बताओ, अगर मैं आपको बोलूं कंट्रोल आपका ऑटोमेशन है तो आपकी चेकिंग कम होनी चाहिए, ज्यादा कम, और मैं बोलूं कंट्रोल मैनुअल है तो थोड़ी ज्यादा, मैनुअल प्लस ऑटोमेशन है तो आप बोल सकते हो एवरेज, है ना। सबसे पहले आपने नेचर देखा एंड देन सेकंड पे हम देखते हैं उस कंट्रोल की फ्रीक्वेंसी कैसी है।
कंट्रोल भी फ्रीक्वेंसी होती है सर। हाँ, जो आपने अभी बीआरएस बनाया है रोज बनती है। कब बनती है? At the end of the month. कब बनती है? हर मंथ का बैलेंस हमें टैली करना होता है। तो इसकी फ्रीक्वेंसी क्या हुई? मंथली। क्या हुई? बारह महीने में कितनी बार? अगर एक ही बैंक है तो बारह बार, हाँ या ना? एक ही बैंक है तो ट्वेल्व टाइम्स आप बनाओगे। ऐसे सीएफओ जो साइन कर रहा है दस लाख से ऊपर की परचेज को, उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है? रेकरिंग नेचर है। कैसी है भाई? जैसे जैसे ये ट्रांजेक्शन होएगी हमें इसको अप्रूव करना पड़ेगा, हाँ या ना? ऐसे ही कोई कंट्रोल ना, मैं थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में बता रहा हूँ, कोई कंट्रोल डेली हो सकता है, कोई वीकली हो सकता है, कोई बाई वीकली हो सकता है, कोई मंथली हो सकता है, कोई ईयरली हो सकता है। समझ आया? तो मान लो कोई कंट्रोल ईयरली है, अगर कोई कंट्रोल मान लो बारह बार ही लग रहा है, तो आपको नहीं लगता कि बारह ही कंट्रोल है सिर्फ? ट्रांजेक्शन्स क्या है? बहुत ही लिमिटेड है, तो इसको अपन कितनी बार चेक कर लें? क्यों रिस्क लेना है, बारह ही तो है। अब कोई कंट्रोल थाउजेंड्स टाइम पे लग रहा है मान लो, और वो मैनुअल नेचर का है, तो जनरली हम AUDIT में क्या करते हैं, ट्वेंटी फाइव सैंपल लेते हैं बेटा। कितने सैंपल लेते हैं? पच्चीस सैंपल्स लेते हैं। जैसे वो दस लाख से ऊपर वाली परचेज के कितने सैंपल लिए होंगे हमने? पच्चीस सैंपल। अब आप मुझे बताओ, क्या मैं किसी भी महीने से ले लूं ट्वेंटी फाइव सैंपल, या आपके हिसाब से हर महीने से लेने चाहिए? हर महीने से ऐसा क्यों सर? ऐसा भी तो हो सकता है ना, मान लो आप सारे सैंपल अप्रैल टू दिसंबर में ले लो, तो आपको कैसे पता चलेगा कि कंट्रोल जैन, फेब और मार्च में भी लगा है? नहीं पता चलेगा ना। तो हमें जो सैंपल लेने होंगे वो कितने मंथ से लेने होंगे? ट्वेल्व मंथ से लेने होंगे। क्यों? ताकि हम कॉन्टिन्यूटी ऑफ कंट्रोल पे एश्योरिटी और एश्योरेंस ले पाए, हाँ या ना? तो हमने क्या किया, कंट्रोल के नेचर और फ्रीक्वेंसी को देखते हुए सैंपल सेलेक्ट कर लिए। जब मैं सैंपल सेलेक्ट कर लेता हूं तो मेरे को जाके बस वो साइन देखना है और कुछ नहीं देखना। लेकिन हमें बारह महीने से लेना होगा, उससे मुझे क्या पता चलेगा कि कंट्रोल क्या है, कंटिन्यू है। क्योंकि आपने कंट्रोल डिजाइन कर दिया बट कंटिन्यू नहीं है, तो क्या फायदा है? सबसे पहले मुझे पता चलेगा हाँ जी कंट्रोल क्या है, इंप्लीमेंटेड है। आपने जो डिजाइनिंग में लिखा हुआ है वो एक्चुअली में क्या है, इंप्लीमेंटेड है। बारह महीने के सैंपल चेक कर लिए, सब में साइन है, तो क्या पता चला कंटिन्यू है, और साथ ही साथ पता चल गया इफेक्टिव भी है और एफिशिएंट भी है। तो आपने क्या चेक किया कंट्रोल टेस्टिंग के अंदर? आई ई ई सी, जैसे आप लिखना चाहें, implementation, effectiveness, efficiency and continuity. मैंने ये देख लिया कि आपका कंट्रोल एक्चुअली में इंप्लीमेंटेड भी है, इफेक्टिव और एफिशिएंट भी है, साइन हो रखे हैं सारे, और वो कंट्रोल डिजाइनिंग सही था तो इफेक्टिव और एफिशिएंट हो गया, और आपका कंटिन्यू। तो कंट्रोल टेस्टिंग के अंदर हम चार चीजें चेक करते हैं, कौन कौन सी? Implementation, effectiveness, efficiency and continuity. Sir अगर पच्चीस में से कोई एक फेल हो जाए तो जनरली हम पंद्रह सैंपल और चेक करते हैं।
ठीक है, या फिर चालीस करते हैं depending upon nature of control. तो ये बातें मैंने आपको एडिशनली बताई है, ये भी आपके सिलेबस का पार्ट। सर हमें कैसे पता चलेगा कपिल सर, अब हम आपसे पढ़ रहे हैं, इसके बाद जैसे ही हम इंटर पास करेंगे हम आर्टिकलशिप में चले जाएंगे, सीनियर वहां कहेगा कंट्रोल टेस्टिंग कर लो, तो मुझे कैसे पता चलेगा कि मुझे कितने सैंपल चेक करने हैं, क्योंकि ये तो आईसीएआई की किताब में नहीं लिखा, तो मैं कैसे, मेरे को पता चलेगा? सुनिएगा ध्यान से, आप जिस भी सीए फर्म में काम करने जाएंगे वहां पे एक गीता होगी, एक बाइबल होगा। गीता से गीता मत समझना, मतलब एक कुरान होगी। इसका मतलब क्या है, इस वर्ड से क्या फील हो रहा है आपको, कि जिसमें सब कुछ लिखा होगा। आपने कुछ नहीं करना, उस किताब को उठाना है, वो सॉफ्ट कॉपी में होती है वैसे, सेक्शन में डिवाइडेड होती है। जो काम कर रहे हो उस काम पे जाना है, उसके सेक्शन में वहां सब लिखा होगा कि कंट्रोल अगर मैनुअल है और फ्रीक्वेंसी ये है तो आपको इतने सैंपल लेने हैं, अगर फेल हो जाए तो आपको ये करना है। ये आपको अपनी फर्म का रेफर करना है। तो मतलब ये पॉलिसी किसकी हो गई, फर्म की। आप AUDIT अपनी फर्म के हिसाब से करोगे, दूसरों के हिसाब से करोगे? तो कपिल सर जो आप पढ़ा रहे हो फर्म का अलग हो सकता है कुछ? ना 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 ना, मैं आपको जो पढ़ा रहा हूं ना वो मिनिमम पढ़ा रहा हूं कि मिनिमम तो इतना, तो मतलब ये तो उस फर्म की पॉलिसी में होगा ही होगा, उसके अलावा भी वहां पे बहुत कुछ हो सकता है। और कोई फर्म हो सकता है ज्यादा चेकिंग करे, उससे कोई कहती है भैया मैं तो बहुत ज्यादा करूंगी, आया ना। तो इस मैं अब रियल लाइफ वर्ड बता रहा हूं, केपीएमजी में अगर आप जाते हैं, आप वहीं जाएंगे जनरली केपीएमजी वाई वगैरह में, तो वहां पे उसे बोलते हैं कैम। क्या बोलते हैं? कैम की फुल फॉर्म है केपीएमजी AUDIT मेथडोलॉजीज, कि केपीएमजी किस तरह से AUDIT करेगा उसके मेथड्स। और ये वर्ल्ड वाइड सेम है, पूरे इंडिया में नहीं, पूरे वर्ल्ड में सेम है। तभी तो मैं इंडिया का बालक कहां जाके काम कर रहा था, यूएस, क्योंकि मेरे लिए AUDIT क्या था, सेम था। ऐसे ही अगर आप ईवाई में जाते हैं, एग्जांपल के लिए दो लिख देते हैं, तो वहां पे है गैम। गैम की फुल फॉर्म क्या हुई, ग्लोबल AUDIT मेथडोलॉजीज। भाई हमारे ग्लोबली हम ये मेथडोलॉजीज को फॉलो करते हैं। तो आपने जब भी जिस भी फर्म में जाओ अपने लैपटॉप में एक चीज को तो रखना ही रखना है, क्या, कैम या फिर गैम। समझ आया? उसमें सब लिखा होगा AUDIT कैसे करना है। आपका जो सिलेबस है वो पांच परसेंट भी नहीं है जो हम रियल लाइफ में करते हैं। इसीलिए मेरा डिस्कशन बहुत होता है, क्योंकि मैं कोशिश करता हूं कि आपको रियल लाइफ का एक टच देकर जाऊं कि जब भी आप काम करें आप उसको रिलेट कर पाए और फील कर पाए। आपके लिए एक बहुत अच्छी गुड न्यूज है, नेक्स्ट क्लास में मैंने अपने एक स्टूडेंट को बुलाया है, हर्ष मेहता को। He recently scored 75 marks in audit and currently working in or doing articleship in the top 5 CA firm all over India. He will share his experience. आपको बताएंगे वो कि आपको क्या करना है। एक स्टूडेंट के मुंह से सुनोगे तो आपको लगेगा हाँ भाई कर लेते हैं, अभी मस्ती मजाक छोड़ देते हैं, क्योंकि लाइफ ये है जैसे अभी वो जी रहा है। जैसे आज आपने मेरी इनकम पूछी, मैं आपसे लाइफ में ज्यादा भी नहीं तो शायद पंद्रह साल आगे हूं, ठीक है, लेकिन वो आपसे सिर्फ अभी छह महीने आगे है। तो अभी मुझे लगता है स्टेप बाय स्टेप अगर हम किसी को एक टारगेट बनाएं तो आप उनको फॉलो कर सकते हैं, इस तरह के स्टूडेंट्स को फॉलो कर सकते हैं जिनको मैं आपकी क्लास में बीच बीच में बुलाता रहूंगा कि उन्होंने क्या अलग किया जिससे कि वो अच्छा कमा भी रहे हैं, लाइफस्टाइल भी अच्छा है, आर्टिकलशिप भी बिग फोर में कर रहे हैं और AUDIT में मार्क्स भी उसके हर, उसको स्पेशली पहले मैं इसलिए बुला रहा हूं, हर सब्जेक्ट में 80-90 प्लस मार्क्स हैं उसके। उसकी गलती ये थी कि उसने सिंगल सिंगल ग्रुप करके पेपर दिया था, अदरवाइज रैंक वन के इक्विवेलेंट उसके मार्क्स हैं। हाँ, लेकिन still he is into big four. तो सबसे पहली बात तो ये कि आप ये मन में एक डाउट आता है ना कि सिंगल सिंगल ग्रुप करके पेपर दूंगी तो बिग फोर में होगा या, if you are exceptionally good, he is exceptionally good actually, if you are exceptionally good, आपके लिए अपॉर्चुनिटी खोलने के लिए दुनिया तैयार रहती है। इवन मैं भी एफर्ट करूंगा आपको उस लेवल तक ले जाने के लिए, because I know you deserve it, yes और नो। तो मैंने हर्ष को बोल दिया था कि हर्ष तुझे कहीं आर्टिकलशिप नहीं करनी, तुझे आर्टिकलशिप टॉप फाइव सी एफ में करनी है। उसके अलावा कोई इतना कह रहा था सर मेरा सिंगल सिंगल है कैसे होगा, एट द एंड उसका पीडब्ल्यूसी में भी हुआ, ग्रांट थॉर्नटन में भी हुआ, जीटी में भी हुआ। Clap for him at least, clap for yourself कि सिंगल सिंगल ग्रुप करके भी एक अच्छी आर्टिकलशिप मिल जाती है। उसने पीडब्ल्यूसी में भी ऑफर लेटर लिया और जीटी में भी लिया, कितनी बड़ी बात है। ना ही रैंकर है ना ही बहुत ग्रुप सिंगल अटेम्प्ट है। तो बेटा ये चीजें आप ध्यान रखना। टीओसी में आपको समझ आया, बेसिक समझ आया, वॉक थ्रू करते हैं, वॉक थ्रू के अंदर समझते हैं क्या क्या प्रोसेस, रिस्क एंड कंट्रोल। उसके बाद डिसीजन मेकिंग करेंगे किसके ऊपर, डिजाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर। देन सेकंड स्टेप पे आएंगे, कंट्रोल की क्या करेंगे, चेकिंग करेंगे। कंट्रोल की चेकिंग के अंदर सारे कंट्रोल चेक नहीं करते, हम आइडेंटिफाई करते हैं which controls, relevant controls, relevant control को टेस्ट करते हुए हम ओके बोल देते हैं। कोई कंट्रोल फेल होता है तो कॉम्पनसेटिंग कंट्रोल चेक कर लेते हैं। यहां तक कोई डाउट किसी को? हाँ जी, हर मंथ में से, हर महीने से, किसी में दो किसी में तीन, लेकिन बारह महीने में से आपको पच्चीस सैंपल लेने हैं, तभी आपका जो एक पार्ट है विच वन, कॉन्टिन्यूटी, उस पर आप कंफर्ट ले पाओगे। अगर आप किसी भी महीने को छोड़ देते हो तो आप कॉन्टिन्यूटी पे कंफर्ट नहीं ले पाओगे। आगे बढ़े रियल लाइफ के AUDIT में। हाँ, मैनेजमेंट से डिस्कस किया, कंपनसेटिंग कंट्रोल चेक कर लिया, या तो पास या फेल। अब आगे, हाँ क्यों नहीं मानेंगे फेल? अगर फेल है तो फेल मानेंगे। मैंने कहा समझने के लिए, क्लास को आगे बढ़ाने के लिए हम पास मानेंगे। हाँ अभी के लिए क्लास आगे बढ़ानी है ना अपने को, ठीक है।
बेटा कंट्रोल में ना कभी भी अमाउंट डिस्कस नहीं की जाती। सुनिएगा, एक अच्छी रेलेवेंट क्वेरी है, प्लीज सुनिएगा सभी लोग। कह रहे सर आपने दस लाख से ऊपर का सैंपल उठाया, उसमें आपने अमाउंट कंसीडर क्यों नहीं किया कि भाई एक करोड़ वाला सैंपल ले लो, पांच करोड़ वाला ले लो, आपने अमाउंट तो कंसीडर ही नहीं किया। आप मुझे बताओ, सीएफओ को साइन करना है, चाहे दस लाख का इनवॉइस हो चाहे दस, दस करोड़ का हो, तो यहाँ पे साइन इंपॉर्टेंट है, अमाउंट इंपॉर्टेंट है? या साइन इंपॉर्टेंट है बेटा? कंट्रोल तो लगना ही चाहिए, जो आपकी, आपको डेलीगेट किया हुआ है जो भी अमाउंट, उस पर कंट्रोल तो लगना ही चाहिए। तो वहां पे ना मेरे लिए कंट्रोल रिलेवेंट है, अमाउंट नहीं। छोटे को कैसे छोड़ दोगे? रियल लाइफ में अमाउंट बाद में आएगा, अभी तो हम नंबर चेकिंग पे आए हैं क्या? तो अभी आए नहीं, अमाउंट पे तो अभी फोकस ही नहीं हमारा है क्या? अभी तो फाइनेंशियल जिस काम के लिए आए थे वो तो अभी हमने स्टार्ट भी नहीं किया है। आगे बढ़े भैया, कंट्रोल चेकिंग हो गई। अब हमें फाइनली ये पता चल गया, कंट्रोल चेकिंग करने के बाद मैं बोल रहा हूं सब कुछ सही निकला, तो यहाँ पे भी कोई डिसीजन मेकिंग कर लें। यहाँ पे जैसे वॉक थ्रू पे एक डिसीजन मेकिंग की थी, ऐसे क्या टीओसी का भी डिसीजन मेकिंग करना चाहिए? भाई टीओसी आपने एक, एक प्रोसीजर लगाया है, एक काम किया है, तो इसकी, इसका भी तो डिसीजन लेना होगा आपको। इसका डिसीजन कैसे लिया जाएगा? सब कंट्रोल सही था, तो मैं बोलता हूं कि जो कंट्रोल, जो कंट्रोल का जो रिस्क था ना, वो या तो क्या है, लो है, या मीडियम है, या फिर हाई है। अब ये कंट्रोल का रिस्क का मतलब समझ लो, फिर आगे बढ़ेंगे। What is this control risk? आप कौन सा कोर्स कर रहे हो? कोई रिस्क है? क्या रिस्क है? फेल हो गए तो, नहीं हुआ तो, दिस इज द रिस्क. कंपनी ने कंट्रोल लगाया, कंपनी ने कंट्रोल लगाया, नहीं लगाती तो क्या कोई रिस्क था? हाँ रिस्क था ना कि हमारे फाइनेंशियल्स इन्फ्लेट हो सकते हैं, कोई फ्रॉड कर सकता है, तो उससे बचने के लिए उसने कंट्रोल लगाया। ऐसे ही आप लोग सीए कर रहे हो, कोई रिस्क है? हाँ जी रिस्क है। क्या फेल होने का रिस्क है जी? या तो एक्सेप्ट कर लेते हैं, या रिड्यूस कर लेते हैं, या मिटिगेट कर लेते हैं। यस और नो? तो क्या करते हो आप लोग अपने रिस्क को कम करने के लिए? पढ़ाई करते हैं सर, कोचिंग्स लेते हैं, आप जैसों का सौ करोड़ बनाते हैं। हाँ यही करते हो आप, मतलब क्लासेस लेते हो आप, मेहनत करते हो, रिवीजन करते हो, टेस्ट पेपर अटेम्प्ट करते हो। आप अपने लिए कंट्रोल्स बना रहे हो कि भाई ये सब कंट्रोल्स लगा ले बेटा, नहीं तो क्या हो सकता हूं, फेल। आया ना? सब कुछ करने के बाद भी रिस्क है।
आपने सब किया, still there is risk in your course, क्या फेल हो सकते हो? डेफिनेटली, हाँ या ना? मतलब स्टिल मैं क्या हो सकता हूं, फेल हो सकता हूं, हाँ या ना? तो ऐसे ही कंपनी ने कंट्रोल लगाए, या तो वो कंट्रोल सही से काम कर रहे होंगे या वो नहीं। तो मतलब देयर इज ए चांस कि कंट्रोल लगाने के बाद भी रिस्क रह जाए, हाँ या ना? रिस्क है आपका। तो कंट्रोल रिस्क का मतलब क्या हो गया कि कंट्रोल लगाने के बाद भी जो रिस्क बच जाए या हो सकता है खत्म ही ना कर पाए, there is still there can be risk, yes और no, that is control risk. अभी मैं टेक्निकल भाषा में तो कुछ भी आपको नहीं पढ़ाऊंगा, बेसिक समझ आया। तो ऑडिटर ने जब सब कुछ चेक कर लिया, उसको सब सही मिला, मतलब सीएफओ के साइन मिल गए, तो आप बताओ वो कंट्रोल रिस्क को लो बोलेगा, मीडियम बोलेगा, हाई बोलेगा? डेफिनेटली ही विल से कि भैया कंट्रोल रिस्क कैसा है। अगर उसे कंट्रोल ना मिले, कंट्रोल एक ही था, फेल हो गया भैया, क्या करें? तो वो क्या बोल देगा? हाई। पचास भी चेक करे, बारह भी चेक करे, दो कंट्रोल फेल थे, रीजन नहीं समझ आया उसे, तो क्या बोल देगा? तो he will make a decision making कि जो कंट्रोल चेकिंग मैंने कर ली, इसके बाद जो कंट्रोल का रिस्क है वो लो रखूं, मीडियम रखूं या हाई रखूं। बात समझ आई यहां तक? तो एक डिसीजन मेकिंग यहां करेगा कि अपने को कंट्रोल रिस्क निकालना होगा, किसका? पूरे फाइनेंशियल्स का या परचेज का? परचेज का, क्योंकि अपन ने किसका प्रोसेस समझा था, किसकी प्रोसेस की अंडरस्टैंडिंग ली थी, किसके कंट्रोल चेक किए थे, तो यहाँ पे रिस्क का लेवल भी किसका पता चलेगा। आपने यहाँ पे एग्जांपल ले लेते हैं, आपने मीडियम रिस्क रख लिया, मीडियम रिस्क निकल के आ गया। अब आप आ गए हो कौन से स्टेप पे, स्टेप नंबर कौन से स्टेप पे आ गए, three and final, step number three, कि भैया जी मेरा कंट्रोल रिस्क क्या है, लो है, लो रखते हैं, चलो लो रखते हैं कि मैंने सारे कंट्रोल चेक कर लिए, सब सही निकला, प्रोसेस भी समझ लिया, अब मेरे को सब पता है, आप मुझसे पूछ लो कंपनी में परचेज कैसे होती है, कौन साइन करता है, कब करता है, मुझे सब पता है। तो अब मैं इस फाइनेंशियल का एक परचेज चेक कर लूं? आप पूछते हो क्या अब मैं चेक कर लूं, अब तो मुझे नॉलेज है ना, हाँ या ना? मैंने कहा अब आप कर सकते हो, क्योंकि अब आपको क्या है, एक अच्छी खासी और and you have a comfort कि इसके अंदर जितनी भी ट्रांजेक्शन है वो सारी प्रॉपरली क्या है, साइंड है, ऑथोराइज्ड है, अप्रूव्ड है, यस और नो, क्योंकि आप चेक कर कर आए हो पीछे। मैंने कहा now I have a comfort over the transactions, लेकिन अब मेरे को उसको चेक तो करना पड़ेगा ना। तो now we are on the our main step, जिस काम के लिए हम आए थे वो क्या बोलते हैं उसे, नंबर चेकिंग, फाइनेंशियल स्टेटमेंट की चेकिंग। याद है कुछ नंबर हमारे परचेज के क्या थे लास्ट क्लास में? हाँ, कितना था?
कुछ भी ले लो यार, दस हजार करोड़ का नंबर ले लेते हैं, ठीक है, इन थाउजेंड से फिगर, और ट्रांजेक्शन भी ले लेते हैं। कितनी थी भाई? चार लाख ट्रांजेक्शन थी। मैंने कहा जी अब कर लो आप चेक। अब क्वेश्चन आता है कैसे, कैसे चेक करें? आपने बोला वॉक थ्रू कर लो, हमने कर लिया। आपने बोला टीओसी करो, कर लिया। अब आपने कहा कि चार लाख ट्रांजेक्शन है, दस करोड़ की अमाउंट है, चेक करो। मैंने कहा कैसे? हाँ जी, आपने क्या बोला बेटा कि भैया हंड्रेड परसेंट चेकिंग कर पाएंगे? आपने कहा हंड्रेड परसेंट चेकिंग कर लो। मैंने कहा ठीक है, कंपनी को बोलो एक साल का AUDIT हम कितने साल में करेंगे? दस साल में। तो ये तो पॉसिबल। तो देखो एक और रीजन आपको पता चल गया कि हम ट्रू एंड करेक्ट क्यों नहीं बोल सकते। क्यों नहीं बोल सकते? क्योंकि हम हंड्रेड परसेंट चेकिंग मैनेजमेंट ने फ्रॉड कर रखे हो तो पता है आपके कंसेप्ट खत्म होते जा रहे हैं बुक के, आपको फील नहीं हो रहा होगा, लेकिन आपकी किताब के बड़े बड़े कंसेप्ट खत्म हो चुके हैं, जो सिर्फ अब मुझे क्या करवाने हैं, आपको रीड करवाने हैं, और वो खत्म घर में अभी रीड कहाँ करवाए हैं। तो हंड्रेड परसेंट चेकिंग तो पॉसिबल नहीं है। तो आप क्या करोगे? अब यहाँ पे आपका पार्टिसिपेशन बहुत रिक्वायर्ड है बेटा। आप माइक को ऑन रखना, जो पीछे वाले बच्चे बोले तो उनको देना, आगे वालों की मैं सुन लूंगा। हाँ जी, तो क्या करें, कौन बताएगा? हाँ जी, सैंपल ले लो सर, बिना सैंपल के बात नहीं बनेगी। तो आपने कहा जी इनके क्या ले लो, सैंपल ले लेते हैं। हाँ जी, आगे बताइए। अब आप जो बोलोगे मैं सब सुनूंगा आपकी, बड़े बड़े, ठीक है, वो मेरी मर्जी है ना, मेरे को क्या यूज करना। बिग ट्रांजेक्शन्स, बड़े बड़े बेटा, बड़े बड़े ना एक लाख है ट्रांजेक्शन्स। हाँ हाँ एक लाख, जो उसके हिसाब से बड़े बड़े हैं। अच्छा ये बड़े बड़े, ये बड़े बड़े क्या है? एक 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 बड़े बड़े को डिस्कस कर लेते हैं पहले। नहीं बहुत सही है ये, इसने जो बोला सही बोला। अब आप मुझे बात का नाम क्या है? हिमांशु। लाइव वालों तुम एक बात बताओ, एक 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 यहां से भी ले लेते हैं, लव आर्या, ठीक है। साले तेरा नाम आर्या होगा, तूने लव जबरदस्ती चिपकाया है कि कहीं तो कुछ मिलेगा। सुनना जी सुनना, एक है लव आर्या, ठीक है, और एक है हिमांशु। ओ हिमांशु वो वाला तो नहीं ना तू? हिमांशु। एक है लव आर्या, एक है हिमांशु, और एक और चाहिए मुझे कोई। एक है, रुक जा भाई तू ऐसे माहौल मत तोड़। एक है ना, एक अपने को एक है मान लो कोई लड़की का नाम बताओ, खुशी, खुशी। एक है लव आर्या, एक है खुशी, ठीक है जी। दोनों ही सेम, तीनों ही सेम क्लास में है। एक हिमांशु भी है। हिमांशु क्या करता है, रोज सुबह उठता है, जेब से छह रुपए निकालता है, चार रुपए की कटिंग लेता है, दो रुपए की मट्ठी लेता है, खाता है, क्लास में आ जाता है। ये उसका डेली रूटीन है। कितने का खर्चा? छह रुपए का, ठीक है जी। एक लव आर्या भी है साथ ही साथ, वो घर से निकलता है, सीसीडी पे रुकता है, एक कॉफी लेता है, एक कुकी लेता है, क्लास में आ जाता है, ठीक है। उसने भी दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ रुपए खर्च किए होंगे। दोनों की नजर एक ही जगह पे है, कहां पे? खुशी पे। तो हिमांशु कहता है कि चलो आज मैं तुम्हें चाय पिलाता हूं, ठीक है। वो चाय पे लेके जाता है, भैया चार चार की दो कटिंग, दो मट्ठी दे देना, बारह रुपए में वापस आ जाता है। लव आर्या देखता है भैया ये गड़बड़ है, वो कहता है चलो मैं तुम दोनों को चाय पिलाता हूं, बात समझना। वो दोनों को ले जाता है चाय उस पे, दोनों को बढ़िया चाय, बढ़िया उसके साथ मफिन और भी एक आध आइटम। और उस टाइम पे कहता है ओ हिमांशु पे कर देना भाई। बिल आता है मान लो ग्यारह सौ रुपए का, तीन चाय का और मफिन वफिन का। हिमांशु कहता है भाई ये तो नहीं पे कर पाऊंगा मैं, ये तो अमाउंट बहुत बड़े बड़े हैं। <laughs> हो सकता है क्या? हो सकता है क्या? नहीं कर पाएगा, no not worry, I will pay. Love Arya अपनी पॉकेट से पिताजी का क्रेडिट कार्ड निकालते हैं, टच करते हैं, डन। चलो क्या क्या सीखने को मिला यहाँ पे कि जो हिमांशु था उसके लिए ग्यारह सौ रुपए इज रियली बड़े बड़े, that means is really material. हाँ या ना? यस और no? Now we are on numbers, now we are on our main task. भाई ग्यारह सौ का जो नंबर है ना, ये मेरे लिए बड़ा ही मटेरियल है, आई कैन स्किप दैट जो भी है। <laughs> बट बेटा खुशी ने दोनों का काट दिया, तुम अभी तक नहीं समझे। <laughs> खुशी दोनों का काट चुकी है, वो अब किसी तीसरे के साथ कॉफी डेट पे है, ठीक है। आगे समझो। लेकिन एक बंदा और था लव आर्या, जिसके लिए ग्यारह सौ रुपए मटेरियल नहीं है।
तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है, जब आप किसी कंपनी की नंबर चेकिंग पे आए हो, you are absolutely right, we have to test the transactions which are बड़ी बड़ी, but how you will decide 12 rupees is बड़ी बड़ी और 1100 इज बड़ी बड़ी, कैसे डिसाइड करें? सेकंड एग्जांपल, सेकंड एग्जांपल, आप सीए इंडिया का AUDIT करने आए, आपने देखा यार कपिल साहब ने ना 50,000 का खर्चा उड़ा रखा है, आपने मुझसे क्वेरी पूछी कि 50,000 का खर्चा किस काम पे हुआ था, मैंने आपको रिप्लाई कर दिया प्यार से। सेम आप रिलायंस का AUDIT कर रहे हो, आप पहुँच गए कि यार आई वांट टू मीट, किससे जी? नीता बेन से मिलेंगे आज। नीता जी बैठी है, आप गए, भाई आप स्टैट ऑडिटर हो, जा सकते हो, you have unrestricted access to person. आपने पर्सन में साला नीता को ही चुन लिया, आपने कहा पहले ही नहीं से मिलेंगे नीता बेन से। आप पहुँच गए नीता जी, हाँ जी मैम आपसे मिलना है। ऑडिटर साहब बैठिए, फ्री की चाय लेकर आओ। हाँ जी पूछो मैम, वो 50,000 आपने खर्च किए थे परसों, वो किस पे खर्च किए थे? वो क्या कहेगी, इसको उठाओ और गुजरात की नदी में फेंक दो साले ऑडिटर को। मतलब उसके लिए 50,000 रुपए मटेरियल नहीं है। तो you are absolutely right, this बड़ी बड़ी ट्रांजेक्शन ना, how you will decide this बड़ी बड़ी transaction, there should be some rules, हाँ या ना, कि किस कंपनी के लिए मैं बोलूं दिस इज मटेरियल और दिस इज नॉट। तो इसके लिए हमें सबसे पहले आइडेंटिफाई करना पड़ेगा मटेरियल ट्रांजेक्शंस। अब कैसे आइडेंटिफाई करें sir? Give us some rules. जैसे आपके पास अकाउंट्स के अंदर इन्वेंट्री को कैसे वैल्यू करना है, रिवेन्यू को कैसे रिकॉग्नाइज करना है, फॉरेन करेंसी को कैसे रिकॉग्नाइज करना है, वैल्यू करना है, उसके लिए क्या है आपके लिए, उसकी फुल फॉर्म अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। ऐसे ही इसका उल्टा कर दो, ऑडिटिंग में आपके लिए दिए गए हैं एसेज, इसको बोलते हैं स्टैंडर्ड्स ऑन, स्टैंडर्ड्स ऑन AUDIT. यहां पे बड़े-बड़े ट्रांजैक्शन क्या होंगे उसके लिए एक नंबर है एसए नंबर 320, जो कि आपको बताएगा कि आपको ये मटेरियल ट्रांजैक्शन क्या होगी, ये कैसे निकालनी है। कौन बताएगा? एसए नंबर 320। सर 320, 320 स्टैंडर्ड है आपके अकाउंट में, कितने स्टैंडर्ड हैं? हम 36 स्टैंडर्ड पढ़ेंगे, 36 स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, ठीक है। तो आपका पहला जवाब सही हो गया। सर सैंपल निकालेंगे, लेकिन उसके लिए मेरे को सबसे पहले क्या निकालो, मटीरियलिटी। क्या निकालो, ताकि जो बड़ी बड़ी ट्रांजैक्शन है वो और क्या करोगे ये बताओ, और क्या, और कैसे आप सैंपल निकालने, और क्या कर सकते हो आप बताओ, बताओ जी बताओ। आपने 4 लाख ट्रांजैक्शन चेक करनी है, कैसे करोगे? और कुछ बताओ। एक बच्चे ने बोला बड़े बड़े, मैंने कहा ठीक है बड़े बड़े, और बताओ।
रिलेटिव की ट्रांजेक्शन देख लेंगे। और मंथली मंथली चालीस चालीस हजार ट्रांजेक्शन है, चालीस चेक, चालीस हजार ट्रांजेक्शन चेक कर सकते हैं। हार्डली हम कितनी ट्रांजेक्शन चेक कर सकते हैं, क्योंकि अभी तो फाइनेंशियल का पहला कैप्शन चल रहा है, कौन सा? परचेज। कितनी ट्रांजेक्शन चेक कर लोगे भाई? 200-300 रीजनेबली, हाँ या ना? हम 200-300 ही तो चेक कर पाएंगे। तो आप मुझे बताओ, क्या मैनुअली 200-300 ट्रांजेक्शन सेलेक्ट करना आपको पॉसिबल नजर आ रहा है? प्रैक्टिकली नजर आ रहा है? नहीं, क्योंकि अगर आप बोलते हो हाँ सर पहले भी तो मैनुअली होते थे, हम 300 सेलेक्ट करके दिखाएंगे। अगर आपने 300 सैंपल मैनुअली सेलेक्ट कर लिए तो क्या आप फ्रॉड कर सकते हो? आप मतलब ऑडिटर, हाँ बताओ कैसे? मान लो एक ट्रांजेक्शन में आपको कुछ मिला, हो सकता है ना, आप बोलोगे मैनेजमेंट को ये क्या है, मैनेजमेंट कहेगी ये कुछ नहीं है, ये आईफोन 15 प्रो मैक्स है, आप इसको देखो पहले। आपने कहा ठीक है दूसरा सैंपल लगाओ, आया ना, उसने कहा जी बढ़िया है, आपने सैंपल चेंज कर दिया, ये AUDIT हुआ क्या? आपकी बाइसनेस आ गई इसमें तो, यस और नो। तो यहां पे आपको नहीं लगता ये सैंपल के लिए हमें कुछ टूल यूज करना चाहिए या सॉफ्टवेयर बोल दूं जो अनबाइस्ड तरीके से सैंपल निकाले और जिसको मैं चेंज भी ना कर पाऊं, कुछ गवर्नमेंट अप्रूव्ड सॉफ्टवेयर हो, यस और नो। तो यहां पे आ जाता है हमारा एक नया रोल, एक सॉफ्टवेयर। रियल लाइफ में मैं दो सॉफ्टवेयर, एक ही सॉफ्टवेयर ले लेते हैं चलो, क्योंकि अभी इनिशियल स्टेज है। केपीएमजी में जो सॉफ्टवेयर यूज होता है उसको बोलते हैं आइडिया। क्या बोलते हैं? तो यहां पे अब आप ओपन करोगे किसको? आइडिया। क्या आइडिया बेटा क्या हो जा? ओपन हो जा। आइडिया एक सॉफ्टवेयर है, वो ओपन हो जाएगा। अब आइडिया कहता है बताओ क्या करना है, आपको क्या निकालने हैं आइडिया से। आइडिया बहुत सारे काम करता है, लेकिन अभी हम उसको किस चीज के लिए यूज कर रहे हैं? क्योंकि भाई मैं नंबर चेकिंग की स्टेज पे आ गया हूं, मुझे 4 लाख ट्रांजेक्शन तो चेक नहीं करनी, तो क्या करनी है कौन बताएगा? वो कहेगा अब आइडिया को इनपुट दोगे तभी तो वो आउटपुट देगा। तो आप मुझे बताओ आप आइडिया को क्या क्या इनपुट दोगे? हाँ नहीं नहीं बताओ जी। Yes you are absolutely right. नाम क्या है आपका? शिवम। शिवम ने बिल्कुल सही बोला सर, बाकी सारी बातें छोड़ो, सबसे पहले इसको बेसिक डिटेल दो। क्या? परचेज का डेटा। क्या दोगे भाई? आइडिया ये तू परचेज का डेटा ले ले सबसे पहले, जिसमें से तुझे क्या निकालना है? सैंपल। कितना डेटा था? 4 लाख ट्रांजैक्शन। बेटा यहां तक किसी को कोई डाउट है? नहीं ना, हो तो पूछना मत अभी। आपने 4 लाख ट्रांजैक्शन किसको डाल दी? उस सिस्टम में आपने 4 लाख ट्रांजैक्शन डाल दी, उसके अब वो सिस्टम में चली गई। सिस्टम मतलब आइडिया। और कुछ भी दोगे? अभी उसे नहीं पता कुछ भी, बस आपने ट्रांजैक्शन, और कुछ भी हाँ नहीं, चार लाख डाल दिया, वो फ्रीक्वेंसी खुद ही देख लेगा, डेट के हिसाब से उसमें चली गई ना वो तो। यस एब्सोल्युटली राइट। दूसरे पे आपने बता दिया कि इस कंपनी के लिए, इस अकाउंट के लिए क्या चीज बड़ी बड़ी है, दैट इज मटीरियल। तो आपने वो बताना है कि ले भाई मैं तेरे को एक चीज बता देता हूं कि हमने ना इस कंपनी की एक चीज निकाली है, क्या मटीरियलिटी, मटीरियल क्या है इसके लिए, किसके हिसाब से निकाली है ऐसे, तो एक नंबर है ये, तो हमने ये नंबर दे दिया लेट से पचास लाख कि इस कंपनी के लिए क्या मटेरियल है। ये मैं तेरे को बता रहा हूं सॉफ्टवेयर, तेरे को ट्रांजेक्शन मिल गई, मैं तेरे को ये बता रहा हूं इस कंपनी के लिए फिफ्टी लाख मटेरियल है, और क्या दोगे बताओ। बेटा आपने क्लास देख रखी है इसका मतलब, हाँ जी नहीं देख रखी तो बहुत अच्छी बात है। हाँ बेटा कोई पीछे बताएगा और कुछ, और क्या दोगे उसको? ठीक है ये आखिरी में लिखेंगे इस चीज को। और कुछ दोगे उसको? स्टेप वन और टू में क्या कर कर आए हो नलायको? हाँ तो उसको क्या बोला था मैंने, वो किसका डिसीजन था? कंट्रोल रिस्क था ना, तो आप उसे ये भी तो बता दोगे कंट्रोल रिस्क कि भाई इस एरिया का मैं तुझे क्या बता देता हूं, कंट्रोल रिस्क क्या था हमारे केस में, लो। जैसे ही आपने सिस्टम को ये बात बताई, सिस्टम समझ गया कि सैंपल ज्यादा निकाल के दूंगा कम कम, क्योंकि इसको ऑडिटर को क्या है, ट्रस्ट है चीजों पे, उसने ऑलरेडी चेकिंग। अगर मैं यहाँ हाई लिख देता तो सॉफ्टवेयर ज्यादा सैंपल निकाल के देता, कम तो ज्यादा निकालता, क्योंकि उसे पता, आपने बोल दिया भाई रिस्क, आपने उसको मटेरियलिटी भी दे दी, आपने उसको कंट्रोल भी दे दिए, आपने उसको डेटा भी दे दिया। अब एक चीज और देनी है जो मैंने अभी तक आपको नहीं समझाई। जो पीछे चार प्राणी खड़े थे कल, जिनको मैंने क्या बोला था, मैनेजमेंट, याद है? अब आप एक बात सोचो, उनमें ना एक चार लोग में दो ऐसे लोग हैं जो कर्मकांडी थे, जो पीछे जेल भी गए हैं, दूसरी कंपनियों में फ्रॉड भी किए हैं, उनकी रिपोर्टेड है ये। सर हम ये भी चेक करते हैं कि मैनेजमेंट में पीछे क्या क्या हुआ है। हाँ जी, जब भी हम किसी के साथ रिश्ता जोड़ते हैं तो कुंडली निकाली जाती है, बैकग्राउंड चेक किया जाता है, लड़का क्या करता है, लड़के का पिता क्या करता है वो भी देख लेते हैं, मरे हुए बाबा ने क्या किया वो भी सब चेक होता है। तो ऐसे जब भी हम किसी कंपनी के साथ रिश्ता बनाते हैं ना, तो हम उस कंपनी की मैनेजमेंट के बारे में सब कुछ चेक करते हैं। जब सब सही लगता है तभी हम उनका AUDIT करने जाते हैं। तो आपने जब उनकी मैनेजमेंट को चेक किया था तो आपको क्या कोई दिक्कत नजर आई थी? हाँ आई थी। मान लो एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने फ्रॉड किए हुए हैं पास्ट में, मुझे इंफॉर्मेशन है, मुझे ऑलरेडी रिपोर्टेड है, हो सकता है क्या ऐसा?
या फिर इस कंपनी पे ना गवर्नमेंट के बहुत सारे रूल्स लगते हैं, लिक्कर इंडस्ट्री है, केमिकल इंडस्ट्री है, लग सकते हैं क्या? बहुत सारे रूल्स गवर्नमेंट के लगते हैं। या फिर तीसरा एग्जांपल, अब मैं एग्जांपल दे रहा हूं, बस सुनने आपने याद नहीं करने। तीसरा एग्जांपल, कंपनी का जो प्रोडक्ट है उसका जो रॉ मटेरियल है वो बहुत ही स्केयर है, अवेलेबल नहीं है, हो सकते हैं। मतलब अब जो मैं रिस्क की बात कर रहा हूं, these risk are not related to purchase, yes और no, but these risk are related to company. Absolutely right, these risk are related to, ये सर बिजनेस रिस्क है, हाँ या ना? मुझे इस कंपनी में इस एरिया की कितनी चेकिंग करनी है। जनरली बिजनेस रिस्क तो हर एरिया के लिए सेम ही रहेगा, हाँ या ना जी? भाई मैनेजमेंट फ्रॉड थी तो क्या परचेज के टाइम पे मैं बोलूंगा हाँ फ्रॉड थी, फिक्स एसेट्स की चेकिंग के टाइम बोल दूंगा नहीं नहीं अब ईमानदार है। तो बिजनेस रिस्क और कंपनी के रिस्क तो जनरली सभी एरिया के लिए क्या रहेंगे, सेम। लेकिन चाहिए, आपको लगता है आपको देखने चाहिए? हाँ, जो बिजनेस रिस्क होते हैं ना उनको हम बोलते हैं इनहेरेंट रिस्क। क्या बोलते हैं? इनहेरेंट वर्ड आपने पहले भी सुना होगा, जो ऑलवेज ऑलवेज आपके पास है, चाहे आप कितने भी कंट्रोल लगा लो आप उनको बिल्कुल खत्म कम जरूर कर सकते हो लेकिन खत्म नहीं कर सकते। जैसे एग्जांपल रॉ मटेरियल्स के, ठीक है जी इंपोर्ट कर लेंगे कुछ मटेरियल, लेकिन आपने रिस्क तो खत्म नहीं किया। तो एक ऐसा रिस्क जो बिजनेस रिस्क होता है वो भी हमें कंसिडर करना होता है प्लानिंग स्टेज ऑफ AUDIT पे, जो कि हमारे हर एरिया में कंसिडर करते हैं। तो अगला मैं उसे एक रिस्क और दूंगा, कौन सा, कौन सा बेटा? इनहेरेंट रिस्क। लेट से इस कंपनी का क्या है, लो है। तो आपने सॉफ्टवेयर को एक और इंस्ट्रक्शन दे दी कि भाई कंपनी का इनहेरेंट रिस्क लो है, इसका मतलब क्या है, कंपनी के बिजनेस में सब कुछ मैनेजमेंट बढ़िया है जी, कोई दिक्कत वाली बात। दूसरा मैंने एक और चेकिंग कर ली कंट्रोल, तो मैं क्या बोल रहा हूं, कंट्रोल रिस्क भी कम है, मतलब कंट्रोल भी सारे इफेक्टिव हैं, एफिशिएंट है, कंटिन्यू है, और तो आपने सॉफ्टवेयर को एक और कंफर्ट दे दिया। आपने सॉफ्टवेयर को यही बता दिया कि इस कंपनी के लिए मटेरियल क्या है, सॉफ्टवेयर को मिल गया ना अपने लिए डेटा। अब आपने ये डेटा देने के बाद बटन प्रेस करना है कौन सा, ओके। आपने ट्रांजेक्शन दे दी, आपने ओके प्रेस किया, सेम सॉफ्टवेयर आपको क्या निकाल के दे देगा, आउटपुट, और आउटपुट में उसने निकाल के दे दिया लेट से 300 सैंपल्स। अगर सर मैं सब हाई कर देता तो कितने आ सकते थे, 1000 भी आ सकते थे। अब मैंने आपको यहाँ पे एक चीज, आपने ये मेरे साथ किया है, आपको लगता है मैंने जो आपको बताया इसमें एक काम और होना चाहिए था जो नहीं हुआ, क्या? हाँ जी, ये एक हो सकता है। इस बच्चे ने कहा सर हमारी पॉलिसी के हिसाब से हमें मिनिमम सैंपल कितने चेक करने हैं ये भी तो देख लो। भाई मान लो ऑडिटर कहता है ओके करके कितने सैंपल आ गए, लेकिन मेरा मन कह रहा है मैं 400 करूंगा, बट सॉफ्टवेयर ने कितने दिए? तो क्या मैं एक इंस्ट्रक्शन और डाल सकता था, मिनिमम सैंपल कितने, 400। तो अगर आप सॉफ्टवेयर 300 निकालता तो 300 निकालेगा, 400 निकालेगा, अब वो 100 और निकाल देगा कोई भी। लेकिन अगर सॉफ्टवेयर को 500 निकालने थे तो वो 500 सैंपल निकालेगा, 400 निकालेगा, 500। तो वो पहले वाले केस में 400 सैंपल देगा, दूसरे वाले में 500। तो एक मिनिमम सैंपल भी आप उस सॉफ्टवेयर में डाल सकते हो कि मिनिमम मैं इतना तो चेक करूंगा। एक और चीज जो आपने मिस कर दी, जो और होनी चाहिए, जो मैंने नहीं की, मैंने चार चीजें दी हैं सॉफ्टवेयर को, पांच बोल लो आप। Number one data, number two materiality, number three control risk, number four inherent risk, number five minimum sample. Button दबाया ओके, 300 सैंपल निकल कर आ गए। एक काम और करना चाहिए था हमें जो हमने नहीं किया, वो बताएगा कोई क्या हो सकता है? मैं बताता हूं आपको क्या करना चाहिए था। जब आपने सॉफ्टवेयर को ये 4 लाख ट्रांजैक्शन दी, आपको नहीं लगता जब आपने ये डेटा सॉफ्टवेयर को दिया, ये डेटा ही तो था बेस डेटा, तो ये जो बेस डेटा है इसकी सबसे पहले आपको क्या करनी चाहिए थी? चेकिंग करनी चाहिए थी। बेटा इशिका वो भी बहुत बाद में करवाऊंगा जो AUDIT ट्रेल फीचर की आप बात कर रहे हो। क्या करनी चाहिए थी? क्या चेकिंग करनी चाहिए थी? लव आर्या ने बिल्कुल सही लिखा है, डेटा की चेकिंग करनी थी। बताओ क्या चेकिंग करनी थी, क्या देखते आप इसमें? ना ये रिलेटेड पार्टी वगैरह तो बहुत है। यस, आपने बिल्कुल सही बोला कि सारी परचेज इसमें आ गई या नहीं आ गई। तो बेसिकली आपको देखना था कि डेटा आपका क्या है, कंप्लीट है जी, और साथ ही साथ एक्यूरेट भी है। क्योंकि अगर आपने डेटा दे दिया 4 लाख, समझना फील करना, आपने सैंपल निकाल लिए 300, चेकिंग भी कर दी, सब कुछ सही था, और आपने बोल दिया मेरा परचेज क्या हो गया, खत्म। भाई परचेज के 3 स्टेप थे, वॉक थ्रू, टीओसी, सैंपल निकाल के चेकिंग करना, मैंने कर दिया, तो इसका मतलब परचेज क्या हो गया, खत्म हो गया, मैं अगले एरिया पे जाऊंगा। लेकिन बीच में अकाउंटेंट आता है, अरे ऑडिटर साहब ये ना जरा 50,000 ट्रांजेक्शन रह गई थी उसमें, ये जरा वो डाल लेना उसमें। आप कहेगा ओ चूजे मैं चेकिंग खत्म कर चुका हूं, वो कहेगा, हमें नहीं पता ये 50,000 रह गई थी वो। तो ये आपको नहीं लगता कि वो 4 लाख सॉफ्टवेयर को देने से पहले you have to make sure कि डेटा एक्यूरेट है, कंप्लीट है, पता चले सारा काम खत्म कर दें फिर बाद में कुछ निकल के आ जाए। तो जब भी हम डेटा देते हैं ना सॉफ्टवेयर को, हम सबसे पहले एक चीज जरूर चेक कर लेते हैं, दैट इज बेस डेटा का कंप्लीटनेस एंड एक्यूरेसी। और इस चेकिंग को एक टेक्निकल नाम दिया गया है, वो टेक्निकल नाम को मैं बोलता हूं आईपीई टेस्टिंग। क्या बोलते हैं? इस आईपी की फुल फॉर्म होती है इंफॉर्मेशन produced by entity. कि जो भी इंफॉर्मेशन आप बताना, जो भी इंफॉर्मेशन किसने प्रोड्यूस की हो उसका आप सबसे पहले वेरीफाई कर लो यूज करने से पहले, क्या? कंप्लीटनेस एंड एक्यूरेसी। आप इंफॉर्मेशन यूज कर लोगे, वो इंफॉर्मेशन कंप्लीट थी नहीं, एक्यूरेट थी नहीं, रेलेवेंट थी नहीं, आपने काम कर दिया तो सारा काम सही हुआ गलत हुआ? तो आप मेन काम करने से पहले हमेशा एक काम करते हुए चलो, वो कौन सा? आईपीई टेस्टिंग। डेटा आपको कंपनी ने दिया है, उसका कंप्लीटनेस एक्यूरेसी देख लो भैया, क्या रेलेवेंट डेटा है भी या नहीं, उसके बाद आगे बढ़ो। तो हमने सैंपल में डेटा लिया, डेटा की हमने आईपी टेस्टिंग की, सॉफ्टवेयर को दिया, मटेरियलिटी दी, कंट्रोल रिस्क दिया, इनहेरेंट रिस्क दिया, मिनिमम सैंपल निकाल दिए, सैंपल निकल कर आ गए 300। लो जी, अब आउटपुट में क्या है? 300 सैंपल्स। बेटा खत्म होने वाली है बस क्लास। कितने सैंपल आ गए? अब क्या करें? 300 सैंपल निकाल के एक एक्सेल शीट में, एक्सेल शीट समझते हो? 300 जितने भी मेरे स्टूडेंट है, गुड न्यूज, आप लोगों को शायद नहीं पता हो तो मैं बता रहा हूं, जस्ट कुछ बच्चों को पता होगा, आप सबके लिए एक एक्सेल कोर्स फ्री है by the big four senior manager, ठीक है। बिग फोर में जितना भी एक्सेल यूज होता है या जो हमने हमारी 10-12 साल की लाइफ में यूज किया है, उतना आपको सिखाया जाएगा विद असाइनमेंट। और जो ये है, जो फेस टू फेस के स्टूडेंट हैं उनको जो गूगल ड्राइव का बैकअप मिलेगा उसके साथ मिलेगा, जो बच्चे लाइव देख रहे हैं उनको भी उसी के साथ मिलेगा, और जो बच्चे रिकॉर्डेड देख रहे हैं उनको भी मिलेगा, एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। 1000 का कोर्स है वेबसाइट पे, कुछ भी पे नहीं करना। इस बार टेस्ट सीरीज भी सबके लिए फ्री है विद चेकिंग, वो भी हम लेकर आ रहे हैं, ठीक है। <clears throat> नहीं, आपकी तो क्लास में ही थी, बाकी स्टूडेंट के लिए आप लोग ही तो ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं ना मैं टेस्ट सीरीज वाली बात, तो आपका तो क्लास में ही फ्री है। अच्छा एक्सेल के लिए बस ज्यादा लिया, चलो नहीं बता, एक्सेल आपके लिए पूरा फ्री है। नहीं नहीं, पूरा कोर्स बना रखा है हमने, ठीक है। आप जब आपका दिल करे, हमने कोर्स दे दिया, पेपर के बाद सीख लेना आराम से। लो जी, एग्जाम के बाद देखना उसे, ठीक है। 300 सैंपल्स निकल कर आ गए। सैंपल्स क्या होता है कि एक्सेल शीट में एक शीट बन के आ जाती है। सर हम उसमें चेंज कर देंगे, चेंज कर ही नहीं सकते आप, उसकी एक अलग से लॉग फाइल बनती है, तो आप सैंपल चेक चेंज नहीं सर हम दोबारा निकाल लेंगे, सेम इंफॉर्मेशन दोबारा डाल के निकालो, दोबारा सेम सैंपल निकाल के देगा, क्योंकि सॉफ्टवेयर ने क्या किया है, कुछ रूल्स अप्लाई किए हैं। सॉफ्टवेयर कैसे काम करता है वो भी हम डिस्कस करेंगे आने वाली क्लासेस में। तो अब अब क्या करें, अब तो सैंपल आ गए, अब क्या करें, भंगड़ा करें, क्या करें अब? 300 सैंपल एक्सेल शीट में है, what you will do now? क्या चेकिंग? सैंपल ऊपर नीचे करके देखो, उसमें तो बस ट्रांजैक्शन आ रही है, परचेज 5 लाख रुपए की, डेट आ गई, करें क्या? एक सेकंड हैंड रेस करके बताना भैया, लाइव वाले आप भी बताना। हाँ जी बताओ।
तो कैसे देखोगे कंट्रोल? उसके लिए हमें मैनेजमेंट से डॉक्यूमेंट्स तो लेने पड़ेंगे ना। तो स्टेप बाय स्टेप चलो, पहले सबसे पहले स्टेप पे क्या करेंगे, वो एक्सेल शीट हम ईमेल कर देंगे परचेज डिपार्टमेंट के हेड को, ठीक है ना, कि भैया ये 300 सैंपल है जिसको हम चेक करना चाहते हैं। अब ये 312 महीने से अलग अलग डेट से हैं, अब आप इनको आराम से 2-3 दिन ले लो। सर इतना टाइम लगेगा? भाई मान लो सिस्टम में कोई कहीं पे है, कोई कहीं पे है, उन सबको अलग करेंगे, फिर सबकी एक फाइल बना के देंगे हमको सॉफ्ट में, फिर हमारे पास मेल का टाइम लगेगा नहीं लगेगा उनको, तो will give a proper time to them कि 300 सैंपल है भाई साहब हमारे, ये आप आराम से टेक योर टाइम एंड हमें ईमेल कर दो आप। कुछ कंपनी सॉफ्टवेयर नहीं मेंटेन करती तो वो क्या करेगी, आपने देखा होगा सीए की कभी फोटोज देखी होगी आपने कभी Social Media पे, एक बड़ी सी टेबल है, एक बच्चा बैठा हुआ है चूजा, और उसके सामने बहुत बड़ी बड़ी फाइलें लगी हुई हैं। वो फाइलों में स्टिकी नोट लगा देता है कि भाई सबसे पहले तो अप्रैल की चेक कर लियो, उसमें हमने स्टिकी नोट लगा दी जो तेरे 3 सैंपल हैं तो सीधा वो वाला सैंपल चेक कर सकता है। तो it depends, it can be in manual mode और it can be in soft copy. आज के जमाने में ऑब्वियसली क्या मिलेगा आपको, अगर आप अच्छी फर्म में हैं तो सॉफ्ट कॉपी मिलेगी। आपके पास मैनेजमेंट 300 सैंपल को मेल कर देगा, मेल कर देगा या हार्ड डिस्क में दे देगा, सर ये 300 सैंपल आपने मांगे थे, लो जी कर लो जो करना है। अब क्या करें, अब सुनो क्या करें। एक बच्चे ने बिल्कुल सही जवाब दिया है कि सर अब परचेज के 300 सैंपल हैं, एक सैंपल मैं उठाऊंगा, एक सैंपल मैं उठाऊंगा और मैं ये देखूंगा कि क्या इस परचेज को प्रॉपरली ऑथोराइज किया गया, क्या इस परचेज के प्रॉपरली इनवॉइसेस हैं, क्या इस परचेज को प्रॉपरली सामान आ चुका है। सर यही काम हमने कंट्रोल टेस्टिंग में किया था। कंट्रोल में मैंने साइन पे फोकस किया था, यहां मैं नंबर्स, टैक्सेशन, जीएसटी का कैलकुलेशन सही है, डिडक्शन सही हुआ है, थॉट प्रोसेस चेंज हो गया, डॉक्यूमेंट सेम है। हो सकता है इन्हीं में से ही कोई एक सैंपल मैंने उठाया था किस चीज के लिए, कंट्रोल के लिए, लेकिन वहां मेरा फोकस नंबर पे, वहां फोकस था कि साइन है या नहीं है। वहां मैं नहीं देख रहा था जीएसटी ठीक है नहीं है, एंट्री ठीक है नहीं है, बुकिंग सही हुई है या नहीं हुई है ना, वहां मैं क्या देख रहा था, कंट्रोल। लेकिन अब सेम डॉक्यूमेंट मेरे पास आ गए, मैं क्या देख रहा हूं, नंबर्स। बात समझ आई? मैं उन 300 सैंपल को चेक करूंगा, चेक करके अगर मैं बोलता हूं सही है तो इसका मतलब परचेज डिपार्टमेंट क्या हो गया मेरा, खत्म। लेकिन अभी और थोड़ा सा टेक्निकल करते हैं। फाइनेंशियल किसने बनाए? मैनेजमेंट ने। इसका मतलब मैनेजमेंट ये बोल रही है ना सब सही है, सब कंप्लीट है, सब एक्यूरेट है, सब रिलायबल है, है ना। तो जब हम इस 300 सैंपल में चेकिंग करते हैं तो आप कुछ चेक कर दोगे, आप कुछ चेक कर दोगे, फिक्स होना चाहिए ना कि एटलीस्ट मिनिमम ये 10 चीजें तो करनी है आपको चेक। तो जो चीजें हम चेक करते हैं उनको बोलते हैं सीवोप। क्या बोलते हैं? सीवोप, C E A V O P। ये कोई मैंने आपको निमोनिक बना के नहीं दिया है, these are the real life words which we use in our firm. ये कोई निमोनिक नहीं है कि रटने के लिए मैंने बना दिया ना, ये बिग फोर में यूज होता है। क्या बोलते हैं? सीवोप। सी का मतलब है यहां पे कंप्लीटनेस, कि आपने जब भी आप किसी एरिया की चेकिंग करें आपको सबसे पहले क्या चेक करना है, या एक एरिया आपको चेक करना है क्या, कंप्लीटनेस, कि वो कंप्लीट है या मानते हो चेक करना पड़ेगा परचेज कंप्लीट है। दूसरा एग्जिस्टेंस। एग्जिस्टेंस का मतलब क्या होता है? I exist in this classroom, yes और no? How you can say yes? Because you can see me, right? अगर मैं छुप जाऊं, क्या एग्जिस्टेंस दिख रहा है? कैसे दिख रहा है? अरे छोड़ो, पीछे वालों एग्जिस्टेंस पे कंफर्ट मिल रहा है? नहीं मिल रहा। क्यों? क्योंकि नहीं दिख रहा। समझ आ रही है बात? तो आपको यह भी देखना पड़ेगा कि कंपनी ने जो सामान खरीदे हैं या कंपनी का कोई डेटर है वो एक्चुअल में क्या करता हो, पता चले उन्होंने सेल कर दिया, सेल टू श्री रामचंद्र भगवान पांच हजार करोड़, सेल में भी आ गया, डेटर में भी आ गया, पैसा नहीं आ रहा, आएगा जी हमारे भगवान रामचंद्र जी पे करेंगे। आपने कहा ठीक है बात करवाओ, उसने कहा ध्यान लगाओ बात हो जाएगी। तो आप उस फाइनेंशियल को साइन करोगे क्योंकि उसमें वो डेटर एग्जिस्ट ही, तो कैसी बातें कर रहे हो, भगवान एग्जिस्ट करता है। तो आपने कहा मेरे को वेरीफाई करवाओ, वेरीफाई कर पा रहे हो? तो हमें एग्जिस्टेंस भी वेरीफाई करना होता है। अगर आपने बोला मशीनरी है तो दिखाओ कहाँ है। उसके बाद एक्यूरेसी, बड़ा सिंपल सी बात है, प्लस माइनस वगैरह सब क्या होना चाहिए। वैल्यूएशन, वी फोर, कि भैया आपने अपनी बुक्स में पीपीएनई कितने की आएगी उसके लिए एएस नंबर टेन फॉलो करके ही आपको वैल्यू करना है। इंटेंजिबल एसेट्स का वैल्यूएशन जिस तरीके से होना चाहिए, तो मैं ये पूरा वैल्यूएशन भी चेक करूंगा, हाँ या ना। देन ओ, ओ के साथ आप एक वर्ड और लगाइएगा, that is right, right and obligation, कि जितना भी सामान आप अपनी बैलेंस शीट में दिखा रहे हो उस पर आपका क्या है, राइट, और जितनी भी लायबिलिटीज आ रही है वो सब आपकी क्या है। मान लो मैं CA KAPIL GOYAL, हम दो भाई हैं, उसकी भी अपनी फैक्ट्री है, मेरी भी अपनी फैक्ट्री है। मेरे को अपने बैलेंस शीट के ना फाइनेंशियल इन्फ्लेट करने हैं लोन लेने के लिए। मैं अपने भाई को बोलता हूँ भाई एक काम कर, तो अपने अगले महीने की दस गाड़ी का माल ना मेरे फैक्ट्री में उतरवा दे, माल तेरा ही रहेगा, सिर्फ रखवा कहां ले, मेरी फैक्ट्री में रखवा ले। उसने कहा ठीक है मुझे कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा है मेरा स्पेस बचेगा। मेरी फैक्ट्री में आके दस ट्रक का माल उतरवा देता है। ऑडिटर आता है, कहता है माल दिखाओ, मैंने कहा देख ले सारा माल देख ले, एग्जिस्टेंस है।
क्या बुक्स में आएगा? क्यों? क्योंकि राइट आपका नहीं है, क्योंकि राइट आपका, मेरे पास एग्जिस्टेंस तो है बट राइट नहीं है, फायदा क्या? तो आपका राइट भी होना चाहिए आपके एसेट पे, ये नहीं सिर्फ एग्जिस्टेंस है, राइट है तो एग्जिस्टेंस भी होना चाहिए। बात समझ आई? And P is for presentation. क्या फाइनेंशियल को उस तरीके से ही बनाओगे जो आपका रेलेवेंट स्टैंडर्ड बोलता है। आपके केस में फाइनेंशियल के हिसाब से बनते हैं, लेट्स से शेड्यूल थ्री के हिसाब से। अगर मैं यूएस में बना रहा हूं तो यूएस के गैप के हिसाब से। तो इसका मतलब जो मैं आपको AUDIT पढ़ा रहा हूं वो इंडिया के हिसाब से पढ़ा रहा हूं या वर्ल्ड वाइड के हिसाब से पढ़ा रहा हूं, ये और बता दो। गलत। मैं आपको जो ऑडिटिंग पढ़ा रहा हूं this is for world wide. आप इन चालीस पचास क्लासों के बाद सीपीए का पेपर भी दे सकते हैं, एसीसीए का भी दे सकते हैं, इंडियन सीए का भी दे सकते हैं, पाकिस्तान सीए का भी दे सकते हैं। पाकिस्तान सीए के कम से कम चार सौ स्टूडेंट मेरे से क्लासेस लेते हैं हर साल। वहां भी सीए बेटा, जैसे Indian Institute of Chartered Accountant है, ऐसे Pakistan Institute of Chartered Accountant भी है। वहां पे भी एक सब्जेक्ट है कौन सा? AUDIT. तो बहुत सारे बच्चे मेरे को मेल करते रहते हैं। क्या कह रहे हो बेटा? आप कभी अपने देश से बाहर निकलोगे ना, वहां के देश से पैसा नहीं है, वहां पे बच्चे तो हैं। आप कभी दुबई जाओगे, कभी यूएस जाओगे, कभी यूके जाओगे, मैं बता देता हूं आपको, आपके साथ में एक और बंदा उसी कंपनी का वही काम कर रहा होगा जो कर रहा होगा, आप उससे पूछना वो कहां से है, वो आपको पाकिस्तान का चार्टर्ड अकाउंटेंट मिलेगा। तो जैसे इंडियन सीएस बाहर जाके काम करते हैं, ऐसे ही जो पाकिस्तान के चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं वो भी अपनी देश से बाहर जाके बहुत सारे काम करते हैं, जिनके साथ हम लोग ही काम कर रहे होते हैं, ठीक है। तो वो लोग भी सेम सब्जेक्ट पढ़ते हैं, सेम स्टैंडर्ड है, सेम सब्जेक्ट है, सब कुछ सेम है, कंट्री अलग है, ठीक है। कंट्री वो हमारे से कभी कॉम्पीट कर ही नहीं पाएगी। आजाद हुए उनको हालांकि ज्यादा साल नहीं हुए, लेकिन वो पीछे हमसे दस हजार साल हैं, तो वो कभी ऊपर नहीं बढ़ पाएंगे क्योंकि उनका पैसा नहीं है, वो दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट है। और अभी चलो अपन उस चीज में ज्यादा नहीं जाएंगे, उन्होंने तो बहुत बहुत कांड किए अभी रिसेंटली बहुत बड़े कि वो कभी लाइफ में सर्वाइव नहीं कर पाएंगे उस चीज में, उनकी गवर्नमेंट बेसिकली सही नहीं है। <clears throat> तो आपने एज एन ऑडिटर क्या चेक करना है? सीवोप। क्या चेक करना है? सीवोप चेक करना है। जब आप ये बोल देंगे कि मैंने इस सीवोप की हर एक चीज को चेक कर लिया है, तब आप ये बोल देना कि आपका काम क्या हो गया है, क्या हो गया है, परचेज खत्म हो गया है, अब आप अगले एरिया पे चले जाओ। सर ये सीवोप ही क्यों बोलते हैं, इनको कोई शॉर्टकट में कोई नाम दे दें? बिल्कुल देना पड़ेगा। इनको टेक्निकल भाषा में बोलते हैं अजर्शंस। अब आपको लग रहा है कि कुछ नए नए वर्ड आ रहे हैं आपके पास जिनको आप नहीं यूज करते हो अपनी रियल लाइफ में, इनको क्या बोलते हैं? Assertions. Sir why we call them assertions? मतलब अब मैं टेक्निकली बोलूं तो once we will check all the assertions we can say our account is complete. Now why we call them assertions? Basic financials किसने बनाए?
कंट्रोल किसने बनाए? फाइनेंशियल कंप्लीट है, कौन एश्योर करेगा? फाइनेंशियल के अंदर सारी चीजें जो आ रही हैं वो एग्जिस्ट करती है, कौन चेक करेगा? अरे मैनेजमेंट करेगी ना, मैनेज ऑडिटर तो बाद में आएगा, पहले रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? सब कुछ एक्यूरेट है मैनेजमेंट, सारी वैल्यूएशन ठीक है, जो इसमें आ रहा है उस पर हमारा राइट है, जो लाइबिलिटी है उस पर हमारा ऑब्लिगेशन है, कौन इंश्योर करेगा? सब कुछ as per relevant financial reporting framework. एक वर्ड आता है financial reporting framework, F R F. ये बेसिकली इसलिए यूज किया जाता है कि अब जहां के भी फाइनेंशियल बना रहे हो वहां के हिसाब से जो भी रेलेवेंट फ्रेमवर्क है, either it can be schedule three और it can be banking regulation, आप उसके हिसाब से बनाओ। तो मैं यहाँ स्केड्यूल थ्री लिख दूंगा तो गलत हो जाएगा ना। रेगुलेशन बन रहे हैं आपके बैंकिंग में, अब बैंकिंग का AUDIT करने गए, आप कहोगे यार कपिल सर ने स्केड्यूल थ्री बोला था, तो फाइनेंशियल बना किसके हिसाब से? तो कहेगा भाग यहाँ से, हमारे लिए रेलेवेंट फ्रेमवर्क ही अलग है। तो हम क्या बोलते हैं, आपके फाइनेंशियल्स बने हैं एज पर रेलेवेंट, ये सब कौन इंश्योर करेगा? Who is responsible? At the end वो साइन कर रहे हैं तो वो बेसिकली अश्योरिटी दे रहे हैं ना कि सब कुछ जो आप बोल रहे हो वो हमने ऐसा किया है। तो बेसिकली वो असर्ट कर रहे हैं, वो अपने साइन कर रहे हैं, वो हमें असर्ट कर रहे हैं कि एवरीथिंग इज फाइन। हम क्या कर रहे हैं, मैनेजमेंट की जो रिप्रेजेंटेशन है, मैनेजमेंट ने रिप्रेजेंट किया ना अपने साइन करके, उस रिप्रेजेंटेशन को क्या कर रहे हैं, वेरीफाई कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं बेटा? तो जो मैनेजमेंट ने असर्ट किया है अपने यूजर्स को, अपने स्टेक होल्डर को, हम उन असर्शन को क्या कर रहे हैं, वेरीफाई कर रहे हैं। इसीलिए इनको क्या बोलते हैं, assertions. These are representation by management, these are representation by, और हमें यही वेरीफाई करना है। Once we test them we can say our purchase is done. ठीक है, अब एक छोटी सी आपकी टेस्ट योर अंडरस्टैंडिंग मैं आपके सामने रख रहा हूं, जस्ट सोच कर जवाब दीजिएगा। ठीक है, कितने सैंपल निकाले थे? तीन सौ। यहीं पे ही कंटिन्यू कर लेते हैं, चलो। और ये असर्शंस पे आपके पेपर में छह से आठ नंबर का काम आता है, पता है आपको? पूरा AUDIT ही यही है, पूरा AUDIT यही है जो आपके सामने छह वर्ड दिख रहे हैं अभी, पूरा AUDIT ही यही है। आपने ये छह चीजें चेक कर ली, आगे बढ़ो। इनको चेक करने के लिए हमें पीछे वाले सारे काम करने पड़ते हैं। कौन कौन से? Walk through, TOC, materiality, business risk, सब इसी के सैंपल निकालने के लिए तो किए, हाँ या ना? अब आप सोचकर बताइए, आपने तीन सौ सैंपल निकाल लिए, इनकी आपने चेकिंग कर ली, क्या परचेस का कंप्लीटनेस पे कंफर्ट मिलेगा चेकिंग के बाद? यस सर, क्योंकि जो सैंपल हमने निकाले हैं, टेंथ में आपने एक चीज पढ़ी होगी कि जब भी आप सैंपलिंग करते हो तो जो डेटा होता है या जो भी सैंपल होता है that should be representative to the whole population. सुना है? तभी तो वो सही सैंपल होगा, अदरवाइज वो सैंपल ही। तो सर हाँ, मैं ये मान लेता हूं कि अगर 300 सैंपल कंप्लीट है तो बाकी सारी ट्रांजेक्शन क्या होगी, सही होगी, तो यस। लेकिन एक चीज आप चेक नहीं कर पाओगे बेटा, अभी नहीं, अभी एग्जिस्टेंस में मैं आया नहीं हूं, अभी कंप्लीटनेस पे ही हूं। मैनेजमेंट ने आपको बोला ये डेटा ले लो, ये कंप्लीट है, मैनेजमेंट के फाइनेंशियल से भी ये मैच हो रहा है, तो इसका मतलब कंप्लीट है। एक चीज यहाँ पे मिसिंग है, ऐसा हो सकता है कि कुछ ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड होनी चाहिए थी जो हुई नहीं हो, तो ना ही तो वो डेटा में आ रही होगी, ना ही फाइनेंशियल में आ रही होगी, मानते हो बेटा? तो इसका मतलब कंप्लीटनेस तो इंश्योर नहीं हुआ, जो है वो कंप्लीट है ये पता चल रहा है, कुछ होना चाहिए था या हो सकता है कुछ नहीं होना, ऐसा भी तो हो सकता है। कंपनी ने 4 लाख दिया, नहीं सर 350 होना, 50 तो आनी ही नहीं थी, जबरदस्ती डाल रखी। तो कंप्लीट के अलावा अनरिकॉर्डेड, मैं एक वर्ड यूज कर रहा हूं, क्या कुछ हो सकता है अनरिकॉर्डेड ट्रांजेक्शन हो, हो सकता है कुछ रिकॉर्डेड हो दैट शुड बी अनरिकॉर्डेड। तो इसके लिए तो टीओडी से नहीं पता चलेगा, तो इसके लिए क्या करें? फॉर दिस, आपने सैंपल से तो नहीं पता चलेगा, for this we have to apply some other procedure. बोलो मेरे साथ, we have to apply some other procedure. तो आपने सैंपल चेकिंग की, आया ना, उससे आपको कंफर्ट तो मिला, लेकिन किस पे मिला? जो है अनरिकॉर्डेड पे नहीं मिलेगा, उसके लिए we will apply other audit procedure. Yes और नो? ये अदर AUDIT प्रोसीजर क्या है, ये हम आने वाली क्लासेस में डिस्कस करेंगे। आगे चलें, ब्रेक दे रहा हूं, 2 मिनट में दे रहा हूं। उसके बाद आता है एग्जिस्टेंस। एग्जिस्टेंस पता चलेगा 300 कागज को देखकर, चाहे सॉफ्ट में या हार्ड में। बताओ एग्जिस्टेंस पता चलेगा? यस सर वाले हैंड रेस करो सभी बच्चे। अच्छा नो सर वाले हैंड रेस करो। ये 400 में से 30 बच्चे उठा रहे हैं, बाकी का क्या किया जाए? यस सर, एग्जिस्टेंस वेरीफाई हो जाएगा, एग्जिस्टेंस वेरीफाई हो जाएगा। नीचे और नो वाले, नो वाले कौन है बेटा? आप किसके साथ हो? होगा नहीं होगा? दिमाग लगा के आपने सोचना है। अभी ब्लैंक बैठोगे तो सही नहीं है। आपको मैं बोल रहा हूं 300 सैंपल चेक कर रहे हैं, एग्जिस्टेंस वेरीफाई होगा। अरे मैंने तुम्हें एग्जांपल भी दिया, क्या कपिल गोयल दिख रहा है?
नहीं दिख रहा है। आपके पास वाउचर आ गया कि भैया मशीन खरीदी है, कंपनी के नाम पे बिल है, मतलब कंपनी की है, मानते हो? मतलब राइट तो वेरीफाई, एग्जिस्टेंस वेरीफाई हुआ, उसके लिए तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मशीन को जाकर सैंपल कागज को देखकर, तो अपने को एग्जिस्टेंस पे कागज देखकर, डॉक्यूमेंट देखकर कंफर्ट नहीं मिला। इसका मतलब इसके लिए अपने को एक नया AUDIT प्रोसीजर लगाना पड़ेगा, कागज से नहीं होगा, क्या फिजिकल करना पड़ेगा जी, फिजिकल वेरिफिकेशन। क्या करना पड़ेगा? वेरिफिकेशन। अलग अलग AUDIT प्रोसीजर है, अभी एग्जांपल के लिए एक लिख रहा हूं, फिजिकल वेरिफिकेशन। एक्यूरेसी पता चल जाएगी, प्लस माइनस टैक्स कैलकुलेशन, हाँ जी, जनरल एंट्री वगैरह। वैल्यूएशन, वैल्यूएशन, वैल्यूएशन बताओ, 300 सैंपल 300 ट्रांजैक्शन आपने देख ली, वैल्यूएशन पे कंफर्ट मिलेगा? यस और नो, दोनों आंसर है इसके, सुनिएगा कैसे, दोनों आंसर सही है। सर ट्रांजैक्शन का वैल्यू सही है, इस पे कंफर्ट मिल रहा है, मतलब जो भी ट्रांजैक्शन रिकॉर्डेड है सब पे कंफर्ट है। Valuation at the year end of inventory, उस पे कंफर्ट नहीं है। क्यों? क्योंकि ईयर एंड की इन्वेंट्री का वैल्यूएशन अलग तरीके से किया जाता है, खरीदने की वैल्यू अलग हो सकती है, साल के 31 मार्च को वैल्यू क्या रहेगी उसकी वैल्यूएशन अलग होती है। तो जो ट्रांजैक्शन के हिसाब से बात करूं अगर मैं, क्या ट्रांजैक्शन सही वैल्यू पे रिकॉर्ड हुई, वो तो इनवॉइस वैल्यू पे होगी, तो वो 300 से ट्रांजैक्शन लेवल पे बात करूं तो तो वेरीफाई हो गया। बैलेंस स्टॉक ईयर एंड पे जो बचा, क्या उसको इनवॉइस टोटल करके रिकॉर्ड कर दूं क्या? आपका AS2 ये बोलता है? नहीं, आपका AS2 क्या बोलता है? मार्केट वैल्यू और कॉस्ट और एनआरवी विच एवर इज, तो मतलब यहां पे कुछ अलग रूल है ना, इसका मतलब अपने को वैल्यूएशन अलग से चेक करनी, तो अपने को ईयर एंड के लिए we have to apply other audit procedure. मतलब सर आप इनडायरेक्टली तो ये बोल रहे हो 300 सैंपल चेक करने से काम खत्म नहीं होता, समझ आ रहा है ना? राइट एंड ऑब्लिगेशन पता चल जाएगा 300 सैंपल से कि हाँ भाई वो मेरा है, बिल्कुल। प्रेजेंटेशन पता चल जाएगा कि फाइनेंशियल में सही से प्रेजेंट हुई है चीजें, कैसे 300 सैंपल से कैसे पता चलेगा? उसके लिए तो आपको फाइनेंशियल्स देखने पड़ेंगे ना, स्केड्यूल्स देखने पड़ेंगे, नोट्स टू अकाउंट्स देखना पड़ेगा, तो डॉक्यूमेंट देख के पता चलेगा। उसके लिए हमें क्या देखने पड़ेंगे? फाइनेंशियल। तो अदर AUDIT प्रोसीजर।
वैल्यूएशन रिपीट करूं बेटा, कहां पे हो? सुनो, <clears throat> मैं पानी की बोतल बनाता हूं, एक्चुअल में भी बनाता हूं, मैं पानी की बोतल बनाता हूं, ठीक है। ये पानी की बोतल मैं खरीद रहा हूं, सॉरी अपना परचेज का एग्जांपल चल रहा है। मैंने आज एक पानी की बोतल खरीदी, ये सौ रुपए की बोतल है। आप इसकी बुक्स में अकाउंटिंग एंट्री क्या करोगे? Purchase account debit to bank, कितने से? तो क्या वैल्यू सौ रुपए वेरीफाई कर सकता हूं बिल से? कंफर्ट मिल गया। साल के आखिरी में मेरे पास हजार बोतल रखी हुई है स्टॉक में, क्या सौ इंटू हजार करके रिकॉर्ड कर दूं? आपसे पूछ रहा हूं मैं, जिसने क्वेरी पूछी थी। भाई मैंने सौ रुपए की एक खरीदी थी, मेरी बुक्स में दस हजार बोतल रखी हैं, तो क्या हंड्रेड इंटू टेन थाउजेंड करके मैं बुक्स में इसकी वैल्यू रिकॉर्ड कर दूं? ईयर एंड इन्वेंट्री की वैल्यूएशन करते हो ना भाई, परचेज अलग चीज है, वैल्यूएशन अलग चीज है, ईयर एंड पे रिकॉर्ड कर दूं? नहीं, आपको वैल्यूएशन के रूल्स, तो ट्रांजैक्शन तो वेरीफाई हो गई, ईयर एंड का स्टॉक वेरीफाई, उसके लिए हमें ए एस टू को फॉलो करते हुए इन्वेंट्री का वैल्यूएशन करना पड़ेगा। ये आगे चैप्टर्स आएंगे, समझ आया? तो इसके लिए क्या हो गया, अदर AUDIT प्रोसीजर। प्रेजेंटेशन के लिए फाइनेंशियल देखेंगे, अदर AUDIT प्रोसीजर। तो कंक्लूजन क्या निकल रहा है सर? परचेज को खत्म करने के लिए आपको एक तो करनी पड़ेगी सैंपल की चेकिंग, और इस परचेज को पूरा खत्म करने के लिए कुछ अजर्शंस चेक करनी पड़ेगी, और उन अजर्शंस को क्या बोलते हैं? सीवॉप। इन अजर्शंस को चेक करने के लिए आपको नंबर वन करना पड़ेगा सैंपल चेकिंग, और number two other audit procedure. इन दोनों की हेल्प से आप क्या चेक करोगे? अजर्शंस। सैंपल चेकिंग को टेक्निकल भाषा में एक नाम दे दें, इसको बोलते हैं टेस्ट ऑफ डिटेल, टीओडी। कि भैया अब हम क्या करेंगे डिटेल में चेकिंग। ऊपर हमने कंट्रोल चेकिंग की थी टीओसी, अभी हम नंबर की डिटेल में चेकिंग करेंगे सैंपल को यूज करते हुए, उसे क्या बोलते हैं? TOD, test of detail. Other audit procedure के अंदर अलग अलग प्रोसीजर आ सकते हैं, फिजिकल वेरिफिकेशन, इंक्वायरी करना, किसी भी चीज को देखना। इन दोनों को मिला के भी एक टेक्निकल नाम दे दें भाई। सीवॉप को चेक करने के लिए आपको कुछ प्रोसीजर लगाने पड़ेंगे, that procedure can be sample checking और अदर। इन दोनों को भी कंबाइन करके एक नाम दिया गया है और उसे बोलते हैं सब्सटेंटिव AUDIT प्रोसीजर। क्या बोलते हैं? सब्सटेंटिव, ये आपके लिए नया वर्ड है, सब्सटेंटिव AUDIT प्रोसीजर। सब्सटेंटिव, सभी बच्चे मेरे साथ बोलेंगे, क्या बोलते हैं? सब्सटेंटिव AUDIT प्रोसीजर, जिसमें दो तरीके के प्रोसीजर आ गए, number one test of detail, number two other audit procedure. यहां पे जब आप सब्सटेंटिव AUDIT प्रोसीजर लगाकर सभी अजर्शन पे कंफर्ट ले लेते हो तो आपका क्या हो जाएगा? परचेज का एरिया। क्या सिर्फ टीओडी कर कर, सिर्फ सैंपल की चेकिंग कर कर मैं परचेज खत्म कर सकता हूं? आपने दोनों प्रोसीजर लगाने हैं, परचेज खत्म करना है, फिर आपका एरिया क्या हो जाएगा? खत्म। तो ये हो गया हमारा किसी एक एरिया को खत्म करने के सारे स्टेप्स। अब एक बार आपने कंक्लूड करना है, फिर हम आज की क्लास का ब्रेक ले लेते हैं, खत्म कर लेते हैं, जैसे भी आप बोलो खत्म कर देंगे। स्टेप वन क्या होता है बताओ? स्टेप वन, अब अब समझ लो कंक्लूड कर रहा हूं। स्टेप वन हो गया वॉक थ्रू। क्या क्या था इसके अंदर? Process understand, risk understand, control की अंडरस्टैंडिंग। क्या कोई डिसीजन मेकिंग हुई थी? कोई डिसीजन मेकिंग हुई है किस चीज पे? Design of control. अगर आपको डिजाइन ऑफ कंट्रोल एडिक्वेट लग रहा है तो फिर हम क्या करेंगे, इसकी चेकिंग करेंगे। That will be our step number two. उस स्टेप नंबर टू का नाम क्या था? Test of control. Test of control में आपने सैंपल सेलेक्ट किए, सैंपल की चेकिंग कर ली। अल्टीमेट डिसीजन मेकिंग क्या होती है? यहां पे भी एक डिसीजन मेकिंग होती है। क्या जी, क्या निकालते हो, कौन सा रिस्क निकालते हो? Control risk. That will be either low, medium और high. Step number three, control risk भी निकल गया जी। अब क्या करें? अब भैया आपको नंबर चेकिंग करनी है, तो आपको क्या निकालने पड़ेंगे? सैंपल्स। बट सैंपल हम आज के दिन मैनुअली नहीं निकालते, तो will use a software that is called by IDEA. IDEA के अंदर आप इनपुट दोगे तो वो इनपुट में क्या क्या जाएगा बताओ। नंबर वन सर डेटा, ठीक है। नंबर टू मटीरियलिटी, कहां से निकालोगे, कौन सा एसए है? SA number 320। Number three control risk, number four inherent risk, number five minimum sample, ठीक है। सर जब भी आप डेटा दोगे ना, देने से पहले, डेटा अपलोड करने से पहले चेक कर लेना आईपीई टेस्टिंग। इसके अंदर क्या चेक करते हो सर? डेटा कंप्लीट है, एक्यूरेट है, रिलायबल है, रेलेवेंट है, ठीक है। परचेज में ये नहीं सेल्स का डेटा डाल दिया, रेलेवेंट है। सर डेटा निकल गया, आइडिया में आपने सारा डेटा दे दिया, आइडिया आपको क्या देगा निकाल कर? सैंपल्स। इन सैंपल्स में क्या चेक करोगे? अजर्शंस। क्या चेक करोगे? अजर्शंस को क्या बोलते हैं? सीवोप। क्या बात है, ठीक है। सीवोप कैसे चेक करोगे सर? सीवोप चेक करेंगे एक AUDIT प्रोसीजर लगाकर, जिसको बोलते हैं सब्सटैंटिव AUDIT प्रोसीजर्स।
इसके अंदर दो प्रोसीजर आ जाते हैं, number of TOD, number two other audit procedures. Once these are done our purchase is done. इसका एक फोटो या फटाफट से ये ले लो। Now you have a break for 10 minutes. यार छुट्टी करके क्या करोगे? देखो मेरा काम खत्म हो गया। अच्छा एक बात बताओ, मैंने ये चाहिए आपको गंदा गंदा सब कुछ? रुक, कल वाला, अरे एक, एक चीज देखो पहले, कल वाले की जरूरत खत्म हो जाएगी। ये देखो पहले फ्लो ऑफ AUDIT बना रखा है, फिर आप डिसाइड कर लेना आपको ये चाहिए नहीं चाहिए। भैया फ्लो ऑफ AUDIT समझ लो, हमने जो डिस्कस किया है इसको मैंने अपना एक नाम दिया है फ्लो। ये पूरा फ्लो मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया। हमें एक चाहिए होती है सैंपल निकालने के लिए क्या, मटीरियलिटी, जहां पे कौन से स्टैंडर्ड में निकालेंगे 320। उसके अलावा एक कौन सा रिस्क होता है आपका, इनहेरेंट रिस्क, बिजनेस को देखते हैं, मैनेजमेंट को देखते हैं। फिर एक दूसरा रिस्क कौन सा होता है, कंट्रोल रिस्क के लिए हम दो स्टेप लगाते हैं। नंबर वन वॉक थ्रू, जिसके अंदर प्रोसेस रिस्क और कंट्रोल को देखते हैं। दूसरा फिर फाइनली कंट्रोल टेस्टिंग करते हैं। वॉक थ्रू हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, कंट्रोल टेस्टिंग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें मैंने कहा था 25 सैंपल सेलेक्ट कर लेना, रेलेवेंट कंट्रोल को चेक करना, देखना कंट्रोल इंप्लीमेंटेशन है, इफेक्टिव, एफिशिएंट और कंटिन्यू है। फाइनल डिसीजन देखना कि आपका कंट्रोल लो है, मीडियम है या फिर हाई है। उसके बाद हम आ गए कहां पर, नंबर टेस्टिंग पे, यस और नो। तो सबसे पहला स्टेप वन क्या होता है, आप क्लाइंट से लो क्या स्केड्यूल। यहाँ पे स्केड्यूल का मतलब लेजर, डेटा, पॉपुलेशन, आप कोई भी बोल सकते हो। इसको हम क्या करेंगे, अपलोड करेंगे सॉफ्टवेयर में, जिसका नाम क्या है, आइडिया। फिर हम सॉफ्टवेयर को क्या देंगे, मटीरियलिटी। फिर हम दो रिस्क देंगे उसको, कौन कौन से, आईआर और सीआर। और साथ ही साथ यहाँ पे एक मिनिमम सैंपल की बात नहीं है, आप साथ ही साथ क्या दे सकते हो, मिनिमम सैंपल दे सकते हो। सॉफ्टवेयर निकाल के क्या दे देगा आपको, 300 सैंपल्स। एक चीज और नहीं है इस चार्ट में, जब लेजर अपलोड करोगे तो आपको एक टेस्टिंग करनी पड़ती है, क्या, आईपी टेस्टिंग। ठीक है जी। At this stage we get the samples from testing of financial statement. आगे बढ़ते हैं, जब सैंपल निकल गए तो क्या चेक करेंगे सर, तो हम चेक करेंगे सीवोप, या पहले बोले अजर्शंस। अजर्शंस जो है वो completeness, existence, accuracy, valuation, right and obligation और प्रेजेंटेशन। कुछ और अजर्शंस है वो बाद में इंट्रोड्यूस करूंगा मैं, ठीक है, ये बाकी बात बाद में। तो ये फ्लो ऑफ AUDIT का मैंने एक छोटा सा आपके लिए चार्ट भी बनाया हुआ है, जिसको आप नंबर दिख रहा है, इस चार्ट का नंबर क्या है, 43। तो जो हमारा CA INTER AUDIT नोट्स वाला जो Telegram चैनल है, कौन सा, CA INTER AUDIT नोट्स, दो हैं, एक CA KAPIL GOYAL, एक उसी पे आपको ऊपर लिंक मिल जाएगा CA INTER AUDIT नोट्स, वो भी बनाया मैंने रिसेंटली कुछ टाइम पहले, वहां पे आप जाके 43 नंबर वाला ये चार्ट डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। You guys can take a 10 minute break, then will do stand up comedy, class खत्म, ठीक है, ओके जी। अच्छा जो अभी बनाया है, लो जी, 15 मिनट, 15 मिनट, 15 तो मेरे पास नहीं। आपकी अगली क्लास कितने बजे, 2:30 बजे, ठीक है, 10-15 मिनट का ब्रेक ले लो आप, ठीक है। ये, ये भी दे दूं क्या आपको मैं, लो लो बेटा लो, समझ आ जाएगी आपको ये? मैंने साफ साफ भी बना रखा है एक ऐसा ही, मैंने एक साफ साफ बनाया हुआ है ऐसा ही हैंड रिटन, वो मैं ये भी दे देता हूँ, वो भी डाल दूंगा। समझ आया सबको? अब कोई क्वेरीज है तो पूछ सकते हो आप। हाँ जी, इनहेरेंट रिस्क आप अभी के लिए सिर्फ इतना समझ लो, बिजनेस का रिस्क, ठीक है, बस। हाँ जी, और कुछ? अभी क्लास चल रही है, क्लास खत्म नहीं हुई है, सबसे पहले तो ये ध्यान रखना, अभी ब्रेक चल रहा है। हाँ पूछ सकते हो आप क्वेरी, सब में होगी, सब में होगी, इस बार सबको दूंगा टेस्ट सीरीज, ठीक है। होते हैं, होते हैं, समझाऊंगा, ये अभी आएगा। हाँ अभी तो बहुत बेसिक समझा रहा हूँ यार मैं। राधे कृष्ण। अ, निवास भाई एक बार सिर्फ मेरे को रखो स्क्रीन पे, सिर्फ मुझे रखना बस, और कुछ नहीं। हाँ जी, हाँ पूछ लो।
सर आपके पापा
शिव कुमार गोयल,
दादाजी का
रामनिवास जी, श्री रामनिवास जी, श्री रामनिवास जी हलवाई हैं वहाँ के।
क्या सर? हमने पास निकाल।
<laughs> पहले हमने डेटा की कंप्लीटनेस चेक की थी कि वो डेटा कंप्लीट है क्या, ठीक है, वो डेटा ऊपर नीचे हो सकता है। अब हम ट्रांजैक्शन की कंप्लीटनेस चेक कर रहे हैं कि उस ट्रांजैक्शन की कंप्लीटनेस ठीक है क्या, कहीं ऐसा तो नहीं है एक इनवॉइस आया हुआ है पांच लाख का, अकाउंट सिस्टम में इंट्रोड्यूस कर दिया चार का, तो पहले तो हमने टोटल किया, अकाउंट का टोटल अच्छा दस करोड़ आ रहा है, फाइनेंशियल में भी दस आ रहा है, लेकिन वो चार लाख की नहीं होनी थी, वो पाँच का, पाँच लाख की होनी थी, वो आपको इनवॉइस से पता चलेगा। तो यहाँ पे ट्रांजेक्शन का कंप्लीटनेस वेरीफाई हो रहा है सैंपल निकलने के बाद।
आएगा। तो जिसका पड़ा है उसका सामान होगा वो, जिसके पास है वो थोड़ी ना बोल देगा मेरा है। तो मेरे वाले एग्जाम्पल में मेरी फैक्ट्री में मेरे ब्रदर का सामान था, सामान तो उसी का रहेगा ना, वो उसी की बुक्स में आना चाहिए। मैं अपनी बुक्स में डाल सकता हूँ उसे? नहीं, मैंने यहाँ पे पैसे नहीं दिए हैं, भाईचारे में रखवाया है सिर्फ सामान। ठीक है, हाँ जी, हेलो, हाँ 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 हाँ।
हेलो हेलो निवास भाई, मेरे को फुल स्क्रीन पे ले आना सिर्फ मुझे। हाँ जी, आपकी एक क्वेरी है, देवांश अग्रवाल की क्वेरी है कि सर आईपी टेस्टिंग कैसे करेंगे अगर ट्रांजैक्शन फोर्टी थाउजेंड है। बेटा सबसे पहले तो मैंने ये बताया ही नहीं कि आईपी टेस्टिंग कैसे होगी अभी। दूसरा जस्ट आपके रेफरेंस के लिए बता देता हूँ कि एक बेसिक हम कैसे चेक करते हैं। आपने क्लाइंट से डेटा लिया, उस डेटा में आपके एग्जांपल में चार लाख ट्रांजेक्शन आ रही है, आप उसका टोटल देखो कितना है चार लाख ट्रांजेक्शन का, ठीक है। टोटल है मान लीजिए दस हजार करोड़। डेटा सॉफ्टवेयर में डालने से पहले एटलीस्ट वो टेन थाउजेंड करोड़ का नंबर एग्री कर लो, टाई कर लो, मैच कर लो फाइनेंशियल की परचेज से, कि फाइनेंशियल में भी चार हजार करोड़ आ रहा है ना, फाइनेंशियल में भी चार आ रहा है, आपके डेटा का टोटल भी चार आ रहा है, तो एटलीस्ट फाइनेंशियल के साथ आपका डेटा जो है वो मैच कर रहा है, वो एग्री कर रहा है, मतलब आपका डेटा कंप्लीट है। अनरिकॉर्डेड है या नहीं उसके लिए हम अदर AUDIT प्रोसीजर लगाएंगे।
हाँ जी सर, एक रिक्वेस्ट है, मोनेटाइजेशन ऑफ कर दो, चैनल की एड्स आ रही है, क्लास डिस्टर्ब है, बिल्कुल डेफिनेटली लेक्चर्स पे मैं मोनेटाइजेशन इन वाले पे बंद करवा देंगे, सब पे बंद नहीं करवा पाएंगे, उसका एक रीजन होता है, जो यूट्यूब का एल्गो होता है वो फिर वीडियोस को रिकमेंड करना बंद कर देता है, लेकिन इन वीडियोस पे जरूर मैं मोनेटाइजेशन बंद करवा दूंगा। अगर आप देखेंगे मोनेटाइजेशन में भी सिर्फ एक इनिशियल वीडियो का मोनेटाइजेशन ऑन है, बाकी सारे मोनेटाइजेशन बंद है, तो बीच में कभी भी आपको ऐड नहीं आएगा, जब आप वीडियो स्टार्ट करते हैं तभी शायद एक बार आएगा। हाँ जी सर, नोट्स वाला Telegram चैनल सर्च कीजिए आप, CA INTER AUDIT notes by Kapil Goyal. <clears throat> इस वाले चैनल पे है क्या उसका लिंक? नहीं है बेटा, ये मेरा मोबाइल लेके आना, कर देता हूं अभी, मैं अभी शेयर कर रहा हूं मेन Telegram चैनल पे नोट्स वाले Telegram चैनल का लिंक, प्लीज सभी स्टूडेंट ज्वाइन कर लीजिएगा। <clears throat> नीतीश बेटा, ये एडमिन चीज़ों की क्वेरी मैं नहीं कर पाऊंगा, इसके लिए आपको अपना सेंटर पे या सीए इंडिया से या कहीं पे भी जहां भी आप क्लासेस देख रहे हैं वहां पे बात करना होगा। When will our book dispatch, book कब तक डिस्पैच होगी? बुक्स मैं अभी बना रहा हूँ, ठीक है, फाइनलाइजेशन स्टेज पे है, थोड़ा सा उसमें मैं कीवर्ड्स हाईलाइट करने में लगा हुआ हूँ, तो जो बुक्स है आपकी वो आपको मिल जाएगी नेक्स्ट मंथ के फर्स्ट वीक में आई थिंक। तब तक मैं सॉफ्ट कॉपी दूंगा, डोंट वरी, जो भी चीज चाहिए आपको। सर सीए इंडिया जो scholarship प्रोवाइड करती है उसकी इंफॉर्मेशन आपको कहाँ से मिलेगी, उसके लिए आप सीए इंडिया के जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है उस पर आप फोन कर लीजिए, वो आपको डिटेल्स दे देंगे scholarship के लिए। हाँ जी, और बताइए, और क्या क्वेरी आपकी? नोट्स में क्लास के बाद शेयर करूंगा, अभी मैंने इंटरनेट बंद किया हुआ है। सर हमें रिस्क में भी सेलेक्ट करते हैं, कौन से रिस्क के कंट्रोल देखें? हाँ जी सौरभ, करते हैं, वो भी आगे आएगा तब बताऊंगा। एस ए थ्री ट्वेंटी जब मैं आपको करवाऊंगा ना मटेरियलिटी, उस टाइम पे हम ये डिस्कस करेंगे। सर लाइव में आ रहे हैं, इट्स क्लास, ठीक है बेटा मैं बंद करवा दूंगा। देखिएगा जरा वो लिंक आया क्या नोट्स वाले चैनल का, आ गया? लो बेटा, चलो जी स्टार्ट करें। अच्छा ये बताओ, फीडबैक और दे दो यार, एक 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 आपका फीडबैक ले सकता हूं मैं, तो एक फीडबैक दे दीजिए प्लीज। सर आपको फीडबैक देखिए हमेशा लेना चाहिए, आइदर इट इज पॉजिटिव और negative, because we all have to improve on day by day, ठीक है, वी ऑल लर्न, सब कुछ नए, हर नए दिन कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है, मानते हो इस? तो बहुत बहुत धन्यवाद। <clears throat> लकी, अभी आपको कोई नोट्स नहीं प्रिपेयर करने, सब मैं बताऊंगा कैसे क्या प्रिपेयर करना है आपको। देखिए, आप अपने माइंड में इस तरह की क्वेरीज ना लेकर आए, नो, नोट्स कैसे बनाने हैं, क्या याद करना है। अभी मैंने आपको कुछ करवाया ही नहीं है। अभी जितना करवाया है बस अपने आप से ये पूछिए, अपने माइंड में आंखें बंद करके एक रिकॉल कर लीजिए कि अगर मैं किसी कंपनी के क्लाइंट पे जाता हूँ तो मुझे सबसे पहले वहां पे वॉक थ्रू करना है, फाइनेंशियल की चेकिंग, वॉक थ्रू के अंदर मुझे सबसे पहले प्रोसेस समझना होगा, उस प्रोसेस में सारे रिस्क समझने होंगे, कंट्रोल। अपने आप से बात करते हुए इसे रिकॉल कीजिए आप। अच्छा जी, वॉक थ्रू हो गया। Now I will take a decision on designs of control. If control is adequate then I will do the second step, test of control. Control की चेकिंग कर ली। I will calculate control risk, either it can be low, medium and then I will come to step number 3, that is our main step, number की चेकिंग। नंबर चेकिंग के लिए मुझे सैंपल चाहिए एंड सैंपल्स के लिए मुझे चाहिए एक टूल, एक software that can be idea. उसमें आप देंगे पांच चीजें, data, materiality, control risk, inherent risk, minimum sample. Data का आईपी टेस्टिंग कर लो देने से पहले। सैंपल निकल कर आ गए, उन सैंपल में आपको करनी है अजर्शंस की टेस्टिंग। अजर्शन सारी सेटिस्फाई हो जाए either by test of detail, sample की चेकिंग या अदर AUDIT प्रोसीजर, आपका एरिया खत्म हो गया। अभी सिर्फ मैंने आपको इतना पढ़ाया है। आईपी टेस्टिंग की फुल फॉर्म थी information produced by the entity. जो भी एंटिटी आपको इंफॉर्मेशन दे रही है उसको इस्तेमाल करने से पहले, यूज करने से पहले देख लो वो इंफॉर्मेशन कंप्लीट है, एक्यूरेट है, रिलायबल है, रेलेवेंट है। इस आईपी टेस्टिंग का चलो एक एग्जांपल दे देता हूं आपको, इतना फैंसी लग रहा है ये, सुनिएगा। मैं अपनी रियल लाइफ का एक रियल किस्सा आपको सुनाता हूं। मेरा एक क्लाइंट था होंडा कार्स, सब लोगों ने सुना है। उस क्लाइंट पे एक प्राणी है, उन प्राणी का नाम है गौरव, ठीक है, नाम भी एक्चुअल है, क्लाइंट भी एक्चुअल है, नाम भी एक्चुअल है, जगह भी एक्चुअल है। होंडा कार्स, टपूकड़ा राजस्थान में आ जाता है शायद ये, टपूकड़ा के अंदर हम ये AUDIT कर रहे थे, ठीक है जी, धारवेड़ा से अंदर जाके टपूकड़ा में होंडा का प्लांट है। गौरव जो है वो है रेवाड़ी से और मैं हूं महेंद्रगढ़ से, वहां से थोड़ा आगे, ठीक है, दोनों मतलब सेम सेम ही एरिया से हैं। तो वो मुझे ऑडिटर समझता तो था, लेकिन वो मुझे साथ साथ भाई भी समझता था, भाई हमारे गांव का लौंडा है। मैंने कहा साले एक शहर आगे है वो, लेकिन वो फील करता था इसको कि भाई ठीक है कुछ मिला तो तू देख लियो देख, क्योंकि वो किसमें था, क्लाइंट पे था, मैं ऑडिटर था, वो क्या था, क्लाइंट। और कंपनी होंडा जो है वो जापानीज क्लाइंट है बेटा। आप जब जापानीज क्लाइंट का AUDIT करोगे तो आपको पता चलेगा वहां पे इंग्लिश नहीं यूज करते वो लोग, वो जापानीज ही यूज करते हैं। और आप अपनी मेल में हेलो नहीं लिखते, आप अपनी मेल में सान लिखते हो, हेलो सान, ठीक है, वो सान बोलते हैं सबको।
होता क्या है, अगर मुझे कुछ कम्युनिकेट करना है उस चिंगी पिंगी को तो मैं डायरेक्टली नहीं कर सकता। वो बीच में एक ट्रांसलेटर रखते हैं, जो इंडियन ट्रांसलेटर होता है, जो मेरी हिंदी या मेरी इंग्लिश समझ लेगा, उसको जापानीज में बता देगा, उसकी जापानीज समझ के मुझे हिंदी इंग्लिश में बता देगा। कम्युनिकेशन इस तरीके से चलता है। तो वहां पे गौरव जो था वो फाइनेंस डिपार्टमेंट का कोऑर्डिनेटर था। हमारा हमारा ना पूरा प्लानिंग होता है स्टार्ट करने से पहले। मैंने गौरव को बोला, गौरव पीपीएनई का डेटा दे। हमारी डेट एग्री हुई थी कि तू मेरे को फिफ्थ मई को पीपीएनई का डेटा देगा। उसने मुझे पीपीएनई का डेटा मेल कर दिया, ठीक है। मैं अपने दूसरे काम में बिजी था। उसने पांच को डेटा दिया, पांच को एग्री हुआ था, पांच को डेटा दे दिया। मैंने उस डेटा को ओपन किया टेंथ को कि देख तो लूं डेटा कंप्लीट है, एक्यूरेट है, रिलायबल है, रेलेवेंट है। मैं सॉफ्टवेयर में डालने ही वाला था उस डेटा को, पीपीएनई के डेटा को। किस डेट को? टेंथ को। मैंने सोचा रुको रुको रुको, एक टेस्टिंग करनी होती है, कौन सी? आईपी। मैंने डेटा खोला, वो डेटा निकला रिवेन्यू का। मैंने कहा गौरव इधर आ, तुझसे परचेज का डेटा मांगा था, तूने रिवेन्यू का दे दिया। कह रहा हाँ, पांच दिन तुझे शांत कैसे करता, समझ आया? कह रहा मुझे पता था तेरे बस की बात है नहीं परचेज का डेटा भी चेक करने का, क्योंकि तू ऑलरेडी बिजी है दूसरे एरियाज में। बट हमने एग्री किया हुआ था कि हम डेटा कब देंगे, पांच को। तूने चेकिंग की दस को, तो इसमें अब हमारी गलती। वो कह रहा है ऑफिशियली मेरा जवाब है सॉरी रॉन्ग ईमेल सेंट। मैंने कहा पांच दिन के तेरे पैसे बढ़ाएंगे हम, अदरवाइज क्या होता, अगर मैं पांच को ही चेक कर लेता, मैं उसको पांच को बोलता भाई गलत डेटा है, वो मेरे को दे नहीं पाता, वो फिर पांच दिन कॉल करता, मैं उससे उसकी फीस बढ़वा देता AUDIT की, कि देखो तुम्हारी वजह से हमारा AUDIT क्या हो गया, डिले हो रहा है, तो भैया हमारी फीस तो बढ़ाओ, हमारे रिसोर्सेज वेस्ट हो रहे हैं। लेकिन इस केस में उसने एक मेल का जवाब दिया दस तारीख को, क्योंकि मैंने दस को पूछा, आपने गलत दिया है क्या, oh sorry wrong email sent, let me send you the correct one, ले परचेज का डेटा। तो मैंने कहा यार गौरव ये तो गेम मेरे साथ ही खेल रहा है। कह रहा हाँ हमें पता है तुम कितने बिजी हो। और एक और चीज उसको पता चली, अब हम भी थोड़े फ्रेंडली हो जाते हैं ना, जो कि गलत है, मेरे को गौरव के साथ फ्रेंडली होना चाहिए था, नहीं। अब हम साथ पार्टी कर रहे हैं रात को, दारू वारू साथ पी रहे हैं। फिर मैंने उसको बता दिया, मैं देखिए कंसेप्ट होता है हमारा मटेरियलिटी, वो तो ये क्या होता है, मैंने कहा ये होता है बड़े बड़े, जो बड़े बड़े होते हैं ना बस हम उन्हीं को देखते हैं, बाकी सब छोटे छोटे को छोड़ देते हैं। वो मुझसे एक दिन पता है क्या पूछता है, भाई ये तुम्हारी मटीरियलिटी कितनी है? मैंने कहा क्यों बताऊं? कह रहा है फिर मैं छोटी छोटी फ्रॉड कर लूंगा <laughs> क्योंकि वो तो तुम नहीं देखोगे। मैंने कहा चल बस साले यहां से नहीं बता, तो बताना चाहिए था उसको। कभी आप बताओ कि क्लाइंट को सर हमारी मटेरियलिटी ना पचास लाख है, वो कहेगा थैंक थैंक यू. तो आपने कभी भी अपनी मटेरियलिटी क्लाइंट को नहीं बतानी। एक है ना, हम रियल लाइफ में वर्ड यूज करते हैं गोची, रियल लाइफ वर्ड है। आप मेरी क्लास में ऐसे ऐसे वर्ड सुनोगे जिनको सुन के आपको अजीब लगेगा, but this is very real life word. क्या बोलते बेटा? गोची।
गोची, व्हाट इज गोची? गोची क्या होती है हमारी भाषा में, जहां पे आपने कुछ गलती कर रखी है एंड दैट गलती इज इंटेंशनल, दैट इज गोची। गोची हम भी मारते हैं और गोची क्लाइंट भी करता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं कोई एरिया को टेस्ट कर रहा हूं एज एन ऑडिटर, मुझे पता है यार बहुत भसड़ है, भसड़, भसड़ इज अगेन ए वर्ड, ठीक है, भसड़ मतलब बहुत ही प्रेशर चल रहा है। तो मैंने उस एरिया को खत्म करने के लिए क्या ना एक आध गोची मार दी, ऊपर नीचे करके सब ओके करके मैंने कहा यार इस बला को खत्म करो, इस एरिया को। अब मैंने गोची मारी है, मुझे तो पता है कहां पे क्या दिक्कत है। अब या तो पार्टनर वो गोची पकड़ पाएगा या नहीं पकड़ पाया तो मैं बच गया। ऐसे ही क्लाइंट भी गोची मारते हैं, भाई डेटा दे रहे हैं ना, गोची मार के भाई हमने ऐसा कर रखा है, पकड़ पाए तो ठीक है सही कर देंगे, नहीं तो। गौरव मेरे को एक दिन आके कहता है, उसी दिन पीपीएनई का, अब उसने दे तो दिया दस को, मेरे को पता है क्या कहता है, आज देखूंगा तुम ऑडिटर कितने बड़े ऑडिटर हो। मैंने कहा मतलब? कह रहा है मैंने ना इसमें गोची मार रखी है <laughs> और तू पकड़ के दिखा, खुद ही बता रहा है, साला प्रेशर क्रिएट कर रहा है। कोई दूसरा क्लाइंट होता वो ऐसे बोल भी नहीं पाता ऑडिटर के सामने, और वो मुझे चैलेंज करके जा रहा है क्या कि मैंने पीपीएनई में क्या मारी है, पकड़ के दिखा साले फिर मानूंगा तेरे को। हमने उसकी गोची मात्र तीस सेकंड में पकड़ ली, मात्र तीस सेकंड में। और वो मेरे को कह रहा है भाई कपिल बता दे कैसे पकड़ी, बता दे यार कैसे पकड़ी, भाई कैसे पकड़ी गोची बताना यार। <laughs> हम पकड़ने के बाद छोड़ते नहीं है। फिर हमने क्या बोला उसको, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सीए करना पड़ेगा बेटा, बिग फॉर्म में बस तुम गोची मार सकते हो। लो जी आगे बढ़ते हैं। मैंने आपको बस इसलिए रोका लो जी कि एक किताब की पहली लाइन आज हम रीड कर लेते हैं, ठीक है। स्टैंड अप हो गया बेटा, और कितना स्टैंड अप लोगे? स्टैंड अप की तुम्हें पता है एंट्री फीस कितनी होती है? क्या हुआ, क्या हा हा कर रहे हो? लो जी किताब की पहली लाइन देखेंगे एक बार, बस एक लाइन, वो बोलते हैं ना एक शगुन करने वाली बात है, बस देखेगा। अच्छा अब एक बात बताओ, क्या हंड्रेड परसेंट चेकिंग कर सकते हैं क्लाइंट की? सच्ची ना? ठीक है, नहीं कर सकते कभी भी। क्या ट्रू एंड करेक्ट बोल सकते हैं? नहीं बोल सकते। ये बातें आपको पता है, समझा क्या है आप। लो जी, meaning and definition of auditing. अच्छा इससे पहले चलो और चर्चा करते हैं, छोड़ते थ्योरी को।
देखो क्लाइंट जो होता है, जैसे कि मैंने अभी एक जिक्र किया होंडा, और हम chartered accountants, practising chartered accountant की बात कर रहा हूं, वो हमसे कुछ भी करवा सकता है। नंबर वन, आपने बोला कि वो हमसे क्या करवा सकता है, स्टैट AUDIT करवा सकता है, जिसमें हम हिस्टोरिकल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का क्या करते हैं, AUDIT करते हैं। मैं वर्ड हिस्टोरिकल इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि साल क्या हो चुका है, खत्म हो चुका है, अब उसमें हम कुछ भी चेंज नहीं कर सकते। क्या क्लाइंट हमें किसी दूसरे काम के लिए भी बुला सकता है? बिल्कुल, आपने दस तरह के AUDIT तो आपने बताए थे। अब मैं आपको कुछ नई नई बातें बताता हूं कि क्लाइंट हमें और किन किन चीजों के लिए बुला सकता है। बैंक ने कंपनी को लोन दिया हुआ है, उसके लिए गारंटी जो है वो स्टॉक को रखा हुआ है, स्टॉक के ऊपर लोन दिया हुआ है, इन्वेंट्री के ऊपर। बैंक कहता है भाई हर तीन महीने में आप अपनी इन्वेंट्री का क्या करोगे, वैल्यूएशन करोगे और हमें रिपोर्ट दोगे। तो मेरे को कंपनी बोलती है, होंडा कंपनी, अरे कपिल साहब, सीए साहब, आप हमारे यहाँ आओ और आप क्वार्टरली हमारे यहाँ क्या करो, स्टॉक को वैल्यू करके हमें दे दो। क्या मैंने स्टैट AUDIT किया? मैंने एक टास्क कंप्लीट किया, वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री। एक मेरे लिए क्या वो एक काम था? यस, मेरे लिए काम था, उसके लिए मैंने पैसे लिए होंगे। क्या वो ऐसा भी बोल सकता है कि आप हमारे यहाँ आओ, अभी दिसंबर चल रहा है, साल खत्म, बट हमें हमारे फाइनेंशियल्स ना किसी एक इन्वेस्टर को देने हैं, उसको इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेना है और तीन महीने में वो इन्वेस्टमेंट करेगा। तो वो कह रहा है ऑडिटेड दो, ऑडिटेड दो, ऑडिटेड दो। हम कह रहे हैं साल ही खत्म नहीं हुआ, ऑडिटेड कहां से दें? तो आप एक काम करो, आप आके AUDIT कर दो। कितने महीनों का? नौ महीनों का। रिपोर्ट भी बनाओ, साइन भी करो। क्या ये रिपोर्ट पब्लिक कर सकते हैं? ये रिपोर्ट किसके लिए बनी है स्पेशली? उस एक पर्सन के लिए। बैंक हो सकता है, कोई इन्वेस्टर। तो मेरे लिए क्या ये भी एक काम है? ये भी तो एक एंगेजमेंट था जिसमें मैंने अपना क्या दिया है, ओपिनियन। बट ये AUDIT नहीं था, पूरे साल का AUDIT. क्या मैनेजमेंट ये भी बोल सकती है कि आप हमारे यहां आओ और हम अगले साल के फाइनेंशियल्स बना रहे हैं, आप उसमें हमारी हेल्प करो, चेक करो और ये बताओ हमने सही बनाए क्या, अगले पांच सालों के फाइनेंशियल बना रहे हैं हम। बिल्कुल बुला सकता है सर। फ्यूचर के फाइनेंशियल भी बनते हैं, सुना है कभी? यस, प्रोस्पेक्टिव फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनते हैं। जब भी कोई कंपनी लिस्टिंग में जाती है उसको अपने पिछले पांच साल और अगले तीन साल प्रोजेक्शन देखने होते हैं, तो उसके भी रूल्स होते हैं बनाने के, हम उसको भी देखते हैं। क्या इसको AUDIT बोलूंगा? नहीं। इन सभी कामों को जो मेरे पास आ रहा है इनको बोलते हैं हम एंगेजमेंट। क्या बोलते हैं? एंगेजमेंट। आप मुझसे कोई भी काम दो, मेरे लिए वो एक एंगेजमेंट है, एक टास्क है, एक काम है। समझ आया? ऐसे ही ऑडिटिंग भी अपने आप में क्या है, एक एक एंगेजमेंट है। क्या है बेटा? भाई मेरा एक एंगेजमेंट है। क्या एंगेजमेंट है भाई साहब? कि मैं उस कंपनी का स्टेट AUDIT कर रहा हूं, एक और एंगेजमेंट है उस कंपनी का टैक्स AUDIT कर रहा हूं, एक और एंगेजमेंट है उस कंपनी पे रिव्यू कर रहा हूं, एक और एंगेजमेंट है जिसका मैं इंटरनल AUDIT कर रहा हूं। तो we can have multiple task. हम सबको क्या बोलते हैं देसी भाषा में? एंगेजमेंट। समझ आया? आईसीएआई कहता है आप जो भी काम करोगे हम आपको सभी काम को करने का क्या बताएंगे, तरीका।
उस तरीके को बोलते हैं स्टैंडर्ड्स। स्टैट AUDIT कर रहे हो तो हम आपको देंगे स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग। ऐसे ही एसआरएस होते हैं, स्टैंडर्ड ऑन रिव्यू एंगेजमेंट्स होते हैं, स्टैंडर्ड ऑन रिलेटेड सर्विसेज होते हैं, जो कि सारे CA फाइनल में आपके आएंगे AUDIT के अंदर। तो हमें अलग-अलग एंगेजमेंट के लिए अलग-अलग स्टैंडर्ड्स दिए गए हैं। समझ आया? हम यहाँ पे जो बात कर रहे हैं वो AUDIT एंगेजमेंट की बात कर रहे हैं, AUDIT की बात कर रहे हैं, ठीक है? क्योंकि मैंने ये बात पहले क्यों बताई, क्योंकि आपकी क्लास में ना कुछ बच्चे इधर उधर से पढ़ रहे होंगे और वो आपसे बोलेंगे एंगेजमेंट क्या होता है बता, क्योंकि आईसीएआई ने फर्स्ट चैप्टर में पहले कंसेप्ट में एंगेजमेंट को समझाया गया है। तो ये मैंने टाइम पास डाला है, मेरा कोई इंटेंशनल नहीं था कि मैं अभी आपको एंगेजमेंट बताऊं, ये मैं आपको तीन क्लास के बाद ही बता सकता था, ठीक है जी। लो जी, अब हम पढ़ेंगे डेफिनेशन। आपने बस आराम से एक बार फ्लो में रीड करना है। क्या बोलता है देखिएगा, डेफिनेशन ऑफ AUDIT मैं आपको पढ़ रहा हूं, कभी याद नहीं करनी। जिसको लोग रटते हैं मैं कह रहा हूं कभी भी याद नहीं करनी, पेपर में नहीं लिखनी आपको डेफिनेशन ऑफ AUDIT, सिर्फ रीड करनी है, समझनी जरूर है। क्या कहता है देखिएगा, an audit is an independent examination of financial information of any entity. पहले पूरी पढ़ेंगे, whether profit oriented or not and irrespective of its size and legal form. When such an examination is conducted with a view to express an opinion thereon. क्या बात है, बड़ी बेसिक सी बात है सर, मैं ज्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा फालतू की चीजों पे। क्या कहता है AUDIT क्या है, एक इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन है, मतलब जो ऑडिटर है वो कैसा होना चाहिए, कंपनीज एक्ट पढ़कर आए हो, ऑडिटर हमेशा इंडिपेंडेंट होना चाहिए, अदरवाइज उसकी ओपिनियन का कोई वैल्यू ही नहीं है। अगर मान लो मैं ही अपने पापा की कंपनी का AUDIT कर रहा हूं, क्या करूंगा, वो कहेंगे साले साइन कर, मैं कहूं नहीं करूंगा, इसीलिए पैदा किया तेरे को, नहीं करेगा साले साइन कर। तो इंडिपेंडेंट होना बहुत जरूरी है, यस और नो। मान लो मैं किसी कंपनी में डायरेक्टर हूं, मेरी नहीं है, डायरेक्टर हूं, हमारी मैडम अग्रिमा कंसल वो भी चार्टर्ड अकाउंटेंट है, वो CA है, इन प्रैक्टिस है। मेरी कंपनी को मैनेजमेंट को लगता है कि मैं डायरेक्टर तो सही नहीं हूं इतना, बट मेरी जो बीवी है वो ऑडिटर बहुत अच्छी है, उसको एज ए ऑडिटर हायर कर लेते हैं। कर सक-, कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते, मानते हो? क्योंकि यहाँ पे भी उनका इंडिपेंडेंस हर्ट हो रहा है। तो AUDIT जो है इंडिपेंडेंस पे पूरा डिटेल कंसेप्ट है, हम करेंगे बाद में। तो AUDIT क्या है, एक independent examination of financial information. Information statement word क्यों यूज नहीं किया? क्योंकि हम मल्टीपल इंफॉर्मेशन को एक स्ट्रक्चर वे में प्रेजेंट करते हैं, किसके अंदर? फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर। तो हमें जो AUDIT करना है उसके लिए तो बेस डेटा पे जाना पड़ेगा ना, that is information. That information can be journal entry, that can be a discussion, that can be agreement, yes और नो। तो financial statement is an output, उसका इनपुट क्या है हमारा? मल्टीपल इंफॉर्मेशन। तो क्या कहता है, an audit is an independent, independent examination of financial of any entity. पहली क्लास में मैंने बताया था कि AUDIT करवाना मैंडेटरी है सभी कंपनी को, लेकिन उसके अलावा बाकी लोग भी AUDIT करवा सकते हैं। तो एंटिटी चाहे कोई भी हो, वेदर प्रॉफिट ओरिएंटेड और इरिस्पेक्टिव ऑफ इट्स साइज और लीगल फॉर्म, बड़ी हो छोटी हो, प्राइवेट कंपनी हो, लिस्टेड हो, सोल प्रोपराइटर हो, एलएलपी हो, अगर आप AUDIT कर रहे हो तो उससे साइज का मैटर नहीं करता। ठीक है, क्यों किया? When such an examination is conducted, purpose क्या है हमारा ultimate purpose? With a view to express an opinion कि भैया ये financial are giving a true and fair view. अब बस आप एक चीज लिख लो, कुछ है इसमें डिस्कशन के लिए, बिल्कुल याद नहीं करनी, बस आपने रीड करनी है। ठीक है, अब मैं आपको सिर्फ नंबर्स लिखवा देता हूं कि हमारे स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग कितने हैं। अब मैंने आपको AUDIT बता दिया, तीन स्टेप है। Number one walk through, number two TOC, number three substantive audit procedure, जिसमें दो आ जाते हैं, टेस्ट ऑफ डिटेल एंड इनको करना कैसे है, इनको करना कैसे है, इसके लिए हम पढ़ेंगे 36 स्टैंडर्ड्स। यहां से हमारा AUDIT स्टार्ट होता है। 36 स्टैंडर्ड की नॉलेज आपको लेनी है। जब हम पूरा एग्जीक्यूशन खत्म कर देंगे तो आखिरी में क्या बना देंगे? रिपोर्टिंग। रिपोर्ट कैसे बनानी है उसके भी स्टैंडर्ड है। तो मतलब कुल मिला के सर बात ऐसी है, जैसे अकाउंट पूरा क्या है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, ऐसे ही AUDIT पूरा क्या है, ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स। हाँ, सिर्फ नंबर लिखने हैं, नाम नहीं लिखवाऊंगा अभी मैं। अभी चैप्टर वन वन छोड़, अभी मैंने चैप्टर वन स्टार्ट किया है, मैं चैप्टर फोर करवा रहा हूं, तुझे पता है चैप्टर फोर चल रहा है भाई हमारा। लो जी, ऐसे नंबर 200, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 65, 299, सभी बच्चे लिखेंगे। 300। गाने साले कहाँ पागल हो गए हो तुम लोग, माहौल चेंज हो जाएगा गाने से। मेरा <laughs> गाने भाई दारू नहीं है मेरे पास, तुम गाने क्यों चलवा रहे हो? गाने सिर्फ फ्राइडे नाइट भाई, मेरे दूसरा कपिल जाग जाएगा। <laughs> नहीं भाई नहीं, अपन कपिल को शांत रखते हैं यार। यहाँ पे कोई माहौल तुम बनाओगे नहीं गाने चलवा के, क्या फायदा। ठीक है, गाने कहाँ से आते हैं तुम्हारे दिमाग में? तुम कर दो बदनाम दूसरों को।
एसेज ही है यार, standards on auditing, standards on quality control. कल लैपटॉप चेंज कर लेंगे हम, दिक्कत आ रही है इसमें लिखने में ना। Standards on quality control. SQC one, essays क्या रिव्यू एंगेजमेंट पे लगेंगे? नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ किस पे लगेंगे? स्टैट्यूटरी AUDIT पे। एसक्यूसी वन जो है क्वालिटी कंट्रोल का standard, SQC one standard on quality control, इसके ब्रैकेट में मैंने लिखा है फॉर ऑल एंगेजमेंट। इसका मतलब क्या है, ये स्टैट AUDIT पे भी लगेगा और बाकी सारा जो भी काम आएगा हमें वहां पे एसक्यूसी वन तो लगाना ही लगाना है, मतलब वन फॉर ऑल। तो ये सारे स्टैंडर्ड हमको पढ़ने हैं जी। छोड़ने का तो मन ही नहीं ऐसा कर रहा, ब्रेक लगा के दो घंटे की क्लास और ली जाए, टाइम खत्म हो गया। लेकिन अच्छा एक काम कर दो यारो, कर सकते हो तो यूट्यूब पे लाइव जाओ, ठीक है, आप लोगों को लाइव नहीं जाना, मेरे चैनल पे जाओ, प्लीज अपना फीडबैक जरूर देके जाइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। दो लाइनें भी आप लिखोगे मेरे लिए बहुत मोटिवेटिंग होगा।
क्या ये क्वालिटी कंट्रोल स्टैंडर्ड है एक S Q C one, I C I कहता है जो भी काम करोगे ना क्वालिटी का ध्यान रखना, क्वालिटी पे कोई कॉम्प्रोमाइज, फॉर ऑल एंगेजमेंट मतलब सब पे लगेगा ये। ऑल एंगेजमेंट तो, ऑल एंगेजमेंट में तो लिखा है मैंने, फॉर ऑल एंगेजमेंट ब्रैकेट में लिखा तो है, इसका मतलब ये स्टैट AUDIT पे भी लगेगा, बाकी दूसरे काम पे भी लगेगा। यस स्टैंडर्ड ही है, एस क्यू सी वन भी अपने आप में एक स्टैंडर्ड है, बट ये स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग नहीं है, ये क्वालिटी कंट्रोल का स्टैंडर्ड है। हाँ जी, हाँ किसके बेटा? अरे भाई माइक देना उधर। तिवारी जी कुछ बोलना है? वॉल्यूम टू देखो मैं पूरा बता देता हूँ, स्टैंड फोर जीरो टू के ऊपर एसएज ही लिखा है, फोर जीरो टू फोर फिफ्टी सारे एसएज हैं भाई, स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग। रहने दो। चुटकुला कौन सुनाएगा? कह रहे जाते जाते चुटकुला सुना के। ये चुटकुला ही तो चल रहा था अभी तक तीन घंटे से। अच्छा बोर हुए? तीन घंटे तक चली गई क्लास आपके आराम से? चलो बहुत बढ़िया भाई। ये लाइव में मत दो फीडबैक, लाइव वाली चैट ना बाद में दिखती नहीं है, जब लेक्चर खत्म हो जाए तो कमेंट सेक्शन में दे देना, ठीक है? हाँ बिल्कुल, कविता सुनाएगा भाई, माइक देना। अच्छा एक काम करो, अरे लाइव वाले जो देख रहे हैं ना वो मुझे बताना कि पीछे से बच्चों की आवाज कब ज्यादा आती है, ठीक है? आपने बोलना है, ठीक है? अच्छा रुको, सबसे पहले इस hello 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 hello, हाँ ये ठीक है। अभी आ रही है आपको पीछे से आवाज? अच्छा इसकी कविता सुनेंगे? अच्छा अच्छा बैकग्राउंड नॉइज आ रही है, पूरी कट हो गई है, बता दो बस इतनी, इसी बात पे छुट्टी हो गई। गानों से ये बताओ बैकग्राउंड नॉइज आ रही है या पूरी कट हो रही है, और आपको चाहिए या नहीं चाहिए दोनों बताना मुझे। इन्वेस्टमेंट का बताते हैं क्या जानना है सर। ओल्ड बुक्स रेफर कर सकते हैं बेटा, ओल्ड बुक और न्यू बुक सेम है, छोटे मोटे एडिशन है, वो मैं अलग से भी दूंगा, उनकी वीडियो अलग से यूट्यूब पे भी आएगी और पीडीएफ नोट्स भी मिलेंगे Telegram पे। तो कोई भी स्टूडेंट ये ना बोले ओल्ड बुक, अरे क्या है ओल्ड बुक और न्यू बुक में कोई डिफरेंस तो है, बहुत बहुत माइनर है। सर जी नोट शेयर कर दो Telegram पे, कर देंगे जी। बैकग्राउंड नॉइज आ रही है क्या, पहले ये बताओ, पहले तो ये बताओ कि बैकग्राउंड नॉइज। चलो जी आज की क्लास में इतना ही। Bye guys, take care, keep enjoying audit with Kapil. जय हिंद दोस्तों, मजे करते रहिएगा, जिंदगी में मजे करना बहुत जरूरी है। कहीं ऐसा ना हो कि पढ़ाई के चक्कर में अपनी लाइफ गुम कर दो, लाइफ गायब कर दो। अगर आप पैशनेट हो किसी चीज को लेकर, कंटिन्यू रखिएगा। सर बंदी है उससे बात जारी रखूं? जारी रख। बाय, टेक केयर। क्या बहुत सारी है? ठीक है, मुझे लिख के दे दियो, मैं सुना दूंगा। AUDIT की नोटबुक नहीं मिली तेरी तो मैं बताऊंगा तेरे को। चलो जी बाय, टेक केयर। वीडियो को बंद कर दीजिए। सही लगी क्लास? प्लीज यूट्यूब पे जाके भाई एक लाइन लिख देना, मुझे पता है आप लोग बहुत बिजी हो, आपकी अगली क्लास है।